मुझे अपने पिता की याद नहीं है। जब मैं दो साल का था तब उनकी मृत्यु हो गई। मेरी माँ ने दूसरी बार शादी की। इस दूसरी शादी ने उसे बहुत दुहक दिया, हालांकि यह प्यार से किया गया था। मेरे सौतेले पिता एक संगीतकार थे। उनका भाग्य बहुत अद्भुत है। यह सबसे अजीब, सबसे अद्भुत व्यक्ति था जिसे मैं जानता था। वह मेरे बचपन के पहले छापों में बहुत अधिक परिलक्षित था, इतना कि इन छापों का मेरे पूरे जीवन पर प्रभाव पड़ा। सबसे पहले मेरी कहानी को समझने के लिए मैं उनकी जीवनी यहाँ लाऊंगा। अब मैं जो कुछ भी बताऊंगा मैंने बाद में प्रसिद्ध वायलिन वादक बी से सीखा, जो अपनी युवावस्था में मेरे सौतेले पिता के साथी और छोटे दोस्त थे। मेरे सौतेले पिता का नाम एफिमोव था। उनका जन्म एक बहुत अमीर जमींदार के गांव में हुआ था, एक गरीब संगीतकार से जो बहुत भटकने के बाद इस जमींदार की संपत्ति पर बस गया और उसे अपने ऑर्केस्ट्रा में काम पर रखा। जमींदार बहुत शानदार और सबसे बढ़कर जुनून से संगीत से प्यार करता था। उन्होंने उसके बारे में बताया कि वह, जिसने मास्को में भी अपने गांव को कभी नहीं छोड़ा था, एक बार अचानक कुछ पानी के लिए विदेश जाने का फैसला किया और कुछ हफ्तों से अधिक नहीं चला, बस कुछ प्रसिद्ध वायलिन वादक को सुनने के लिए, जिन्होंने समाचार पत्रों को अधिसूचित किया। पानी में तीन संगीत कार्यक्रम देने वाले थे। उनके पास संगीतकारों का एक अच्छा ऑर्केस्ट्रा था, जिस पर उन्होंने अपनी लगभग सभी आय खर्च की। मेरे सौतेले पिता ने एक शहनाई वादक के रूप में इस ऑर्केस्ट्रा में प्रवेश किया। वह 22 साल का था जब वह एक अजीब व्यक्ति से मिला। एक अमीर गिनती उसी काउंटी में रहती थी जो होम थिएटर की सामग्री में टूट गया। इस गिनती ने उनके ऑर्केस्ट्रा के बैंड मास्टर को खारिज कर दिया, मूल रूप से एक इतालवी बुरे व्यवहार के लिए। बैंड मास्टर वास्तव में एक बुरा व्यक्ति था। जब उसे बाहर निकाल दिया गया तो उसने खुद को पूरी तरह से अपमानित किया, गांव के सराय के साथ चलना शुरू किया, नशे में हो गया, कभी-कभी भिक्षा मांगी और पूरे प्रांत में कोई भी उसे जगह नहीं देना चाहता था। मेरे सौतेले पिता ने इस व्यक्ति के साथ दोस्ती की। यह संबंध अकथनीय और अजीब था, क्योंकि किसी ने भी यह नहीं देखा कि वह कम से कम अपने व्यवहार में एक दोस्त की नकल से बदल जाएगा। और यहाँ तक कि खुद जमींदार, जिसने पहले उसे इतालवी के साथ बाहर घूमने से मना किया था, फिर अपनी उंगलियों से देखा उनकी दोस्ती। अंत में बैंडमास्टर की अचानक मृत्यु हो गई। सुबह किसानों ने उसे बांध से खाई में पाया। जांच तैयार की गई थी और यह पता चला कि वह एक अपोप्लेक्सिक हड़ताल से मर गया। उनकी संपत्ति को उनके सौतेले पिता द्वारा बनाए रखा गया था, जिन्होंने तुरंत सबूत पेश किया कि उन्हें इस संपत्ति को प्राप्त करने का हर अधिकार था। मृतक ने एक हस्तलिखित नोट छोड़ा जिसमें उन्होंने अपनी मृत्यु की स्थिति में एफिमोव को अपना उत्तराधिकारी बनाया। विरासत में एक काले टेलकोट शामिल था, जिसे मृतक द्वारा सावधानीपूर्वक संरक्षित किया गया था, जो अभी भी खुद के लिए एक जगह पाने की उम्मीद कर रहा था।
और वायलिन दिखने में काफी साधारण था। इस विरासत को किसी ने विवादित नहीं किया, लेकिन कुछ ही बार गिनती ऑर्केस्ट्रा का पहला वायलिन वादक गिनती से एक पत्र के साथ जमींदार को दिखाई दिया। इस पत्र में गिनती ने पूछा, एफिमोव को इतालवी के बाद छोड़े गए वायलिन को बेचने के लिए राजी किया और जो गिनती वास्तव में अपने ऑर्केस्ट्रा के लिए हासिल करना चाहती थी। उन्होंने तीन हजार रूबल की पेशकश की और कहा कि उन्होंने पहले ही कई बार येगोर एफिमोव को व्यक्तिगत रूप से नीलामी समाप्त करने के लिए भेजा था, लेकिन उन्होंने हठपूर्वक इनकार कर दिया। ग्राफ ने निष्कर्ष निकाला कि वायलिन की कीमत वास्तविक है, कि यह कुछ भी कम नहीं करता है और एफिमोव की दृढ़ता में खुद को व्यापार करते समय इसे केवल और अज्ञानता का उपयोग करने का एक आक्रामक संदेह देखता है और इसलिए इसे तर्क करने के लिए कहा जाता है। जमींदार ने तुरंत अपने सौतेले पिता के लिए भेजा। आप वायलिन क्यों नहीं देना चाहते हैं? उसने उससे पूछा। आपको उसकी आवश्यकता नहीं है। आपको तीन हजार रूबल दिए जाते हैं। यह वास्तविक कीमत है और आप अनुचित तरीके से करते हैं। यदि आपको लगता है कि वे आपको अधिक देंगे, गिनती आपको धोखा नहीं देगी। एफिमोव ने जवाब दिया कि वह खुद गिनती में नहीं जाएगा, लेकिन अगर उसे भेजा गया तो प्रभु की इच्छा होगी। वह वायलिन को गिनती में नहीं बेचेगा और यदि वे इसे बल से लेना चाहते हैं तो सिवा तो फिर से प्रभु की इच्छा होगी। यह स्पष्ट है कि इस उत्तर के साथ उन्होंने जमींदार के चरित्र में सबसे संवेदनशील स्ट्रिंग को छुआ। तथ्य यह है कि उन्होंने हमेशा गर्व से कहा कि वह अपने संगीतकारों को संभालना जानते हैं, क्योंकि वे सभी सच्चे कलाकार हैं और उनके लिए धन्यवाद। उनका ऑर्केस्ट्रा न केवल गिनती से बेहतर है, बल्कि राजधानी से भी बदतर नहीं है। अच्छा, जमींदार ने जवाब दिया, मैं उस गिनती को सूचित करूंगा कि आप वायलिन नहीं बेचना चाहते हैं, क्योंकि आप नहीं चाहते हैं, क्योंकि आपके पास बेचने या न बेचने का हर अधिकार है, समझे? लेकिन मैं आपसे खुद पूछता हूँ, आपको वायलिन की आवश्यकता क्यों है? आपका उपकरण शहनाई है, भले ही आप एक खराब शहनाई वादक हों, उसे मुझे दे दो, मैं तीन हजार दूंगा। कौन जानता था कि यह एक ऐसा उपकरण था? एफिमोव मुस्कुराया। नहीं श्रीमान, मैंने इसे आपको नहीं बेचा, उन्होंने उत्तर दिया। बेशक आपकी इच्छा, लेकिन क्या मैं वास्तव में आप पर अत्याचार करता हूँ? क्या मैं आपको मजबूर करता हूँ? जमींदार चिल्लाया, नाराज हो गया, खासकर जब से मामला एक गिनती संगीतकार के साथ था जो इस मंच पर निष्कर्ष निकाल सकता है कि जमींदार ऑर्केस्ट्रा के सभी संगीतकारों के भाग्य के बारे में बहुत लाभहीन है। चले जाओ, कृतघ्न, ताकि मैंने तुम्हें तब से न देखा हो। आप अपनी शहनाई के साथ मेरे बिना कहाँ जाएंगे, जिस पर आप नहीं जानते कि कैसे खेलना है। आप पूर्ण हैं, कपड़े पहने हुए हैं, वेतन प्राप्त करते हैं, आप एक महान पैर पर रहते हैं, आप एक कलाकार हैं, लेकिन आप इसे समझना नहीं चाहते हैं।
और इसे महसूस नहीं करते हैं। बाहर जाओ और मुझे अपनी उपस्थिति से परेशान मत करो। जमींदार ने खुद को उन सभी से दूर कर दिया जिनसे वह नाराज था, क्योंकि वह खुद के लिए और अपनी गर्मी के लिए डरता था और किसी भी कारण से वह कलाकार के साथ बहुत सख्ती से नहीं करना चाहेगा, क्योंकि उसने अपने संगीतकारों को बुलाया था। नीलामी नहीं हुई और ऐसा लगा कि मामला समाप्त हो गया, जब अचानक एक महीने में गिनती वायलिन वादक ने एक भयानक व्यवसाय शुरू किया। अपनी जिम्मेदारी के तहत उसने मेरे सौतेले पिता पर एक निंदा दायर की, जिसमें उसने साबित किया कि सौतेला पिता था इतालवी की मृत्यु का दोषी और उसे एक समृद्ध विरासत पर कब्जा करने के लिए स्वार्थी उद्देश्य से मौत के घाट उतार दिया। उन्होंने तर्क दिया कि इच्छा बल द्वारा समाप्त हो गई थी और गवाहों को अपने आरोप में पेश करने का वादा किया था। न तो अनुरोध, न ही गिनती का प्रचार और मेरे सौतेले पिता के लिए खड़े हुए जमींदार कुछ भी अपने इरादे में घोटालेबाज को हिला नहीं सकता था। उन्हें प्रस्तुत किया गया था कि दिवंगत बैंडमास्टर के शरीर पर चिकित्सा जांच सही ढंग से की गई थी, कि स्कैमर सबूतों के खिलाफ था, शायद व्यक्तिगत द्वेष और झुंझलाहट से उसके लिए खरीदे गए कीमती उपकरण को मास्टर करने का समय नहीं था। संगीतकार ने अपना मैदान खड़ा किया। डर था कि वह सही था। साबित हुआ एपोप्लेक्सिक झटका नशे से नहीं बल्कि जहर से आया था और दूसरी बार जांच की आवश्यकता थी। पहली नजर में सबूत गंभीर लग रहे थे। बेशक मामले को एक कदम दिया गया था। एफिमोव को ले जाया गया, शहर की जेल में भेज दिया गया। एक मामला शुरू हुआ जिसने पूरे प्रांत को दिलचस्पी दी। यह बहुत जल्दी चला गया और एक झूठी निंदा के दोषी संगीतकार को समाप्त कर दिया। उन्हें उचित सजा सुनाई गई थी, लेकिन उन्होंने अंत तक अपनी जमीन खड़ी की और आश्वासन दिया कि वह सही है। अंत में उन्होंने स्वीकार किया कि उनके पास कोई सबूत नहीं था कि उनके द्वारा प्रस्तुत किए गए सबूतों का आविष्कार स्वयं द्वारा किया गया था, लेकिन यह सब आविष्कार करते हुए उन्होंने इस धारणा पर काम किया, कूबड़ पर, क्योंकि अब तक जब एक और जांच पहले ही की जा चुकी थी, जब एफिमोव की मासूमियत औपचारिक रूप से साबित हो गई थी, तब भी वह पूरी तरह से दोषी है। दुर्भाग्यपूर्ण बैंडमास्टर की मृत्यु का कारण एफिमोव था। हालांकि शायद उसने उसे जहर से नहीं मारा, लेकिन किसी अन्य तरीके से। लेकिन उनके पास सजा को निष्पादित करने का समय नहीं था। वह अचानक मस्तिष्क में सूजन से बीमार पड़ गया, पागल हो गया और जेल की दुर्बलता में मर गया। इस सभी व्यवसाय को जारी रखने में जमींदार ने सबसे महान तरीके से व्यवहार किया। उसने मेरे सौतेले पिता के बारे में कोशिश की जैसे कि वह उसका अपना बेटा हो। कई बार वह उसे सांत्वना देने के लिए जेल में आया, उसे पैसे दिए, उसके लिए सबसे अच्छा सिगार लाया।
यह पता लगाते हुए कि एफिमोव को धूम्रपान करना पसंद था और जब के टेटे उसके सौतेले पिता को बरी कर दिया गया तो उसने पूरे ऑर्केस्ट्रा के लिए छुट्टी तय की। जमींदार ने पूरे ऑर्केस्ट्रा से संबंधित एक मामले के रूप में एफिमोव मामले को देखा, क्योंकि वह अपने संगीतकारों के अच्छे व्यवहार को महत्व देता था, यदि अधिक नहीं तो कम से कम उनकी प्रतिभा के साथ। एक पूरा साल बीत गया जब अचानक प्रांत भर में एक अफवाह फैल गई कि कुछ प्रसिद्ध वायलिन वादक फ्रांसीसी प्रांतीय शहर में आ गए थे और गुजरने से कई संगीत कार्यक्रम देने का इरादा था। जमींदार ने तुरंत किसी तरह उसे उससे मिलने की कोशिश करना शुरू कर दिया। यह अच्छा चल रहा था। फ्रांसीसी ने आने का वादा किया। उनके आगमन के लिए सब कुछ तैयार था। लगभग पूरे काउंटी को बुलाया गया था। लेकिन अचानक सब कुछ अलग हो गया। एक सुबह वे रिपोर्ट करते हैं कि एफिमोव एक अज्ञात स्थान पर गायब हो गया। खोज शुरू हुई, लेकिन ट्रेस ने एक ठंड पकड़ ली। ऑर्केस्ट्रा आपातकाल की स्थिति में था। शहनाई की कमी थी। जब अचानक एफिमोव के लापता होने के तीन दिन बाद जमींदार को फ्रांसीसी से एक पत्र मिलता है, जिसमें उसने अहंकार पूर्वक निमंत्रण को अस्वीकार कर दिया था। जाहिर है, अपमान, जो अब से उन सज्जनों से निपटने में बेहद सावधानी बरती जाएगी जो संगीतकारों के अपने ऑर्केस्ट्रा को धारण करते हैं, जो एक ऐसे व्यक्ति के नियंत्रण में सच्ची प्रतिभा को देखने के लिए अस्वाभाविक है, जो अंत में उसे नहीं जानता है जिसे वह केवल रूस में मिला था, अपने शब्दों की वैधता के पर्याप्त प्रमाण के रूप में कार्य करता है। इस पत्र को पढ़ने के बाद जमींदार गहराई से चकित था। वह कोर से परेशान था। कैसे एफिमोव, बहुत एफिमोव जिसे उसने बहुत परवाह की थी, जिसके लिए उसने इतना प्रचार किया था, इस एफिमोव ने इतनी बेरहमी से एक यूरोपीय कलाकार की आंखों में उसे बदनाम कर दिया, ऐसा व्यक्ति जिसकी राय में वह बहुत अधिक था। और अंत में पत्र एक अलग तरीके से अकथनीय था। उन्होंने अधिसूचित किया कि एफिमोव सच्ची प्रतिभा वाला एक कलाकार था, कि वह एक वायलिन वादक था, लेकिन उन्हें नहीं पता था कि उसकी प्रतिभा का अनुमान कैसे लगाया जाए और उसे दूसरे उपकरण से निपटने के लिए मजबूर किया जाए। यह सब जमींदार को इतना मारा कि वह तुरंत फ्रांसीसी के साथ बैठक के लिए शहर जाने के लिए इकट्ठा हो गया, जब उसे अचानक गिनती से एक नोट मिला जिसमें उसने उसे तुरंत अपनी जगह पर आमंत्रित किया और सूचित किया कि वह पूरी बात जानता है कि आने वाले गुण अब एफिमोव के साथ थे, कि वह बाद के अपमान और बदनामी पर चकित हो रहा था, उसे हिरासत में लेने का आदेश दिया और आखिरकार जमींदार की उपस्थिति आवश्यक है, और क्योंकि यहां तक कि गिनती खुद भी एफिमोव के आरोप से संबंधित है, यह बहुत महत्वपूर्ण है और इसे जल्द से जल्द स्पष्ट करने की आवश्यकता है। जमींदार तुरंत गिनती में जा रहा था, तुरंत फ्रांसीसी से मिला और मेरे सौतेले पिता के पूरे इतिहास को समझाया, यह कहते हुए कि उसे एफिमोव में इतनी बड़ी प्रतिभा पर संदेह नहीं था कि एफिमोव के पास इसके विपरीत एक बहुत बुरा शहनाई वादक था और वह केवल पहली बार सुनता है, जैसे कि संगीतकार जिसने उसे छोड़ दिया, वायलिन वादक। उन्होंने कहा कि एफिमोव एक स्वतंत्र व्यक्ति था, पूरी स्वतंत्रता का आनंद लेता था और हमेशा किसी भी समय उसे छोड़ सकता था यदि वह वास्तव में उत्पीड़ित था। फ्रांसीसी आश्चर्य में था। एफिमोव को बुलाया गया था और उसे शायद ही पहचाना जा सके। उसने अहंकार पूर्वक व्यवहार किया, उपहास के साथ उत्तर दिया और फ्रांसीसी को बताने के लिए उसके पास जो समय था उसके न्याय में जोर दिया। इस सबने गिनती को चरम पर पहुंचा दिया, जिसने सीधे मेरे सौतेले पिता को बताया कि वह एक खलनायक, एक बदनामी और सबसे शर्मनाक सजा के योग्य था। चिंता न करें महामहिम, मैं पहले से ही आपको अच्छी तरह से जानता हूँ और मैं आपको अच्छी तरह से जानता हूँ, मेरे सौतेले पिता ने जवाब दिया। आपकी कृपा से मैंने मुश्किल से आपराधिक दंड छोड़ा। मुझे पता है, जिनके विज्ञान के अनुसार आपके पूर्व संगीतकार एलेक्सी निकिफोरिक ने मुझे सूचना दी थी। इस तरह के एक भयानक आरोप को सुनकर गिनती गुस्से से खुद के पास थी। वह शायद ही खुद को नियंत्रित कर सके, लेकिन हॉल में गिनती के लिए आए अधिकारी ने घोषणा की कि वह बिना परिणामों के यह सब नहीं छोड़ सकता है कि एफिमोव की अपमानजनक अशिष्टता में एक बुराई, अनुचित आरोप, बदनामी शामिल है और उसने विनम्रतापूर्वक उसे अब गिरफ्तार करने की अनुमति देने के लिए कहा। गिनती के घर में फ्रांसीसी ने पूर्ण आक्रोश व्यक्त किया और कहा कि वह इस तरह की काली निष्ठा को नहीं समझते हैं। तब मेरे सौतेले पिता ने चुपके से जवाब दिया कि दंडित करना बेहतर है, न्यायाधीश, और कम से कम फिर से उस जीवन की तुलना में एक आपराधिक जांच जो उसने अब तक अनुभव की है। एक जमींदार ऑर्केस्ट्रा में शामिल है और इसे पहले छोड़ने का साधन नहीं है। अपने चरम के लिए गरीबी, और इन शब्दों के साथ उन्होंने हॉल को उन लोगों के साथ छोड़ दिया जिन्होंने उसे गिरफ्तार किया था। उसे घर के एक दूरदराज के कमरे में बंद कर दिया गया और धमकी दी गई, कल वे उसे शहर भेज देंगे। आधी रात के आसपास कैदी के कमरे का दरवाजा खुल गया। जमींदार अंदर आ गया। वह एक स्नान वस्त्र में था, जूते में, और उसके हाथों में एक जलाया हुआ दीपक था। वह सो जाने में असमर्थ लग रहा था और देखभाल करने के लिए उसे ऐसे एक घंटे में बिस्तर छोड़ने के लिए मजबूर किया। एफिमोव को नींद नहीं आई और विस्मय के साथ प्रवेश करने वाले को देखा। उसने एक लालटेन लगाए और गहरी उत्तेजना में उसके खिलाफ एक कुर्सी पर बैठ गया। एगोर, उसने उससे कहा, तुमने मुझे इतना अपमानित क्यों किया? एफिमोव ने जवाब नहीं दिया।
जमींदार ने अपने सवाल को दोहराया और कुछ गहरी भावना, कुछ अजीब लालसा उनके शब्दों में सुनाई दी। लेकिन भगवान जानता है कि मैंने आपको इतना नाराज क्यों किया, सर? मेरे सौतेले पिता ने आखिरकार जवाब दिया, अपना हाथ लहराते हुए। पता है, दानव ने मुझे भ्रमित किया और मुझे नहीं पता कि मुझे यह सब करने के लिए कौन धक्का देता है। ठीक है, मैं तुम्हारे साथ नहीं रह रहा हूँ। नहीं रहते शैतान खुद मुझसे जुड़ गया। ईगोर, जमींदार फिर से शुरू हुआ। मेरी ओर मुड़े, मैं सब कुछ भूल जाऊंगा। मैं तुम्हें सब कुछ माफ कर दूंगा। सुनो, तुम मेरे संगीतकारों में से पहले बनोगे। मैं आपको दूसरे वेतन का उदाहरण नहीं दूंगा। नहीं सर, नहीं। और यह मत कहो, मैं आपका किराएदार नहीं हूं। मैं आपको बताता हूं कि शैतान मुझसे जुड़ा हुआ है। मैं आपके घर को रोशन करूंगा अगर मैं रहूं। मुझ पर पाता है और कई बार ऐसी लालसा कि मेरे लिए पैदा न होना बेहतर होगा। अब मैं अपने लिए जवाब नहीं दे सकता। आप बेहतर हैं सर, मुझे अकेला छोड़ दें। यह सब तब से है जब शैतान मेरे साथ है। कौन? ने जमींदार से पूछा। लेकिन यहाँ एक कुत्ते की तरह उकसाया गया है, जहां से प्रकाश पीछे हट गया। इतालवी, क्या उसने आपको एगोरुश्का को खेलने के लिए सीखा? हाँ, उसने मुझे अपने कयामत के बारे में बहुत कुछ सिखाया। मैं बेहतर उसे कभी नहीं देख सकता। क्या वह वायलिन पर एक मास्टर था? एगोरुश्का, नहीं, वह खुद बहुत कम जानता था, लेकिन उसने अच्छी तरह से सिखाया। मैंने खुद सीखा। उन्होंने केवल दिखाया और मेरे हाथ के लिए इस विज्ञान की तुलना में सीखना आसान है। अब मैं खुद नहीं जानता कि मुझे क्या चाहिए। पूछो सर, एगोरका, तुम क्या चाहते हो? मैं आपको सब कुछ दे सकता हूं और मैं, श्रीमान, क्योंकि मैंने आपसे एक शब्द भी नहीं कहा है, तो मुझे नहीं पता कि मुझे क्या चाहिए। नहीं, आप बेहतर हैं श्रीमान, मुझे छोड़ दो। दूसरी बार मैं कहता हूं, मैं अपने बारे में कुछ करूंगा ताकि वे मुझे कहीं दूर ले जाएं। और यह अंत है। ईगोर। एक क्षणिक चुप्पी के बाद जमींदार ने कहा, मैंने आपको इस तरह नहीं छोड़ा। यदि आप मेरे साथ सेवा नहीं करना चाहते हैं तो जाओ, आप एक स्वतंत्र व्यक्ति हैं, मैं आपको नहीं रख सकता। लेकिन अब मैं तुम्हें उस तरह नहीं छोड़ूंगा। मुझे कुछ खेलो ईगोर, अपने वायलिन पर खेलो, भगवान के लिए खेल। मैं आपको आदेश नहीं देता, आप मुझे समझते हैं। मैं आपको मजबूर नहीं करता। मैं आपसे आंख बंद करके पूछता हूँ, मुझे ईगोरुश्का, भगवान की खातिर कि आपने फ्रेंचमैन की भूमिका निभाई है, अपनी आत्मा को दूर ले जाओ। तुम जिद्दी हो और मैं जिद्दी हूँ। जानने के लिए मेरे पास अपने स्वयं के ब्यूरो भी हैं। एगोरुश्का, मैं तुम्हें महसूस करता हूँ, तुम भी मेरी तरह महसूस करो। मैं तब तक जीवित नहीं रह सकता जब तक आप मुझे अपनी मर्जी से नहीं खेलते। और वह शिकार जो आपने फ्रेंचमैन की भूमिका निभाई थी, ठीक है, ऐसा हो, एफिमोव ने कहा। मैंने दिया, श्रीमान, आपके सामने कभी नहीं खेलने का संकल्प, ये आपके सामने है और अब मेरा दिल हल हो गया है। मैं आपके लिए खेलूंगा, लेकिन केवल पहली और आखिरी बार और अधिक। श्रीमान, आप मुझे कभी भी कहीं भी नहीं सुनेंगे, भले ही एक हजार रूबल का वादा किया गया हो। फिर उन्होंने वायलिन लिया और रूसी गीतों पर अपनी विविधताएं निभानी शुरू कर दी। बी ने कहा कि ये विविधताएं वायलिन पर उनका पहला और सर्वश्रेष्ठ नाटक है और उन्होंने कभी भी इतनी अच्छी तरह से और इस तरह की प्रेरणा के साथ कुछ भी नहीं खेला। जमींदार, जो पहले से ही संगीत को उदासीनता से नहीं सुन सकता था, रोया। जब खेल खत्म हो गया तो वह कुर्सी से उठ गया, तीन सौ रूबल निकाले, उन्हें मेरे सौतेले पिता को सौंप दिया और कहा, अब जाओ इगोर, मैं तुम्हें यहां से बाहर जाने दूंगा और गिनती के साथ सब कुछ निपटा दूंगा। लेकिन सुनो, तुम अब मुझसे नहीं मिलते। आपसे पहले सड़क चौड़ी है और चूंकि हम इस पर टकराएंगे, इसीलिए मैं और आप नाराज होंगे। बहुत अचंभा। रुको, सड़क पर मेरी एक और सलाह, केवल एक, पीना और सीखना, सब सीखना। घमंडी मत बनो। मैं आपको बताता हूं कि आपके प्यारे पिता आपको कैसे बताएंगे। देखिए, मैं एक बार फिर से दोहराता हूं, चाट सीखें और न जाने, लेकिन आप एक बार दुहक के साथ रोटी लेते हैं और बहुत दुहक होगा। लिख दिया गया है, सब कुछ दानव के पास जाएगा और शायद कहीं खाई में अपने इतालवी की तरह आप मर जाएंगे। खैर, अब अलविदा। रुको, मुझे चुंबन। वे चूमा और उसके बाद मेरे सौतेले पिता जारी किया गया था। जैसे ही उन्होंने खुद को स्वतंत्र पाया, उन्होंने तुरंत निकटतम काउंटी शहर में अपने 300 रूबल की स्कोरिंग शुरू की, जबकि एक ही समय में कुछ गोलक की सबसे काली, सबसे गंदी कंपनी में प्रवेश किया और गरीबी में अकेले और बिना किसी मदद के समाप्त हो गया। प्रांतीय थिएटर के कुछ दुखी ऑर्केस्ट्रा को पहले और शायद एकमात्र वायलिन के रूप में प्रवेश करने के लिए मजबूर किया गया था। यह सब पूरी तरह से उनके शुरुआती इरादों के अनुरूप नहीं था, जिसमें अध्ययन करने के लिए जितनी जल्दी हो सके सेंट पीटर्सबर्ग जाना शामिल था। अपने लिए एक अच्छी जगह प्राप्त करें और पूरी तरह से खुद से एक कलाकार बनाएं। लेकिन एक छोटे ऑर्केस्ट्रा में रहना मीठा नहीं था। मेरे सौतेले पिता ने जल्द ही हुए थिएटर के उद्यमी से झगड़ा किया और उसे छोड़ दिया। फिर उसने पूरी तरह से दिल खो दिया और यहां तक कि एक हताश उपाय पर फैसला किया जिसने उसके गौरव को गहराई से प्रकट किया। उसने उस जमींदार को एक पत्र लिखा जिसे हम जानते थे, अपनी स्थिति उसे चित्रित की और पैसे मांगे। पत्र काफी स्वतंत्र रूप से लिखा गया था, लेकिन इसका कोई जवाब नहीं था। फिर उन्होंने एक और लिखा जिसमें सबसे अपमानजनक शब्दों में जमींदार को अपना लाभार्थी कहना और उसे एक सच्चे कला पारखी के शीर्षक के साथ बढ़ाना, उसने फिर से उससे मदद मांगी। अंत में जवाब आया। जमींदार ने अपने वैलेट के हाथ से लिखी एक सौ रूबल और कई लाइनें भेजी, जिसमें उसने किसी भी अनुरोध से छुटकारा पाने के लिए घोषणा की। यह पैसा प्राप्त करने के बाद सौतेले पिता तुरंत सेंट पीटर्सबर्ग जाना चाहते थे, लेकिन ऋणों के भुगतान के अनुसार इतना कम पैसा था कि आप यात्रा के बारे में सोच भी नहीं सकते थे।
वह फिर से प्रांत में रहा, फिर से कुछ प्रांतीय ऑर्केस्ट्रा में प्रवेश किया, फिर फिर से इसमें साथ नहीं मिला और इस तरह एक जगह से दूसरी जगह जाने के साथ सेंट पीटर्सबर्ग में किसी भी तरह जल्द ही जाने का शाश्वत विचार आया। पूरे छह साल तक प्रांत में रहे। अंत में कुछ आतंक ने उस पर हमला किया। निराशा के साथ उन्होंने देखा कि उनकी प्रतिभा को कितना नुकसान हुआ। लगातार एक अनिश्चित, दयनीय जीवन से विवश, और एक सुबह उन्होंने अपने उद्यमी को छोड़ दिया, अपने वायलिन को लिया और सेंट पीटर्सबर्ग आए। लगभग भिक्षा मांग रहे थे। वह अटारी में कहीं बस गया और फिर पहली बार वह बी से मिला, जो अभी जर्मनी से आया था और करियर बनाने की योजना भी बना रहा था। वे जल्द ही दोस्त बन गए और बी एक गहरी भावना के साथ अब भी इस परिचित को याद करते हैं। दोनों युवा थे, दोनों एक ही उम्मीद के साथ और दोनों एक ही लक्ष्य के साथ। लेकिन बी अभी भी अपने पहले युवा में था। वह अभी भी बहुत कम गरीबी और दुखा आने का सामना करना पड़ा। इसके अलावा वह मुख्य रूप से एक जर्मन था और अपने लक्ष्य के लिए हठपूर्वक व्यवस्थित रूप से अपनी सेनाओं की एक आदर्श चेतना के साथ और लगभग अग्रिम में गणना करता था कि उसके पास क्या आएगा, जबकि उनका कॉमरेड पहले से ही तीस साल का था, जबकि वह पहले से ही थका हुआ था, थका हुआ था, सभी धैर्य खो दिया और अपनी पहली स्वस्थ ताकत से बाहर निकल गया। प्रांतीय सिनेमाघरों में घूमने के लिए रोटी के एक टुकड़े के कारण पूरे सात साल तक मजबूर रहा। भूस्वामियों के आर्केस्ट्रा उन्हें केवल एक शाश्वत, गतिहीन विचार द्वारा समर्थित किया गया था, ताकि अंत में एक खराब स्थिति से बाहर निकल सकें, पैसे बचा सकें और पीटर्सबर्ग पहुंच सकें। लेकिन यह विचार अंधेरा, अस्पष्ट था। यह कुछ प्रकार की अप्रतिरोध्य आंतरिक अपील थी, जो आखिरकार वर्षों में खुद एफिमोव की आंखों में अपनी पहली स्पष्टता खो दी। और जब वह सेंट पीटर्सबर्ग में दिखाई दिया तो उसने पहले से ही कुछ शाश्वत प्राचीन आदत के अनुसार लगभग अनजाने में काम किया। शाश्वत इच्छा और इस यात्रा को इंगित करना और लगभग यह जाने बिना कि उसे राजधानी में क्या करना होगा। उनका उत्साह किसी प्रकार का दृढ़ पित्त गुस्ताख था, जैसे कि वह खुद इस उत्साह के साथ खुद को धोखा देना चाहता था और इसके माध्यम से यह सुनिश्चित करना चाहता था कि पहली ताकत, पहली गर्मी, पहली प्रेरणा अभी तक उसमें सूख नहीं गई थी। इस निरंतर खुशी ने ठंड व्यवस्थित भी। वह अंधा हो गया और मेरे सौतेले पिता को महान संगीत प्रतिभा के भविष्य के रूप में बधाई दी। अन्यथा वह अपने कॉमरेड के भविष्य के भाग्य की कल्पना भी नहीं कर सकता था, लेकिन जल्द ही बी ने अपनी आंखें खोलीं और इसे पूरी तरह से हल कर लिया। उन्होंने स्पष्ट रूप से देखा कि यह सब आवेग, बुखार और अधीरता लापता प्रतिभा की याद में बेहोश निराशा से ज्यादा कुछ नहीं था। यहाँ तक कि अंत में सबसे अधिक प्रतिभा शायद बहुत शुरुआत में इतनी महान नहीं थी कि बहुत सारे अंधा, व्यर्थ आत्मविश्वास, प्रारंभिक आत्मसंतुष्टि और निरंतर कल्पना किसी का एक निरंतर सपना था खुद की प्रतिभा। ने बी को बताया, मैं मदद नहीं कर सका, लेकिन अपने दोस्त की अजीब प्रकृति पर आश्चर्यचकित हूँ। मुझसे पहले एक दृढ़ इच्छा शक्ति और आंतरिक नपुंसकता का एक हताश बुखारपूर्ण संघर्ष हुआ। दुर्भाग्यपूर्ण पूरे सात साल पहले अपने भविष्य के गौरव के एक सपने से संतुष्ट था, जिसे उसने यह भी नहीं देखा कि उसने हमारी कला में सबसे प्रारंभिक कैसे खो दिया, क्योंकि उसने व्यवसाय के बहुत प्रारंभिक तंत्र को भी खो दिया था। इस बीच उनकी अनिश्चित कल्पना में भविष्य के लिए सबसे बड़ी योजनाएं बनाई गईं। न केवल वह प्रथम श्रेणी की प्रतिभा बनना चाहता था, जो दुनिया के पहले वायलिन वादकों में से एक था, न केवल उन्होंने पहले से ही खुद को इस तरह की प्रतिभा माना, उन्होंने इसके अलावा एक संगीतकार बनने के लिए सोचा, काउंटरपॉइंट के बारे में कुछ भी नहीं जानते थे। लेकिन सब कुछ मुझे और अधिक चकित करता है। बीजोड़ा, इस व्यक्ति में क्या है? अपनी पूरी नपुंसकता के साथ, कला की तकनीक में सबसे तुच्छ ज्ञान के साथ, इतनी गहरी, इतनी स्पष्ट और कोई कह सकता है कला की सहज समझ। इससे पहले वह उसे बहुत महसूस करता था और खुद को समझता था कि वह अद्भुत नहीं था यदि वह अपने बारे में अपनी चेतना में खो गया और कला के एक पुजारी के रूप में कला की गहरी, सहज आलोचना के बजाय खुद को स्वीकार कर लिया। प्रतिभा। कभी-कभी वह अपनी असभ्य, सरल भाषा सभी विज्ञानों के चमत्कार में सफल हो जाता है। मुझे इतनी गहरी सच्चाइयां बताने के लिए कि मैं एक गतिरोध पर था और समझ नहीं पा रहा था कि उसने यह सब कैसे अनुमान लगाया। कभी कुछ नहीं पढ़ा, कभी कुछ भी नहीं सीखा, और मैं उसका एहसानमंद हूँ बहुत कुछ। बी जोड़ा उसे और अपने सुधार में उसकी सलाह मेरे लिए ने बी जारी रखा। तब मैं अपने बारे में शांत था। मैं भी अपनी कला से बहुत प्यार करता था। हालांकि मुझे अपनी यात्रा की शुरुआत में पता था कि मुझे अधिक नहीं दिया गया है कि मैं अपने अर्थ में कला में मजदूर, लेकिन मुझे गर्व है कि मैं एक आलसी दास की तरह दफन नहीं हुआ। प्रकृति द्वारा मुझे क्या दिया गया था, लेकिन इसके विपरीत मैं सौ गुना बड़ा हो गया। और दाइश है, और अगर मैं खेल में अपनी विशिष्टता की प्रशंसा करता हूँ तो विस्तार तंत्र आश्चर्यचकित है। फिर मैं यह सब निरंतर सतर्क काम, अपनी सेनाओं की स्पष्ट चेतना, स्वैच्छिक आत्मविनाश और आत्मसंक्रमण के लिए शाश्वत शत्रुता के लिए करता हूँ प्रारंभिक आत्मसंतुष्टि और इस आत्मसंतुष्टि के स्वाभाविक परिणाम के रूप में आलस्य के लिए प्रारंभिक आत्मसंतुष्टि और इस आत्मसंतुष्टि के स्वाभाविक परिणाम के रूप में आलस्य के लिए। बी ने बदले में अपने दोस्त के साथ सलाह साझा करने की कोशिश की, जिसे उसने शुरुआत में ही मान लिया था, लेकिन केवल व्यर्थ ने उसे नाराज कर दिया। उनके बीच कूलिंग हुई। जल्द ही बी ने देखा कि उनके कॉमरेड तेजी से मास्टर उदासीनता, लालसा और ऊब की शुरुआत कर रहे हैं, कि उनके उत्साह के आवेग कम और कम लगातार होते जा रहे हैं। और यह सब कुछ उदास जंगली निराशा के बाद था। अंत में एफिमोव ने अपने वायलिन को छोड़ना शुरू कर दिया और कभी-कभी इसे हफ्तों तक नहीं छुआ। सही गिरावट से पहले यह बहुत दूर नहीं था और जल्द ही दुर्भाग्यपूर्ण सभी दोषों में गिर गया, जिससे उनके जमींदार ने चेतावनी दी। ऐसा हुआ, उन्होंने अत्यधिक नशे में लिप्त हो गए। बी ने उसे डरावने रूप से देखा। उनकी सलाह से काम नहीं चला और इसके अलावा वह शब्द का उच्चारण करने से डरते थे। थोड़ा एफिमोव सबसे चरम निंदक तक पहुंच गया। उसने बी पर रहने के लिए विवेक नहीं किया और यहाँ तक कि अभिनय किया जैसे कि उसे ऐसा करने का पूरा अधिकार था। इस बीच जीवन के साधन कम हो गए थे। बी किसी तरह सबक से बाधित या गरीब अधिकारियों के बीच जर्मनों के व्यापारियों के साथ पार्टियों में खेलने के लिए काम पर रखा गया था। हालांकि बहुत कम कुछ भुगतान किया। यह ऐसा था जैसे वह अपने कॉमरेड की जरूरतों को नोटिस नहीं करना चाहता था। उसने उसके साथ गंभीर व्यवहार किया और हफ्तों तक उसे एक शब्द के साथ सम्मान नहीं दिया। एक बार बी ने उसे सबसे नम्र तरीके से देखा कि यह उसके लिए बुरा नहीं होगा कि वह अपने वायलिन की उपेक्षा न करे ताकि खुद से उपकरण को न बुन सके। तब एफिमोव पूरी तरह से क्रोधित था और उसने घोषणा की कि वह कभी भी जानबूझकर अपने वायलिन को नहीं छुएगा, जैसे कि यह कल्पना करना कि कोई उसे अपनी गोद में भीख मांगने के लिए कहेगा। एक बार बी को एक पार्टी में खेलने के लिए एक दोस्त की जरूरत थी और उन्होंने एफिमोव को आमंत्रित किया। इस निमंत्रण ने एफिमोव को प्रभावित किया। उन्होंने दृढ़ता से घोषणा की कि वह एक सड़क वायलिन वादक नहीं थे और बी के रूप में मतलबी कला को अपमानित करने के लिए नहीं होंगे।
जो कि उन कारीगरों के सामने खेल रहे हैं जो उनके खेल और प्रतिभा में कुछ भी नहीं समझेंगे। बी ने इस पर एक शब्द का जवाब नहीं दिया, लेकिन एफिमोव ने अपने कॉमरेड की अनुपस्थिति में इस निमंत्रण के बारे में सोचा जो खेलने गए थे, ने कल्पना की कि यह सब केवल एक संकेत था कि वह बी के खाते में रहता है और एक इच्छा उसे यह बताने के लिए कि उसने पैसे कमाने की भी कोशिश की। जब बी वापस लौटा तो एफिमोव ने अचानक उसे अपने कृत्य की क्षुद्रता के लिए फटकारना शुरू कर दिया और घोषणा की कि वह एक मिनट के लिए उसके साथ नहीं रहेगा। वह वास्तव में दो दिनों के लिए गायब हो गया, लेकिन तीसरे पर वह फिर से दिखाई दिया, जैसे कि कुछ भी नहीं हुआ था, और फिर से अपने पूर्व जीवन को जारी रखना शुरू कर दिया। विले कारीगरों के सामने खेलना जो उनके खेल और प्रतिभा में कुछ भी नहीं समझेंगे। बी ने इस पर एक शब्द का जवाब नहीं दिया, लेकिन एफिमोव ने अपने कॉमरेड की अनुपस्थिति में इस निमंत्रण के बारे में सोचा जो खेलने गए थे, ने कल्पना की कि यह सब केवल एक संकेत था कि वह बी के खाते में रहता है और एक इच्छा उसे यह बताने के लिए कि उसने पैसे कमाने की भी कोशिश की। जब बी वापस लौटा तो एफिमोव ने अचानक उसे अपने कृत्य की क्षुद्रता के लिए फटकारना शुरू कर दिया और घोषणा की कि वह एक मिनट के लिए उसके साथ नहीं रहेगा। वह वास्तव में दो दिनों के लिए गायब हो गया, लेकिन तीसरे पर वह फिर से दिखाई दिया, जैसे कि कुछ भी नहीं हुआ था, और फिर से अपने पूर्व जीवन को जारी रखना शुरू कर दिया। विले कारीगरों के सामने खेलना जो उनके खेल और प्रतिभा में कुछ भी नहीं समझेंगे। बी ने इस पर एक शब्द का जवाब नहीं दिया, लेकिन एफिमोव ने अपने कॉमरेड की अनुपस्थिति में इस निमंत्रण के बारे में सोचा जो खेलने गए थे, ने कल्पना की कि यह सब केवल एक संकेत था कि वह बी के खाते में रहता है और एक इच्छा उसे यह बताने के लिए कि उसने पैसे कमाने की भी कोशिश की। जब बी वापस लौटा तो एफिमोव ने अचानक उसे अपने कृत्य की क्षुद्रता के लिए फटकारना शुरू कर दिया और घोषणा की कि वह एक मिनट के लिए उसके साथ नहीं रहेगा। वह वास्तव में दो दिनों के लिए गायब हो गया, लेकिन तीसरे पर वह फिर से दिखाई दिया, जैसे कि कुछ भी नहीं हुआ था, और फिर से अपने पूर्व जीवन को जारी रखना शुरू कर दिया। वह बी के खाते में रहता है और उसे यह बताने की इच्छा है कि उसने पैसे कमाने की भी कोशिश की। जब बी वापस लौटा तो एफिमोव ने अचानक उसे अपने कृत्य की क्षुद्रता के लिए फटकारना शुरू कर दिया और घोषणा की कि वह एक मिनट के लिए उसके साथ नहीं रहेगा। वह वास्तव में दो दिनों के लिए गायब हो गया, लेकिन तीसरे पर वह फिर से दिखाई दिया, जैसे कि कुछ भी नहीं हुआ था, और फिर से अपने पिछले जीवन को जारी रखना शुरू कर दिया। वह बी के खाते में रहता है और उसे यह बताने की इच्छा है कि उसने पैसे कमाने की भी कोशिश की। जब बी वापस लौटा तो एफिमोव ने अचानक उसे अपने कृत्य की क्षुद्रता के लिए फटकारना शुरू कर दिया और घोषणा की कि वह एक दिन से के एक मिनट के लिए उसके साथ नहीं रहेगा। वह वास्तव में दो दिनों के लिए गायब हो गया, लेकिन तीसरे पर वह फिर से दिखाई दिया, जैसे कि कुछ भी नहीं हुआ था, और फिर से अपने पिछले जीवन को जारी रखना शुरू कर दिया। केवल पिछली आदत और दोस्ती, और यहाँ तक कि करुणा जो भी ने मृतक व्यक्ति के लिए महसूस की थी, उसे इस तरह के बदसूरत जीवन को समाप्त करने और अपने कॉमरेड के साथ हमेशा के लिए भाग लेने के इरादे से रखा। अंत में वे टूट गए। बी मुस्कुराया खुशी। उसने किसी के मजबूत संरक्षण का अधिग्रहण किया और वह एक शानदार संगीत कार्यक्रम देने में कामयाब रहा। इस समय वह पहले से ही एक उत्कृष्ट कलाकार थे और जल्द ही उनकी तेजी से बढ़ती प्रसिद्धि ने उन्हें ओपेरा हाउस ऑर्केस्ट्रा में जगह दी, जहां उन्होंने इतनी जल्दी खुद को एक अच्छी तरह से लायक सफलता बना लिया। विदाई। उसने एफिमोव को पैसे दिए और आंसू के साथ उसे सच्चे रास्ते पर लौटने के लिए विनती की। बी और अब वह उसे एक विशेष भावना के बिना याद नहीं कर सकता। एफिमोव के साथ परिचित होना उनकी युवावस्था के सबसे गहरे छापों में से एक था। साथ में उन्होंने अपना क्षेत्र शुरू किया, इसलिए एक दूसरे से गर्मजोशी से जुड़े और यहाँ तक कि सबसे अजीब, सबसे असभ्य एफिमोव की तेज कमियों ने बी को उससे और भी अधिक बांध दिया। बी उसे समझा, उसने उसे देखा और भविष्यवाणी की कि यह सब कैसे समाप्त होगा। जब उन्होंने भाग लिया तो वे गले मिले और दोनों रोए। तब एफिमोव ने आंसू और सिसकियों के माध्यम से कहा कि वह एक मृत दुखी व्यक्ति था जिसे वह लंबे समय से जानता था, लेकिन अब उसने केवल अपनी मृत्यु को स्पष्ट रूप से देखा। मेरे पास कोई प्रतिभा नहीं है, उन्होंने निष्कर्ष निकाला। मृतकों की तरह फीका, बुरी तरह से स्थानांतरित हो गया था। सुनो इगोर पेट्रोविच, उसने उससे कहा, आप अपने ऊपर क्या कर रहे हैं? आप केवल अपनी निराशा से खुद को नष्ट करते हैं। आपके पास न तो धैर्य है और न ही साहस। अब आप निराशा के एक फिट में कहते हैं कि आपके पास कोई प्रतिभा नहीं है। सच नहीं, आपके पास प्रतिभा है। मैं आपको इसका आश्वासन देता हूं, आपके पास है। मैं इसे एक एक करके देखता हूं कि आप कला को कैसे महसूस करते हैं और समझते हैं। मैं इसे आपको और आपके पूरे जीवन को साबित करूंगा। आपने मुझे अपने पूर्व जीवन के बारे में बताया और फिर आप अनजाने में उसी निराशा से मिले। फिर आपका पहला शिक्षक, यह अजीब आदमी जिसके बारे में आपने मुझे बहुत कुछ बताया, पहली बार आप में कला का प्यार जगाया और अपनी प्रतिभा का अनुमान लगाया। आपने इसे उतना ही कठिन और कठिन महसूस किया जितना अब आप महसूस करते हैं, लेकिन आप खुद नहीं जानते थे कि आपके साथ क्या किया जा रहा है। आप जमींदार के घर में नहीं रहते थे और आप खुद नहीं जानते थे कि आप क्या चाहते हैं। आपके शिक्षक की मृत्यु बहुत जल्दी हो गई। उसने आपको केवल अस्पष्ट आकांक्षाओं के साथ छोड़ दिया। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आपने खुद को नहीं समझाया। आपने महसूस किया कि आपको एक और सड़क की आवश्यकता है, व्यापक, कि आपके पास अन्य लक्ष्यों की निंदा की गई थी, लेकिन आप यह नहीं समझ पाए कि यह कैसा होगा, और आपकी लालसा में आप उस सबसे नफरत करते थे जो आपको तब घेरता था। आपकी छह साल की गरीबी और गरीबी कुछ नहीं के लिए मर गई। आपने अध्ययन किया, आपने सोचा कि आपने खुद को और अपनी ताकत को पहचान लिया है। अब आप कला और अपने उद्देश्य को समझते हैं। मेरे दोस्त, आपको धैर्य और साहस की आवश्यकता है। बहुत कुछ आपको मेरी तुलना में अधिक इंतजार कर रहा है। आप मुझसे सौ गुना अधिक कलाकार हैं, लेकिन भगवान आपको मेरे धैर्य का कम से कम दसवां हिस्सा देते हैं। जाने और न पिएं, जैसा कि आपके अच्छे जमींदार ने आपको बताया था। और सबसे महत्वपूर्ण बात वर्णमाला से शुरू होता है। आपको क्या पीड़ा है? गरीबी, गरीबी, लेकिन गरीबी और गरीबी एक कलाकार है। वे शुरू से ही अविभाज्य हैं। अब किसी को आपकी जरूरत नहीं है, कोई तुम्हें जानना नहीं चाहता, इसलिए प्रकाश जाता है। रुको, यह तब नहीं होगा जब उन्हें पता चले कि आपके पास प्रतिभा है। ईर्ष्या, क्षुद्र अर्थ, और सबसे महत्वपूर्ण बात, मूर्खता गरीबी की तुलना में आप पर अधिक प्रभाव डालेगी। प्रतिभा को सहानुभूति की आवश्यकता है, उसे समझने की आवश्यकता है। और आप देखेंगे कि जब आप अपने लक्ष्य को थोड़ा प्राप्त करते हैं तो कौन से चेहरे आपको बायपास करेंगे। वे किसी भी तरह से नहीं डालेंगे। और कड़ी मेहनत, अभाव, भूख, नींद की रातों के साथ आपके द्वारा विकसित की गई अवमानना को देखेंगे। वे प्रोत्साहित नहीं करेंगे आपको, आपके भविष्य के साथियों को सांत्वना नहीं देंगे। वे आपको यह नहीं दिखाएंगे कि आप में क्या अच्छा और सच्चा है, लेकिन बुरी खुशी के साथ वे आपकी हर गलती को उठाएंगे। वे आपको बताएंगे कि आपके साथ क्या बुरा है, आप क्या गलत हैं। और बाहर की उपस्थिति के तहत आपके लिए रचना और अवमानना आपके द्वारा की गई हर गलती को मनाने के लिए एक छुट्टी की तरह होगी, जैसे कि कोई व्यक्ति त्रुटियों के बिना था। आप अभिमानी हैं, आप अक्सर गर्व से बाहर रहते हैं और आप आत्म प्रेमपूर्ण अपमान का अपमान कर सकते हैं, और फिर परेशानी आप अकेले होंगे, और उनमें से कई हैं। वे आपको पिन से पीड़ा देते हैं, यहाँ तक कि मैं इसका अनुभव करना शुरू कर रहा हूँ। अब खुश हो जाओ, आप इतने गरीब नहीं हैं, आप रह सकते हैं। काले काम की उपेक्षा न करें, लकड़ी काट लें, क्योंकि मैंने उन्हें गरीब कारीगरों के साथ पार्टियों में काट दिया। लेकिन आप अधीर हैं, आप अपनी अधीरता से बीमार हैं।
आपके पास थोड़ी सादगी है, आप बहुत चालाक हैं, आप बहुत अधिक सोचते हैं, आप अपने सिर को बहुत काम देते हैं। जब आप धनुष उठाते हैं तो आप शब्दों और कायरों में बोल्ड होते हैं। आपको गर्व है और आपके पास थोड़ा साहस है। साहसपूर्वक प्रतीक्षा करें, जानें, और यदि आप अपनी ताकत की उम्मीद नहीं करते हैं तो एक मौका के लिए जाएं। आपको बुखार है, एक भावना है। यदि आप लक्ष्य के लिए आते हैं और यदि नहीं तो भी एक मौका के लिए जाएं। आप किसी भी मामले में नहीं हारेंगे क्योंकि जीत बहुत बड़ी है। यहाँ भाई हमारा, आप अक्सर गर्व से बाहर होते हैं और आप गर्व को रोक सकते हैं और फिर परेशानी आप अकेले होंगे और उनमें से कई हैं, वे आपको पिन से पीड़ा देते हैं। यहाँ तक कि मैं इसका अनुभव करना शुरू कर रहा हूँ। अब खुश हो जाओ, आप इतने गरीब नहीं हैं, आप रह सकते हैं। काले काम की उपेक्षा न करें, लकड़ी काट लें, क्योंकि मैंने उन्हें गरीब कारीगरों के साथ पार्टियों में काट दिया। लेकिन आप अधीर हैं, आप अपनी अधीरता से बीमार हैं, आपके पास थोड़ी सादगी है, आप बहुत चालाक हैं, आप बहुत अधिक सोचते हैं, आप अपने सिर को बहुत काम देते हैं। जब आप धनुष उठाते हैं तो आप शब्दों और कायरों में बोल्ड होते हैं। आपको गर्व है और आपके पास थोड़ा साहस है। साहसपूर्वक प्रतीक्षा करें, जानें, और यदि आप अपनी ताकत की उम्मीद नहीं करते हैं तो एक मौका के लिए जाएं। आपको बुखार है, एक भावना है। यदि आप लक्ष्य के लिए आते हैं और यदि नहीं तो भी एक मौका के लिए जाएं। आप किसी भी मामले में नहीं हारेंगे क्योंकि जीत बहुत बड़ी है। यहाँ भाई हमारा, आप अक्सर गर्व से बाहर होते हैं और आप गर्व को रोक सकते हैं और फिर परेशानी आप अकेले होंगे और उनमें से कई हैं, वे आपको पिन से पीड़ा देते हैं। यहाँ तक कि मैं इसका अनुभव करना शुरू कर रहा हूँ। अब खुश हो जाओ, आप इतने गरीब नहीं हैं, आप रह सकते हैं। काले काम की उपेक्षा न करें, लकड़ी काट लें, क्योंकि मैंने उन्हें गरीब कारीगरों के साथ पार्टियों में काट दिया। लेकिन आप अधीर हैं, आप अपनी अधीरता से बीमार हैं, आपके पास थोड़ी सादगी है, आप बहुत चालाक हैं, आप बहुत अधिक सोचते हैं, आप अपने सिर को बहुत काम देते हैं। जब आप धनुष उठाते हैं तो आप शब्दों और कायरों में बोल्ड होते हैं। आपको गर्व है और आपके पास थोड़ा साहस है। साहसपूर्वक प्रतीक्षा करें, जानें, और यदि आप अपनी ताकत की उम्मीद नहीं करते हैं तो एक मौका के लिए जाएं। आपको बुखार है, एक भावना है। यदि आप लक्ष्य के लिए आते हैं और यदि नहीं ठीक तो भी एक मौका के लिए जाएं। आप किसी भी मामले में नहीं हारेंगे क्योंकि जीत बहुत बड़ी है। यहाँ भाई हमारा, हमारे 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 हमारे, वे आपको पिन से पीड़ा देते हैं। यहाँ तक कि मैं इसका अनुभव करना शुरू कर रहा हूँ। अब खुश हो जाओ, आप इतने गरीब नहीं हैं, आप रह सकते हैं। काले काम की उपेक्षा न करें, लकड़ी काट लें, क्योंकि मैंने उन्हें गरीब कारीगरों के साथ पार्टियों में काट दिया। लेकिन आप अधीर हैं, आप अपनी अधीरता से बीमार हैं, आपके पास थोड़ी सादगी है, आप बहुत चालाक हैं, आप बहुत अधिक सोचते हैं, आप अपने सिर को बहुत काम देते हैं। जब आप धनुष उठाते हैं तो आप शब्दों और कायरों में बोल्ड होते हैं। आपको गर्व है और आपके पास थोड़ा साहस है। साहसपूर्वक प्रतीक्षा करें, जानें, और यदि आप अपनी ताकत की उम्मीद नहीं करते हैं तो एक मौका के लिए जाएं। आपको बुखार है, एक भावना है। यदि आप लक्ष्य के लिए आते हैं और यदि नहीं तो भी एक मौका के लिए जाएं। आप किसी भी मामले में नहीं हारेंगे, क्योंकि जीत बहुत बड़ी है। यहाँ भाई हमारा वे आपको पिन से पीड़ा देते हैं, यहाँ तक कि मैं इसका अनुभव करना शुरू कर रहा हूँ। अब खुश हो जाओ, आप इतने गरीब नहीं हैं, आप रह सकते हैं। काले काम की उपेक्षा न करें, लकड़ी काट लें, क्योंकि मैंने उन्हें गरीब कारीगरों के साथ पार्टियों में काट दिया। लेकिन आप अधीर हैं, आप अपनी अधीरता से बीमार हैं, आपके पास थोड़ी सादगी है, आप बहुत चालाक हैं, आप बहुत अधिक सोचते हैं, आप अपने सिर को बहुत काम देते हैं। जब आप धनुष उठाते हैं तो आप शब्दों और कायरों में बोल्ड होते हैं। आपको गर्व है और आपके पास थोड़ा साहस है। साहसपूर्वक प्रतीक्षा करें, जानें, और यदि आप अपनी ताकत की उम्मीद नहीं करते हैं तो एक मौका के लिए जाएं। आपको बुखार है, एक भावना है। यदि आप लक्ष्य के लिए आते हैं और यदि नहीं तो भी एक मौका के लिए जाएं। आप किसी भी मामले में नहीं हारेंगे, क्योंकि जीत बहुत बड़ी है। यहाँ भाई हमारा काले काम की उपेक्षा न करें, लकड़ी काट लें, क्योंकि मैंने उन्हें गरीब कारीगरों के साथ पार्टियों में काट दिया। लेकिन आप अधीर हैं, आप अपनी अधीरता से बीमार हैं, आपके पास थोड़ी सादगी है, आप बहुत चालाक हैं, आप बहुत अधिक सोचते हैं, आप अपने सिर को बहुत काम देते हैं। जब आप धनुष उठाते हैं तो आप शब्दों और कायरों में बोल्ड होते हैं। आपको गर्व है और आपके पास थोड़ा साहस है। साहसपूर्वक प्रतीक्षा करें, जानें, और यदि आप अपनी ताकत की उम्मीद नहीं करते हैं तो एक मौका के लिए जाएं। आपको बुखार है, एक भावना है। यदि आप लक्ष्य के लिए आते हैं और यदि नहीं तो भी एक मौका के लिए जाएं। आप किसी भी मामले में नहीं हारेंगे, क्योंकि जीत बहुत बड़ी है। यहाँ भाई हमारा काले काम की उपेक्षा न करें, लकड़ी काट लें, क्योंकि मैंने उन्हें गरीब कारीगरों के साथ पार्टियों में काट दिया। लेकिन आप अधीर हैं, आप अपनी अधीरता से बीमार हैं, आपके पास थोड़ी सादगी है, आप बहुत चालाक हैं, आप बहुत अधिक सोचते हैं, आप अपने सिर को बहुत काम देते हैं। जब आप धनुष उठाते हैं तो आप शब्दों और कायरों में बोल्ड होते हैं। आपको गर्व है और आपके पास थोड़ा साहस है। साहसपूर्वक प्रतीक्षा करें, जानें, और यदि आप अपनी ताकत की उम्मीद नहीं करते हैं तो एक मौका के लिए जाएं। आपको बुखार है, एक भावना है। यदि आप लक्ष्य के लिए आते हैं और यदि नहीं तो भी एक मौका के लिए जाएं। आप किसी भी मामले में नहीं हारेंगे, क्योंकि जीत बहुत बड़ी है। यहाँ भाई हमारा, जब आपको धनुष उठाना होगा, आपको गर्व है और आपके पास थोड़ा साहस है। साहसपूर्वक प्रतीक्षा करें, जानें, और यदि आप अपनी ताकत की उम्मीद नहीं करते हैं तो एक मौका के लिए जाएं। आपको बुखार है, एक भावना है। यदि आप लक्ष्य के लिए आते हैं और यदि नहीं तो भी एक मौका के लिए जाएं। आप किसी भी मामले में नहीं हारेंगे क्योंकि जीत बहुत बड़ी है। यहाँ भाई हमारा, जब आपको धनुष उठाना होगा, आपको गर्व है और आपके पास थोड़ा साहस है। साहसपूर्वक प्रतीक्षा करें, जानें, और यदि आप अपनी ताकत की उम्मीद नहीं करते हैं तो एक मौका के लिए जाएं। आपको बुखार है, एक भावना है। यदि आप लक्ष्य के लिए आते हैं और यदि नहीं तो भी एक मौका के लिए जाएं। आप किसी भी मामले में नहीं हारेंगे क्योंकि जीत बहुत बड़ी है। यहाँ भाई हमारा एवोज महान बात। एफिमोव ने अपने पूर्व कॉमरेड की गहरी समझ के साथ बात सुनी, लेकिन जैसा कि उन्होंने बात की, पैलोर अपने गालों से उतरा। वे एक ब्लश के रूप में जीवन में आए। उसकी आंखें साहस और आशा की असामान्य आग से जगमगा उठीं। जल्द ही यह नेक साहस आत्मविश्वास में बदल गया, फिर साधारण अपमान में, और अंत में जब बी ने अपना उद्बोधन समाप्त किया तो एफिमोव ने पहले से ही अनुपस्थित मन और अधीरता से उनकी बात सुनी। हालांकि उन्होंने गर्मजोशी से अपना हाथ निचोड़ लिया, उन्हें धन्यवाद दिया और जल्द ही अपने आत्मविनाश और निराशा से अत्यधिक अहंकार और दुस्साहस के संक्रमण में अहंकार पूर्वक घोषणा की कि उनके दोस्त को उनके भाग्य के बारे में चिंता नहीं होगी, कि वह जानते थे कि उनके भाग्य की व्यवस्था कैसे करें। वह जल्द ही और वह संरक्षण प्राप्त करने की उम्मीद करता है। कारीगरों के साथ पार्टियों में काट दिया। लेकिन आप अधीर हैं, आप अपनी अधीरता से बीमार हैं, आपके पास थोड़ी सादगी है, आप बहुत चालाक हैं, आप बहुत अधिक सोचते हैं, आप अपने सिर को बहुत काम देते हैं। जब आप धनुष उठाते हैं तो आप शब्दों और कायरों में बोल्ड होते हैं। आपको गर्व है और आपके पास थोड़ा साहस है। साहसपूर्वक प्रतीक्षा करें, जानें, और यदि आप अपनी ताकत की उम्मीद नहीं करते हैं तो एक मौका के लिए जाएं। आपको बुखार है, एक भावना है। यदि आप लक्ष्य के लिए आते हैं और यदि नहीं ठीक है तो भी एक मौका के लिए जाएं। आप किसी भी मामले में नहीं हारेंगे क्योंकि जीत बहुत बड़ी है। यहाँ भाई हमारा, हमारे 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 वे आपको पिन से पीड़ा देते हैं। यहाँ तक कि मैं इसका अनुभव करना शुरू कर रहा हूँ। अब खुश हो जाओ, आप इतने गरीब नहीं हैं, आप रह सकते हैं। काले काम की उपेक्षा न करें।
लकड़ी काट लें, क्योंकि मैंने उन्हें गरीब कारीगरों के साथ पार्टियों में काट दिया। लेकिन आप अधीर हैं, आप अपनी अधीरता से बीमार हैं, आपके पास थोड़ी सादगी है, आप बहुत चालाक हैं, आप बहुत अधिक सोचते हैं, आप अपने सिर को बहुत काम देते हैं। जब आप धनुष उठाते हैं तो आप शब्दों और कायरों में बोल्ड होते हैं। आपको गर्व है और आपके पास थोड़ा साहस है। साहसपूर्वक प्रतीक्षा करें, जानें, और यदि आप अपनी ताकत की उम्मीद नहीं करते हैं तो एक मौका के लिए जाएं। आपको बुखार है, एक भावना है। यदि आप लक्ष्य के लिए आते हैं और यदि नहीं तो भी एक मौका के लिए जाएं। आप किसी भी मामले में नहीं हारेंगे, क्योंकि जीत बहुत बड़ी है। यहाँ भाई हमारा वे आपको पिन से पीड़ा देते हैं, यहाँ तक कि मैं इसका अनुभव करना शुरू कर रहा हूँ। अब खुश हो जाओ, आप इतने गरीब नहीं हैं, आप रह सकते हैं। काले काम की उपेक्षा न करें, लकड़ी काट लें, क्योंकि मैंने उन्हें गरीब कारीगरों के साथ पार्टियों में काट दिया। लेकिन आप अधीर हैं, आप अपनी अधीरता से बीमार हैं, आपके पास थोड़ी सादगी है, आप बहुत चालाक हैं, आप बहुत अधिक सोचते हैं, आप अपने सिर को बहुत काम देते हैं। जब आप धनुष उठाते हैं तो आप शब्दों और कायरों में बोल्ड होते हैं। आपको गर्व है और आपके पास थोड़ा साहस है। साहसपूर्वक प्रतीक्षा करें, जानें, और यदि आप अपनी ताकत की उम्मीद नहीं करते हैं तो एक मौका के लिए जाएं। आपको बुखार है, एक भावना है। यदि आप लक्ष्य के लिए आते हैं और यदि नहीं तो भी एक मौका के लिए जाएं। आप किसी भी मामले में नहीं हारेंगे, क्योंकि जीत बहुत बड़ी है। यहाँ भाई हमारा काले काम की उपेक्षा न करें, लकड़ी काट लें, क्योंकि मैंने उन्हें गरीब कारीगरों के साथ पार्टियों में काट दिया। लेकिन आप अधीर हैं, आप अपनी अधीरता से बीमार हैं, आपके पास थोड़ी सादगी है, आप बहुत चालाक हैं, आप बहुत अधिक सोचते हैं, आप अपने सिर को बहुत काम देते हैं। जब आप धनुष उठाते हैं तो आप शब्दों और कायरों में बोल्ड होते हैं। आपको गर्व है और आपके पास थोड़ा साहस है। साहसपूर्वक प्रतीक्षा करें, जानें, और यदि आप अपनी ताकत की उम्मीद नहीं करते हैं तो एक मौका के लिए जाएं। आपको बुखार है है। यदि आप लक्ष्य के लिए आते हैं और यदि नहीं तो भी एक मौका के लिए जाएं। आप किसी भी मामले में नहीं हारेंगे, क्योंकि जीत बहुत बड़ी है। यहाँ भाई हमारा काले काम की उपेक्षा न करें, लकड़ी काट लें, क्योंकि मैंने उन्हें गरीब कारीगरों के साथ पार्टियों में काट दिया। लेकिन आप अधीर हैं, आप अपनी अधीरता से बीमार हैं, आपके पास थोड़ी सादगी है, आप बहुत चालाक हैं, आप बहुत अधिक सोचते हैं, आप अपने सिर को बहुत काम देते हैं। जब आप धनुष उठाते हैं तो आप शब्दों और कायरों में बोल्ड होते हैं। आपको गर्व है और आपके पास थोड़ा साहस है। साहसपूर्वक प्रतीक्षा करें, जानें, और यदि आप अपनी ताकत की उम्मीद नहीं करते हैं तो एक मौका के लिए जाएं। आपको बुखार है, एक भावना है। यदि आप लक्ष्य के लिए आते हैं और यदि नहीं तो भी एक मौका के लिए जाएं। आप किसी भी मामले में नहीं हारेंगे, क्योंकि जीत बहुत बड़ी है। यहाँ भाई हमारा जब आपको धनुष उठाना होगा, आपको गर्व है और आपके पास थोड़ा साहस है। साहसपूर्वक प्रतीक्षा करें, जानें, और यदि आप अपनी ताकत की उम्मीद नहीं करते हैं तो एक मौका के लिए जाएं। आपको बुखार है, एक भावना है। यदि आप लक्ष्य के लिए आते हैं और यदि नहीं तो भी एक मौका के लिए जाएं। आप किसी भी मामले में नहीं हारेंगे क्योंकि जीत बहुत बड़ी है। यहाँ भाई हमारा जब आपको धनुष उठाना होगा, आपको गर्व है और आपके पास थोड़ा साहस है। साहसपूर्वक प्रतीक्षा करें, जानें, और यदि आप अपनी ताकत की उम्मीद नहीं करते हैं तो एक मौका के लिए जाएं। आपको बुखार है, एक भावना है। यदि आप लक्ष्य के लिए आते हैं और यदि नहीं तो भी एक मौका के लिए जाएं। आप किसी भी मामले में नहीं हारेंगे क्योंकि जीत बहुत बड़ी है। यहाँ भाई हमारा एवोज महान बात। एफिमोव ने अपने पूर्व कॉमरेड की गहरी समझ के साथ बात सुनी, लेकिन जैसा कि उन्होंने बात की, पैलोर अपने गालों से उतरा। वे एक ब्लश के रूप में जीवन में आए। उसकी आंखें साहस और आशा की असामान्य आग से जगमगा उठीं। जल्द ही यह नेक साहस आत्मविश्वास में बदल गया, फिर साधारण अपमान में, और अंत में जब बी ने अपना उद्बोधन समाप्त किया तो एफिमोव ने पहले से ही अनुपस्थित मन और अधीरता से उनकी बात सुनी। हालांकि उन्होंने गर्मजोशी से अपना हाथ निचोड़ लिया, उन्हें धन्यवाद दिया और जल्द ही अपने आत्मविनाश और निराशा से अत्यधिक अहंकार और दुस्साहस के संक्रमण में अहंकार पूर्वक घोषणा की कि उनके दोस्त को उनके भाग्य के बारे में चिंता नहीं होगी, कि वह जानते थे कि उनके भाग्य की व्यवस्था कैसे करें। वह जल्द ही और वह संरक्षण प्राप्त करने की उम्मीद करता है, एक संगीत कार्यक्रम देगा और फिर वह खुद को और प्रसिद्धि और पैसा एक बार में बुलाएगा। बी सिकुड़ गया, लेकिन अपने पूर्व कॉमरेड के विपरीत नहीं था और वे टूट गए। हालांकि निश्चित रूप से लंबे समय तक नहीं। एफिमोव ने तुरंत उसे दिए गए पैसे को जिया और दूसरी बार उनके लिए आया, फिर तीसरे पर, फिर चौथे पर, फिर दसवें पर। आखिरकार बी ने धैर्य खो दिया और घर को प्रभावित नहीं किया। तब से वह पूरी तरह से उसकी दृष्टि खो चुका है। कई साल बीत चुके हैं। एक बार बी रिहर्सल से घर लौटते हुए एक गली में ठोकर खाए। एक गंदे सराय के प्रवेश द्वार पर एक आदमी पर बुरी तरह से कपड़े पहने हॉप, जिसने उसे नाम से नाम दिया। यह एफिमोव था। वह बहुत बदल गया, पीला हो गया उसके चेहरे पर सूजन आ गई। यह स्पष्ट था कि एक असंतुष्ट जीवन ने अमिट तरीके से उस पर अपनी छाप छोड़ी। बी बेहद खुश था और उसके साथ दो शब्दों का उच्चारण करने का समय नहीं था। उसके बाद सराय चला गया, जहां उसने उसे घसीटा। वहां एक छोटे से दफन कमरे में उसने अपने दोस्त को करीब से देखा। वह लगभग लत्ता में था, पतले जूते में। उसकी अव्यवस्थित शर्ट शराब से ढकी हुई थी। उसके सिर पर बाल ग्रे और क्रॉल करने लगे। आपके बारे में क्या? अब आप कहाँ हैं? बी से पूछा। एफिमोव शर्मिंदा था, यहाँ तक कि पहली बार में असंगत और अचानक जवाब दिया। इसलिए बी ने सोचा कि उसने उसके सामने एक पागल को देखा। अंत में एफिमोव ने स्वीकार किया कि वह कुछ भी नहीं कह सकता है यदि वे उसे वोदका नहीं देते हैं, और यह कि उसे लंबे समय तक सराय में विश्वास नहीं किया गया था। यह कहते हुए वह शर्मा गया, हालांकि उसने किसी तरह के जीवंत इशारे के साथ खुद को प्रोत्साहित करने की कोशिश की, लेकिन कुछ अशिष्ट, नकली, कष्टप्रद निकला। इसलिए सब कुछ बहुत ही दयनीय था और अच्छे बी में करुणा पैदा हुई, जिसने देखा कि उसका डर काफी अच्छी तरह से सच हो गया। हालांकि उन्होंने वोदका जमा करने का आदेश दिया। एफिमोव कृतज्ञता से अपने चेहरे में बदल गया और इतना खो गया था कि उसकी आंखों में आंसू के साथ वह अपने दाता के हाथों को चूमने के लिए तैयार था। रात के खाने में बी ने सबसे बड़े आश्चर्य के साथ सीखा कि दुर्भाग्यपूर्ण शादी हुई थी, लेकिन वह और भी चकित था जब उसे तुरंत पता चला कि पत्नी ने अपने सभी दुर्भाग्य और दुख को दूर किया और उस विवाह ने उनकी सभी प्रतिभाओं को मार डाला। ऐसा कैसे? बी पूछा। मैं भाई अब दो साल के लिए वायलिन नहीं लिया है, एफिमोव का जवाब दिया। बाबा, कुक, अशिक्षित, असभ्य महिला, उसे बस लड़ो, हम कुछ और नहीं करते। आपने शादी क्यों की? यदि हाँ, कुछ भी नहीं था। मैं उससे मिला, उसके पास एक हजार रूबल थे। मैंने हेडलॉक से शादी की, उसे मुझसे प्यार हो गया, उसने खुद मेरी गर्दन पर लटका दिया। किसने उसे धक्का दिया? पैसा रहता है, लथपथ है भाई, और यहाँ क्या प्रतिभा है, सब कुछ चला गया है। बी ने देखा कि एफिमोव अपने सामने किसी चीज में खुद को सही ठहराने की जल्दी में लग रहा था। उसने सब कुछ फेंक दिया, सब कुछ फेंक दिया, उसने जोड़ा। फिर उसने उसे घोषणा की कि हाल ही में वह वायलिन पर लगभग पूर्णता तक पहुंच गया था, जो शायद, हालांकि बी शहर के पहले वायलिन वादकों में से एक था, और यदि वह चाहता था तो उसे चिन्हित नहीं किया जाएगा। तो क्या बात थी? ने कहा कि आश्चर्यचकित बी, क्या आप एक जगह की तलाश करेंगे? इसके लायक नहीं है, एफिमोव ने कहा।
उसका हाथ लहराते हुए। आप में से कितने लोग वहां कुछ भी समझते हैं? तुम क्या जानते हो? शिश, कुछ भी नहीं, यही आप जानते हैं। बैले में एक नृत्य क्या है आपका व्यवसाय है। आपने अच्छे लोगों को नहीं देखा और सुना नहीं। आपको क्या छूना है? जैसा चाहो वैसे रहो। तब एफिमोव ने फिर से अपना हाथ लहराया और एक कुर्सी पर बैठ गया, क्योंकि वह बहुत ठंडा था। फिर उसने बी को फोन करना शुरू किया, लेकिन उसने इनकार कर दिया। अपना पता लिया और आश्वासन दिया कि वह कल उसके पास आएगा। एफिमोव, जो अब भरा हुआ था, अपने पूर्व कॉमरेड पर मजाक उड़ाता था और उसे किसी चीज से चुभने के लिए हर संभव तरीके से कोशिश करता था। जब वे चले गए तो उन्होंने बी के समृद्ध फर कोट को पकड़ लिया और इसे सबसे कम उच्चतम के रूप में सेवा दी। पहले कमरे से गुजरते हुए उन्होंने बंद कर दिया और बी को सराय और जनता को पूरी राजधानी में पहले और एकमात्र वायलिन के रूप में सिफारिश की। एक शब्द में वह उस समय बेहद गंदा था। हालांकि बी ने उसे अगली सुबह अटारी में पाया, जहां हम सभी तब अत्यधिक गरीबी में एक ही कमरे में रहते थे। मैं तब चार साल का था और अब दो साल के लिए, जैसा कि मेरी माँ ने एफिमोव से शादी की। यह एक दुखी महिला थी। इससे पहले वह एक शासन था, पूरी तरह से शिक्षित, सुंदर और गरीबी से एक पुराने अधिकारी मेरे पिता से शादी की। वह केवल एक वर्ष उसके साथ रही। जब मेरे पिता की अचानक मृत्यु हो गई और उनके उत्तराधिकारियों के बीच अल्प विरासत को विभाजित किया गया, तो मेरी माँ को मेरे साथ अकेला छोड़ दिया गया, एक नगण्य राशि के साथ जो उनके पास गई। फिर से शासन में जाना एक छोटे बच्चे के साथ उसकी बाहों में मुश्किल था। इस समय किसी तरह बेतरतीब ढंग से वह एफिमोव से मिली और वास्तव में उसके साथ प्यार हो गया। वह एक उत्साही, एक सपने देखने वाली थी। उसने एफिमोव में कुछ प्रतिभा देखी, एक शानदार भविष्य के बारे में उनके अभिमानी शब्दों पर विश्वास किया। उसकी कल्पना एक स्तंभ, एक शानदार आदमी के नेता होने के शानदार भाग्य से चापलूसी की गई थी और उसने उससे शादी की। पहले महीने में उसके सभी सपने और आशाएं गायब हो गईं और उसके सामने एक दयनीय वास्तविकता बनी रही। एफिमोव, जो वास्तव में शादी कर चुके थे, शायद इसलिए कि मेरी माँ के पास कुछ हजार रूबल थे, जैसे ही वे रहते थे, अपने हाथों को मोड़ दिया और जैसे कि अपने बहाने में आनंदित, तुरंत सभी को और सभी को घोषणा की कि शादी उनकी प्रतिभा को बर्बाद कर दिया गया है। वह एक भरे हुए कमरे में काम नहीं कर सकता था। एक भूखे परिवार के साथ आंख से आंख मिलाना, वह गीत अंत में दिमाग में नहीं जाएगा और संगीत जाहिर है। इस तरह का दुर्भाग्य उनके परिवार पर लिखा गया था। ऐसा लगता है कि वह खुद बाद में अपनी शिकायतों की निष्पक्षता में आश्वस्त हो गया।
और नए बहाने से खुश लग रहा था। यह दुर्भाग्यपूर्ण लग रहा था। खोई हुई प्रतिभा ने खुद एक बाहरी मामले की मांग की, जिस पर सभी विफलताओं, सभी आपदाओं को दोषी ठहराया जा सकता है। वह उस भयानक विचार पर विश्वास नहीं कर सकता था जो वह लंबे समय से था और हमेशा के लिए कला के लिए मर गया। वह एक भयानक दुस्वप्न की तरह इस भयानक विश्वास के साथ, और आखिरकार जब वास्तविकता ने उसे हरा दिया, जब उसकी आंखें मिनटों में खुल गईं, तो उसने महसूस किया कि वह डरावनी के साथ पागल होने के लिए तैयार है। वह इतनी आसानी से यह सुनिश्चित नहीं कर सका कि वह इतने लंबे समय तक उसका पूरा जीवन था, और अंतिम मिनट तक उसने सोचा कि मिनट अभी तक नहीं गया था। संदेह के घंटों में वह नशे में लिप्त हो गया, जिसके बदसूरत बच्चे ने उसकी लालसा को दूर कर दिया। अंत में वह नहीं जानता होगा कि उस समय उसे पत्नी की आवश्यकता कैसे थी। यह एक जीवित बहाना था और वास्तव में मेरे सौतेले पिता इस विचार से लगभग ग्रस्त थे कि जब उन्होंने अपनी पत्नी को दफनाया था, जिस पर आप सभी विफलताओं, सभी आपदाओं को दोष दे सकते हैं। वह उस भयानक विचार पर विश्वास नहीं कर सकता था जो वह लंबे समय से था और हमेशा के लिए कला के लिए मर गया। वह एक भयानक दुःस्वप्न की तरह इस भयानक विश्वास के साथ, और आखिरकार जब वास्तविकता ने उसे हरा दिया, जब उसकी आंखें मिनटों में खुल गईं, तो उसने महसूस किया कि वह डरावनी के साथ पागल होने के लिए तैयार है। वह इतनी आसानी से यह सुनिश्चित नहीं कर सका कि वह इतने लंबे समय तक उसका पूरा जीवन था, और अंतिम मिनट तक उसने सोचा कि मिनट अभी तक नहीं गया था। संदेह के घंटों में वह नशे में लिप्त हो गया, जिसके बदसूरत बच्चे ने उसकी लालसा को दूर कर दिया। अंत में वह नहीं जानता होगा कि उस समय उसे पत्नी की आवश्यकता कैसे थी। यह एक जीवित बहाना था और वास्तव में मेरे सौतेले पिता इस विचार से लगभग ग्रस्त थे कि जब उन्होंने अपनी पत्नी को दफनाया था, जिस पर आप सभी विफलताओं, सभी आपदाओं को दोष दे सकते हैं। वह उस भयानक विचार पर विश्वास नहीं कर सकता था जो वह लंबे समय से था और हमेशा के लिए कला के लिए मर गया। वह एक भयानक दुःस्वप्न की तरह इस भयानक विश्वास के साथ, और आखिरकार जब वास्तविकता ने उसे हरा दिया, जब उसकी आंखें मिनटों में खुल गईं, तो उसने महसूस किया कि वह डरावनी के साथ पागल होने के लिए तैयार है। वह इतनी आसानी से यह सुनिश्चित नहीं कर सका कि वह इतने लंबे समय तक उसका पूरा जीवन था, और अंतिम मिनट तक उसने सोचा कि मिनट अभी तक नहीं गया था। संदेह के घंटों में वह नशे में लिप्त हो गया, जिसके बदसूरत बच्चे ने उसकी लालसा को दूर कर दिया। अंत में वह नहीं जानता होगा कि उस समय उसे पत्नी की आवश्यकता कैसे थी। यह एक जीवित बहाना था और वास्तव में मेरे सौतेले पिता इस विचार से लगभग ग्रस्त थे कि जब उन्होंने अपनी पत्नी को दफनाया था, वह लंबे समय से था और हमेशा के लिए कला के लिए मर गया। वह नहीं कर सका। वह एक भयानक दुस्वप्न की तरह इस भयानक विश्वास के साथ और आखिरकार जब वास्तविकता ने उसे हरा दिया, जब उसकी आंखें मिनटों में खुल गईं, तो उसने महसूस किया कि वह डरावनी के साथ पागल होने के लिए तैयार है। वह इतनी आसानी से यह सुनिश्चित नहीं कर सका कि वह इतने लंबे समय तक उसका पूरा जीवन था और अंतिम मिनट तक उसने सोचा कि मिनट अभी तक नहीं गया था। संदेह के घंटों में वह नशे में लिप्त हो गया, जिसके बदसूरत बच्चे ने उसकी लालसा को दूर कर दिया। अंत में वह नहीं जानता होगा कि उस समय उसे पत्नी की आवश्यकता कैसे थी। यह एक जीवित बहाना था और वास्तव में मेरे सौतेले पिता इस विचार से लगभग ग्रस्त थे कि जब उन्होंने अपनी पत्नी को दफनाया था, वह लंबे समय से था और हमेशा के लिए कला के लिए मर गया। वह नहीं कर सका। वह एक भयानक दुस्वप्न की तरह इस भयानक विश्वास के साथ और आखिरकार जब वास्तविकता ने उसे हरा दिया, जब उसकी आंखें मिनटों में खुल गईं, तो उसने महसूस किया कि वह डरावनी के साथ पागल होने के लिए तैयार है। वह इतनी आसानी से यह सुनिश्चित नहीं कर सका कि वह इतने लंबे समय तक उसका पूरा जीवन था और अंतिम मिनट तक उसने सोचा कि मिनट अभी तक नहीं गया था। संदेह के घंटों में वे किया वह नशे में लिप्त हो गया, जिसके बदसूरत बच्चे ने उसकी लालसा को दूर कर दिया। अंत में वह नहीं जानता होगा कि उस समय उसे पत्नी की आवश्यकता कैसे थी। यह एक जीवित बहाना था और वास्तव में मेरे सौतेले पिता इस विचार से लगभग ग्रस्त थे कि जब उन्होंने अपनी पत्नी को दफनाया था, जब वास्तविकता ने उसे हरा दिया, जब उसकी आंखें मिनटों में खुल गईं, तो उसने महसूस किया कि वह डरावने से पागल होने के लिए तैयार है। वह इतनी आसानी से यह सुनिश्चित नहीं कर सका कि वह इतने लंबे समय तक उसका पूरा जीवन था और अंतिम मिनट तक उसने सोचा कि मिनट अभी तक नहीं गया था। संदेह के घंटों में वह नशे में लिप्त हो गया, जिसके बदसूरत बच्चे ने उसकी लालसा को दूर कर दिया। अंत में वह नहीं जानता होगा कि उस समय उसे पत्नी की आवश्यकता कैसे थी। यह एक जीवित बहाना था और वास्तव में मेरे सौतेले पिता इस विचार से लगभग ग्रस्त थे कि जब उन्होंने अपनी पत्नी को दफनाया था, जब वास्तविकता ने उसे हरा दिया, जब उसकी आंखें मिनटों में खुल गईं तो उसने महसूस किया कि वह डरावने से पागल होने के लिए तैयार है। वह इतनी आसानी से यह सुनिश्चित नहीं कर सका कि वह इतने लंबे समय तक उसका पूरा जीवन था और अंतिम मिनट तक उसने सोचा कि मिनट अभी तक नहीं गया था। संदेह के घंटों में वह नशे में लिप्त हो गया, जिसके बदसूरत बच्चे ने उसकी लालसा को दूर कर दिया। अंत में वह नहीं जानता होगा कि उस समय उसे पत्नी की आवश्यकता कैसे थी। यह एक जीवित बहाना था और वास्तव में मेरे सौतेले पिता इस विचार से लगभग ग्रस्त थे कि जब उन्होंने अपनी पत्नी को दफनाया था, जो अपने बदसूरत बच्चे के साथ अपनी लालसा को दूर करता है। अंत में वह नहीं जानता होगा कि उस समय उसे पत्नी की आवश्यकता कैसे थी। यह एक जीवित बहाना था और वास्तव में मेरे सौतेले पिता इस विचार से लगभग ग्रस्त थे कि जब उन्होंने अपनी पत्नी को दफनाया था, जो अपने बदसूरत बच्चे के साथ अपनी लालसा को दूर करता है। अंत में वह नहीं जानता होगा कि उस समय उसे पत्नी की आवश्यकता कैसे थी। यह एक जीवित बहाना था और वास्तव में मेरे सौतेले पिता इस विचार से लगभग ग्रस्त थे कि जब उन्होंने अपनी पत्नी को दफनाया था, जिसने उसे मार डाला, सब कुछ अपना कोर्स करेगा। बेचारी माँ उसे समझ नहीं पाई। एक वास्तविक सपने देखने वाले के रूप में वह शत्रुतापूर्ण वास्तविकता में पहला कदम नहीं उठा सकती थी। वह अपने पति के साथ त्वरित स्वभाव वाली पित्त कर्कश हो गई, जिसने उसे यातना देने के लिए कुछ खुशी पाई और लगातार उसे काम करने के लिए निकाल दिया। लेकिन अंधा मेरे सौतेले पिता के गतिहीन विचार, उनके अपव्यय ने उन्हें लगभग अमानवीय और असंवेदनशील बना दिया। वह केवल हंसा और अपनी पत्नी की मृत्यु तक वायलिन न लेने की कसम खाई, जिसे उसने क्रूरता के साथ घोषित किया। माँ, जो अपनी मृत्यु तक जोश से उसे प्यार करती थी, सब कुछ के बावजूद ऐसा जीवन सहन नहीं कर सकती थी। वह हमेशा के लिए दर्दनाक हो गई, हमेशा पीड़ित रही, निरंतर पीड़ा में रही और इस सारे दुख के अलावा परिवार के भोजन की सभी देखभाल अकेले उसके ऊपर गिर गई। उसने खाना बनाना शुरू किया और सबसे पहले आने वालों के लिए एक टेबल खोली, लेकिन उसके पति ने उसके सारे पैसे धीरे धीरे खींच लिए और उसे अक्सर दोपहर के भोजन के बजाय खाली व्यंजन भेजने के लिए मजबूर किया गया, जिनके लिए उसने काम किया था। जब बी ने हमसे मुलाकात की तो वह कपड़े धोने और एक पुरानी पोशाक को फिर से तैयार करने में लगी हुई थी, इसलिए हम सभी किसी न किसी तरह अपने अटारी में बाधित हो गए। हमारे परिवार की गरीबी ने भी, सुनो, बकवास तुम सब कुछ कहते हो।
उसने अपने सौतेले पिता से कहा, हत्या की प्रतिभा कहाँ है? वह आपको खिलाती है, लेकिन आप यहाँ क्या कर रहे हैं? लेकिन कुछ भी नहीं, ने सौतेले पिता को जवाब दिया। लेकिन बी को अभी तक माँ की सारी आपदा का पता नहीं था। पति अक्सर अपने घर में अलग अलग कब्रों और बुआओं की पूरी वादगी लाता था और फिर कुछ भी नहीं था। बी ने लंबे समय तक अपने पूर्व कॉमरेड को आश्वस्त किया। अंत में उसे घोषणा की कि यदि वह सुधार नहीं करना चाहता है तो वह उसकी किसी भी चीज में मदद नहीं करेगा। बिना किसी शालीनता के कहा कि वह उसे पैसे नहीं देगा क्योंकि वह उसे पिएगा, और अंत में उसे वायलिन पर कुछ खेलने के लिए कहा, यह ये देखने के लिए कि उसके लिए क्या किया जा सकता है। जब सौतेला पिता वायलिन के लिए गया तो बी ने धीरे धीरे मेरी माँ को पैसे देने शुरू कर दिए, लेकिन उसने इसे नहीं लिया। पहली बार उसे भिक्षा लेनी पड़ी। तब बी ने उन्हें मुझे दे दिया और गरीब महिला फूट फूट कर रोने लगी। सौतेले पिता ने एक वायलिन लाया, लेकिन पहले वोदका के लिए कहा, यह कहते हुए कि इसके बिना वह खेल नहीं सकता था। वोदका के लिए भेजा गया। उसने शराब पी और डाइवरेट किया। मैं आपको दोस्ती से अपने आप से कुछ खेलूंगा, उन्होंने बी कहा और ड्रेसर के नीचे से एक मोटी धूल भरी नोटबुक निकाली। मैंने यह सब खुद लिखा, उन्होंने नोटबुक की ओर इशारा करते हुए कहा। यहाँ आप देखें, यह भाई आपका बैले डांसर नहीं है। बी चुपचाप कई पृष्ठों से देखा, फिर वह उन नोटों के इर्द गिर्द घूमता रहा जो उसके साथ थे और अपने सौतेले पिता से पूछा कि वह अपने निबंध को छोड़कर जो वह खुद लाया था उसमें से कुछ खेलने के लिए। सौतेले पिता थोड़ा नाराज थे, लेकिन नए संरक्षण को खोने से डरते हुए उन्होंने बी के आदेश को पूरा किया। तब बी ने देखा कि पूर्व कॉमरेड ने वास्तव में बहुत कुछ किया और अपने अलगाव के दौरान इसे हासिल कर लिया। हालांकि उन्होंने दावा किया कि वह बहुत शादी से साधन नहीं लेंगे। मेरी गरीब माँ की खुशी को देखना आवश्यक था। उसने अपने पति को देखा और फिर से उस पर गर्व किया। ईमानदारी से खुशी हुई। अच्छे बी ने अपने सौतेले पिता को संलग्न करने का फैसला किया। उसके पास पहले से ही महान संबंध थे और तुरंत अपने गरीब दोस्त से पूछना और सिफारिश करना शुरू कर दिया, उससे प्रारंभिक शब्द लेना कि वह अच्छा व्यवहार करेगा। इस बीच उसने अपने खर्च पर उसे बेहतर कपड़े पहनाए और उसे कुछ प्रसिद्ध व्यक्तियों तक पहुंचाया जिन पर वह स्थान प्राप्त करना चाहता था, जो उसके लिए निर्भर था। तथ्य यह है कि एफिमोव केवल शब्दों में बोले, लेकिन ऐसा लगता है कि सबसे बड़ी खुशी के साथ उन्होंने अपने पुराने दोस्त की पेशकश को स्वीकार किया। भी उन्होंने कहा कि वह सभी चापलूसी के लिए शर्मिंदा थे और सभी अपमानित पूजा के लिए जिसके साथ उनके सौतेले पिता ने उन्हें खुश करने की कोशिश की, किसी तरह अपना पक्ष खोने से डरते थे। वह समझ गया कि उसे एक अच्छी सड़क पर रखा जा रहा है और शराब पीना भी बंद कर दिया है। अंत में उन्हें थिएटर ऑर्केस्ट्रा में जगह मांगी गई। उन्होंने अच्छी तरह से परीक्षा उत्तीर्ण की, क्योंकि परिश्रम और श्रम के एक महीने में उन्होंने वह सब कुछ बदल दिया जो उन्होंने डेढ़ साल की निष्क्रियता में खो दिया था, उन्होंने अपनी नई जिम्मेदारियों में संलग्न और सही और सटीक रहने का वादा किया, लेकिन हमारे परिवार की स्थिति में सुधार नहीं हुआ है। सौतेले पिता ने मां को वेतन से एक पैसा भी नहीं दिया। वह अपने दम पर रहता था, नए दोस्तों के साथ पीता और खाता था, जिसे उसने तुरंत पूरा चक्र शुरू कर दिया था। वह मुख्य रूप से थिएटर मंत्रियों, कोरिस्ट्स, क्यूरेटर के साथ एक शब्द में थे, ऐसे लोगों के साथ जिनके बीच वह भाग ले सकते थे और वास्तव में प्रतिभाशाली लोगों से बचा। वह खुद के लिए कुछ विशेष सम्मान को प्रेरित करने में कामयाब रहे। तुरंत उन्हें बताया कि वह एक गैर मान्यता प्राप्त व्यक्ति था, कि वह बड़ी प्रतिभा के साथ था, कि उसकी पत्नी ने उसे मार डाला था और आखिरकार उनके बैंड मास्टर को संगीत में कुछ भी समझ में नहीं आया। वह ऑर्केस्ट्रा के सभी कलाकारों पर हंसे, नाटकों की पसंद पर जो मंच पर रखे गए हैं, और अंत में ओपेरा के बहुत लेखकों ने खेला। अंत में उन्होंने संगीत के कुछ नए सिद्धांत की व्याख्या करना शुरू कर दिया। एक शब्द में पूरे ऑर्केस्ट्रा से थक गए, अपने साथियों के साथ झगड़ा किया, एक बैंडमास्टर के साथ, अपने वरिष्ठों के लिए कठोर, सबसे बेचैन, सबसे बेतुका के रूप में एक प्रतिष्ठा प्राप्त की। एक ही समय में सबसे तुच्छ व्यक्ति और उस पर लाया गया जो सभी के लिए असहनीय हो गया कि उसकी पत्नी ने उसे मार डाला और आखिरकार उनके बैंड मास्टर को संगीत में कुछ भी समझ में नहीं आया। वह ऑर्केस्ट्रा के सभी कलाकारों पर हंसे, नाटकों की पसंद पर जो मंच पर रखे गए हैं, और अंत में ओपेरा के बहुत लेखकों ने खेला। अंत में उन्होंने संगीत के कुछ नए सिद्धांत की व्याख्या करना शुरू कर दिया। एक शब्द में पूरे ऑर्केस्ट्रा से थक गए, अपने साथियों के साथ झगड़ा किया, एक बैंडमास्टर के साथ, अपने वरिष्ठों के लिए कठोर, सबसे बेचैन, सबसे बेतुका के रूप में एक प्रतिष्ठा प्राप्त की। एक ही समय में सबसे तुच्छ व्यक्ति और उस पर लाया गया जो सभी के लिए असहनीय हो गया कि उसकी पत्नी ने उसे मार डाला और आखिरकार उनके बैंडमास्टर को संगीत में कुछ भी समझ में नहीं आया। वह ऑर्केस्ट्रा के सभी कलाकारों पर हंसे, नाटकों की पसंद पर जो मंच पर रखे गए हैं, और अंत में ओपेरा के बहुत लेखकों ने खेला। अंत में उन्होंने संगीत के कुछ नए सिद्धांत की व्याख्या करना शुरू कर दिया। एक शब्द में पूरे ऑर्केस्ट्रा से थक गए, अपने साथियों के साथ झगड़ा किया, एक बैंड मास्टर के साथ, अपने वरिष्ठों के लिए कठोर, सबसे बेचैन, सबसे बेतुका के रूप में एक प्रतिष्ठा प्राप्त की। एक ही समय में सबसे तुच्छ व्यक्ति और उस पर लाया गया जो सभी के लिए असहनीय हो गया, अपने वरिष्ठों के प्रति असभ्य, सबसे बेचैन, सबसे बेतुका और एक ही समय में सबसे तुच्छ व्यक्ति के रूप में एक प्रतिष्ठा प्राप्त की और इस बिंदु पर लाया कि वह सभी के लिए असहनीय हो गया। अपने वरिष्ठों के प्रति असभ्य, सबसे बेचैन, सबसे बेतुका और एक ही समय में सबसे तुच्छ व्यक्ति के रूप में एक प्रतिष्ठा प्राप्त की और इस बिंदु पर लाया कि वह सभी के लिए असहनीय हो गया। वास्तव में यह देखना बेहद अजीब था कि इस तरह के एक तुच्छ व्यक्ति, इस तरह के एक बुरे बेकार कलाकार और एक लापरवाह संगीतकार के साथ एक ही समय में इतने बड़े दावों के साथ, इस तरह के तीखेपन के साथ, स्वैगर, इतने इतने तेज स्वर के साथ, यह बी के साथ सौतेले पिता के झगड़े के साथ समाप्त हुआ। सबसे बुरा गपशप का आविष्कार किया, सबसे बुरा बदनामी और इसे स्पष्ट सत्य के लिए लॉन्च किया। कर्तव्यों और शराबी व्यवहार के प्रदर्शन में लापरवाही के लिए छह महीने की अनिश्चित सेवा के बाद वह ऑर्केस्ट्रा से बच गया, लेकिन उसने इतनी जल्दी अपनी जगह नहीं छोड़ी। जल्द ही वह अपने पूर्व लत्ता में देखा गया था, क्योंकि एक सभ्य पोशाक सभी बेची गई थी और फिर से रखी गई थी। वह अपने पूर्व सहयोगियों के पास आना शुरू कर दिया, चाहे वे इस तरह के अतिथि के बारे में खुश थे या खुश नहीं थे। गपशप की, बकवास किया, अपने जीवन पर रोया और सभी को अपनी पत्नी के खलनायक को देखने के लिए बुलाया। बेशक श्रोता थे, ऐसे लोग थे जो खुशी पाते थे। एक निर्वासित कॉमरेड नशे में थे, उसे सभी बकवास बात करने के लिए। इसके अलावा उन्होंने हमेशा तेज और चालाकी से बात की और कास्टिक पित्त और विभिन्न निंदक हरकतों के साथ अपना भाषण दिया, जो प्रसिद्ध प्रकार के श्रोताओं को पसंद करते थे। वह कुछ असाधारण जेस्टर के लिए गलत था, जो कभी-कभी उसे आलस्य से चैट करने के लिए सुखद होता है। वे उसे चिढ़ाना पसंद करते थे, उसके साथ कुछ नए तेहरा चरमराते हुए बात करते थे। यह सुनकर एफिमोव अपने चेहरे में बदल गया, डरपोक। पता चला कि कौन आया और कौन ऐसी नई प्रतिभा, और तुरंत उसकी महिमा से ईर्ष्या करने लगा। ऐसा लगता है कि अब से केवल उनकी वास्तविक व्यवस्थित पागलपन ने अपने गतिहीन विचार को शुरू किया कि वह पहले वायलिन वादन थे, कम से कम सेंट पीटर्सबर्ग में, लेकिन वह भाग्य का पीछा कर रहे थे, विभिन्न साजिशों से नाराज थे, समझ में नहीं आया और था अज्ञात में। उत्तरार्ध ने भी उसकी चापलूसी की, क्योंकि ऐसे पात्र हैं जो खुद को नाराज और उत्पीड़ित मानने के लिए प्यार करते हैं, इसके बारे में शिकायत करते हैं या चुपचाप खुद को सांत्वना देते हैं। उनकी अतीत का आसा उनकी अपरिचित महानता की पूजा करते हैं। वह सभी सेंट पीटर्सबर्ग वायलिन वादकों को जानता था और अपनी शर्तों में उनमें से किसी में भी प्रतिद्वंद्वी नहीं मिला। दुर्भाग्यपूर्ण अपव्यय को जानने वाले पारखी और शौकीनों ने उसे बदले में बोलने के लिए कुछ प्रसिद्ध प्रतिभाशाली वायलिन वादक के बारे में बात करना पसंद किया। वे अपने गुस्से, अपनी कास्टिक टिप्पणियों से प्यार करते थे, अपने काल्पनिक प्रतिद्वंद्वियों के खेल की आलोचना करते हुए व्यापार और स्मार्ट चीजों से प्यार करते थे। अक्सर वे उसे समझ नहीं पाते थे, लेकिन उन्हें यकीन था कि दुनिया में कोई भी इतनी चतुराई से आधुनिक संगीत हस्तियों को इतनी जीवंत कैरिकेचर में चित्रित नहीं कर सकता है। यहाँ तक कि ये बहुत कलाकार जिन्हें वह बहुत ताना मारता था, उनसे थोड़ा डरते थे, क्योंकि वे उनकी कास्टिकिटी जानते थे, उनके हमलों की दिव्यता और उनके फैसले के न्याय को स्वीकार करते थे जब यह निंदा करना आवश्यक था। वह किसी तरह थिएटर के गलियारों में और पर्दे के पीछे देखने के आदी थे। कर्मचारियों ने उसे एक आवश्यक व्यक्ति के रूप में याद नहीं किया और वह किसी तरह का घर फसट बन गया। ऐसा जीवन दो या तीन साल तक चला, लेकिन आखिरकार उन्होंने इस अंतिम भूमिका में भी सभी को बोर कर दिया। औपचारिक निर्वासन के बाद और अपने जीवन के अंतिम दो वर्षों में सौतेले पिता पानी में डूब गए थे और उन्हें कहीं भी नहीं देखा गया था। हालाँकि बी ने उनसे दो बार मुलाकात की, लेकिन इस तरह के दयनीय रूप में कि करुणा एक बार फिर घृणा पर हावी हो गई। उसे बुलाया, लेकिन उसके सौतेले पिता नाराज थे। कुछ भी नहीं सुनने का नाटक किया, अपनी पुरानी मुट्टोपी को अपनी आँखों पर पटक दिया और गुजर गए। अंत में कुछ महान छुट्टी पर बी को सुबह सूचित किया गया कि उनके पूर्व कॉमरेड एफिमोव उन्हें बधाई देने आए थे। बी उसके पास गया। एफिमोव ने आशा व्यक्त की, लगभग अपने पैरों पर बहुत कम झुकना शुरू कर दिया। कुछ ने अपने होठों को हिलाया और हठपूर्वक कमरों में नहीं जाना चाहता था। उनके कृत्य का अर्थ यह था कि वे कहते हैं, हमारे लिए अनछुए लोगों को आपके जैसे बड़प्पन के साथ सीखने के लिए, हमारे लिए छोटे लोगों के लिए छुट्टी पर आपको बधाई देने के लिए एक बल्कि लय की जगह है। हम यहाँ झुकेंगे और निकलेंगे। एक शब्द में सब कुछ ठीक था, बेवकूफ और घृणित घृणित। तब से बी ने उसे बहुत लंबे समय तक नहीं देखा, बिल्कुल तबाही तक, जिसने इस सभी दुखद, दर्दनाक और अद्भुत जीवन की अनुमति दी। उसे भयानक तरीके से हल किया गया था। यह तबाही न केवल मेरे बचपन के पहले छापों के साथ, बल्कि मेरे पूरे जीवन के साथ भी जुड़ी हुई है। ऐसा ही हुआ, लेकिन पहले मुझे यह समझाना होगा कि मेरा बचपन क्या था और यह व्यक्ति मेरे लिए क्या था, जो मेरे पहले छापों में बहुत दर्दनाक रूप से परिलक्षित हुआ था।
और जो मेरी गरीब माँ की मृत्यु का कारण था। आपके रूप में इस तरह के बड़प्पन के साथ जानने के लिए हमारे लिए छोटे लोग छुट्टी पर बधाई देने के लिए एक बहुत बड़ा स्थान है। हम यहाँ झुकेंगे और निकलेंगे। एक शब्द में सब कुछ ठीक था। बेवकूफ और घृणित घृणित। तब से बी ने उसे बहुत लंबे समय तक नहीं देखा, बिल्कुल तबाही तक, जिसने इस सभी दुखद, दर्दनाक और अद्भुत जीवन की अनुमति दी। उसे भयानक तरीके से हल किया गया था। यह तबाही न केवल मेरे बचपन के पहले छापों के साथ, बल्कि मेरे पूरे जीवन के साथ भी जुड़ी हुई है। ऐसा ही हुआ, लेकिन पहले मुझे यह समझाना होगा कि मेरा बचपन क्या था और यह व्यक्ति मेरे लिए क्या था, जो मेरे पहले छापों में बहुत दर्दनाक रूप से परिलक्षित हुआ था और जो मेरी गरीब माँ की मृत्यु का कारण था। आपके रूप में इस तरह के बड़प्पन के साथ जानने के लिए हमारे लिए छोटे लोग छुट्टी पर बधाई देने के लिए एक बहुत बड़ा स्थान है। हम यहाँ झुकेंगे और निकलेंगे। एक शब्द में सब कुछ ठीक था, बेवकूफ और घृणित घृणित। तब से बी ने उसे बहुत लंबे समय तक नहीं देखा, बिल्कुल तबाही तक, जिसने इस सभी दुखद, दर्दनाक और अद्भुत जीवन की अनुमति दी। उसे भयानक तरीके से हल किया गया था। यह तबाही न केवल मेरे बचपन के पहले छापों के साथ, बल्कि मेरे पूरे जीवन के साथ भी जुड़ी हुई है। ऐसा ही हुआ, लेकिन पहले मुझे यह समझाना होगा कि मेरा बचपन क्या था और यह व्यक्ति मेरे लिए क्या था, जो मेरे पहले छापों में बहुत दर्दनाक रूप से परिलक्षित हुआ था और जो मेरी गरीब माँ की मृत्यु का कारण था। झुकना और यहाँ छोड़ना। एक शब्द में सब कुछ ठीक था, बेवकूफ और घृणित घृणित। तब से बी ने उसे बहुत लंबे समय तक नहीं देखा, बिल्कुल तबाही तक, जिसने इस सभी दुखद, दर्दनाक और अद्भुत जीवन की अनुमति दी। उसे भयानक तरीके से हल किया गया था। यह तबाही न केवल मेरे बचपन के पहले छापों के साथ, बल्कि मेरे पूरे जीवन के साथ भी जुड़ी हुई है। ऐसा ही हुआ, लेकिन पहले मुझे यह समझाना होगा कि मेरा बचपन क्या था और यह व्यक्ति मेरे लिए क्या था, जो मेरे पहले छापों में बहुत दर्दनाक रूप से परिलक्षित हुआ था और जो मेरी गरीब माँ की मृत्यु का कारण था। झुकना और यहाँ छोड़ना। एक शब्द में सब कुछ ठीक था, बेवकूफ और घृणित घृणित। तब से बी ने उसे बहुत लंबे समय तक नहीं देखा, बिल्कुल तबाही तक, जिसने इस सभी दुखद, दर्दनाक और अद्भुत जीवन की अनुमति दी। उसे भयानक तरीके से हल किया गया था। यह तबाही न केवल मेरे बचपन के पहले छापों के साथ, बल्कि मेरे पूरे जीवन के साथ भी जुड़ी हुई है। ऐसा ही हुआ, लेकिन पहले मुझे यह समझाना होगा कि मेरा बचपन क्या था और यह व्यक्ति मेरे लिए क्या था, जो मेरे पहले छापों में बहुत दर्दनाक रूप से परिलक्षित हुआ था और जो मेरी गरीब माँ की मृत्यु का कारण था। यह तबाही न केवल मेरे बचपन के पहले छापों के साथ बल्कि मेरे पूरे जीवन के साथ भी जुड़ी हुई है। ऐसा ही हुआ, लेकिन पहले मुझे यह समझाना होगा कि मेरा बचपन क्या था और यह व्यक्ति मेरे लिए क्या था, जो मेरे पहले छापों में बहुत दर्दनाक रूप से परिलक्षित हुआ था और जो मेरी गरीब माँ की मृत्यु का कारण था। यह तबाही न केवल मेरे बचपन के पहले छापों के साथ बल्कि मेरे पूरे जीवन के साथ भी जुड़ी हुई है। ऐसा ही हुआ, लेकिन पहले मुझे यह समझाना होगा कि मेरा बचपन क्या था और यह व्यक्ति मेरे लिए क्या था, जो मेरे पहले छापों में बहुत दर्दनाक रूप से परिलक्षित हुआ था और जो मेरी गरीब माँ की मृत्यु का कारण था। मैंने खुद को बहुत देर से याद करना शुरू किया, केवल नौवें वर्ष से। मुझे नहीं पता कि इस उम्र से पहले मेरे साथ जो कुछ भी था उसने मुझे कोई स्पष्ट धारणा नहीं दी कि मैं अब याद कर सकता हूँ, लेकिन साढ़े नौ बजे के बाद से मुझे सब कुछ स्पष्ट रूप से याद है, दिन प्रतिदिन, लगातार, जैसे कि बाद में जो कुछ भी हुआ वह कल से अधिक नहीं हुआ। सच है, मैं एक सपने में कुछ पहले याद कर सकता हूँ, हमेशा एक अंधेरे कोने में एक जाम दीपक, एक प्राचीन छवि में। फिर जैसे ही एक घोड़े ने मुझे एक बार सड़क पर मारा, क्यों, जैसा कि मुझे उसके बाद बताया गया था, मैं तीन महीने तक बीमार रहा। इस बीमारी के दौरान भी रात में मैं अपनी माँ के पास जागता था, जिसके साथ मैं एक साथ रहता था, क्योंकि मैं अचानक अपने दर्दनाक सपनों से डरता था। रात की चुप्पी और चूहे कोने में पार हो गए और पूरी रात डर के मारे कांपते रहे, कंबल के नीचे मंडराते रहे, लेकिन माँ को जगाने की हिम्मत नहीं हुई, जिससे मैं यह निष्कर्ष निकालता हूँ कि मैं किसी भी डर से ज्यादा उससे डरता था। लेकिन उस समय से जब मैंने अचानक खुद को महसूस करना शुरू किया, मैंने जल्दी से अप्रत्याशित रूप से विकसित किया और कई पूरी तरह से गैर बचकाना छापें किसी भी तरह मेरे लिए बहुत सुलभ हो गईं। मेरे सामने सब कुछ साफ हो गया। जल्द ही सब कुछ बेहद स्पष्ट हो गया। जिस समय से मैं खुद को अच्छी तरह से याद करना शुरू करता हूँ, उसने मुझमें एक तेज और दुखद छाप छोड़ी। यह छाप हर दिन बाद में दोहराई गई और हर दिन बढ़ी। इसने मेरे माता-पिता के जीवन के पूरे समय के लिए एक अजीब अजीब स्वाद फेंक दिया और उसी समय और मेरा सारा बचपन जल्द ही सब कुछ स्पष्ट हो गया। जिस समय से मैं खुद को अच्छी तरह से याद करना शुरू करता हूँ, उसने मुझमें एक तेज और दुखद छाप छोड़ी। यह छाप हर दिन बाद में दोहराई गई और हर दिन बढ़ी। इसने मेरे माता-पिता के जीवन के पूरे समय के लिए एक अजीब अजीब स्वाद फेंक दिया और उसी समय और मेरा सारा बचपन जल्द ही सब कुछ स्पष्ट हो गया। जिस समय से मैं खुद को अच्छी तरह से याद करना शुरू करता हूँ, उसने मुझमें एक तेज और दुखद छाप छोड़ी। यह छाप हर दिन बाद में दोहराई गई और हर दिन बढ़ी। इसने मेरे माता पिता के जीवन के पूरे समय के लिए एक अजीब अजीब स्वाद फेंक दिया और उसी समय और मेरा सारा बचपन। अब यह मुझे लगता है कि मैं अचानक जाग गया, जैसे कि एक गहरी नींद से, हालाँकि तब निश्चित रूप से यह मेरे लिए इतना अद्भुत नहीं था। मैंने खुद को एक बड़े कमरे में कम छत, भरा हुआ और अशुद्ध पाया। दीवारों को गंदे ग्रे पेंट से चित्रित किया गया था। कोने में एक विशाल रूसी स्टोव था। खिड़कियाँ बाहर चली गईं या कहने के लिए बेहतर है, विपरीत घर की छत पर और छोटे चौड़े थे, जैसे कि भट्ठा। खिड़की की दीवारें फर्श पर इतनी ऊँची थीं कि मुझे याद है कि मुझे कुर्सी, बेंच और फिर किसी तरह खिड़की पर जाने की जरूरत थी, जिस पर मुझे बैठना पसंद था जब कोई घर नहीं था। आधा शहर हमारे अपार्टमेंट से दिखाई दे रहा था। हम छह मंजिला विशाल घर में छत के नीचे रहते थे। हमारे सभी फर्नीचर में कुछ सरेस से जोड़ा हुआ सोफा, सभी धूल और मूत्र में एक साधारण सफेद मेज, दो कुर्सियाँ, एक माँ का बिस्तर, कोने में कुछ के साथ एक अलमारी, दराज की एक छाती जो हमेशा एक तरफ बहती रही और कागज की स्क्रीन फटी। मुझे याद है कि गोधूली थे, सब कुछ गड़बड़ और बिखरा हुआ था। ब्रश, कुछ लत्ता, हमारे लकड़ी के व्यंजन, एक टूटी हुई बोतल और मुझे नहीं पता कुछ और। मुझे याद है कि माँ किसी कारण से बेहद उत्साहित और रोई थी। सौतेला पिता अपने हमेशा फटे फ्रॉक कोट में कोने में बैठ गया। उसने उसे एक मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया जिसने उसे और भी नाराज कर दिया और फिर ब्रश और व्यंजनों के फर्श पर उड़ गया। मैं रोया, चिल्लाया और उन दोनों के पास गया। मैं भयानक डर में था और अपने पिता को अपने साथ अस्पष्ट करने के लिए कसकर गले लगाया। भगवान जानता है कि मुझे ऐसा क्यों लग रहा था कि माँ व्यर्थ में उससे नाराज थी, कि वह दोष नहीं दे रही थी। मैं उसके लिए माफी मांगना चाहता था, उसके लिए कोई भी सजा भुगतना चाहता था। मैं अपनी माँ से बहुत डरता था और यह मान लेता था कि वे अभी भी उससे डरते हैं। माँ पहले चकित थी, फिर मेरा हाथ पकड़ लिया और मुझे स्क्रीन से खींच लिया। मैंने बिस्तर पर अपने हाथ को चोट पहुंचाई, लेकिन डर दर्द से ज्यादा मजबूत था और मुझे भी दर्द नहीं हुआ। मुझे यह भी याद है कि माँ ने अपने पिता से कुछ कड़वा और उत्साह से कहना शुरू किया। मेरी ओर इशारा करते हुए मैं उसे इस कहानी में पिता कहना जारी रखूँगी, क्योंकि बहुत कुछ पता चलने के बाद कि वह मेरी अपनी नहीं थी। यह पूरा दृश्य दो घंटे तक चला और मैंने उम्मीद के साथ कांपते हुए अपने सभी के साथ यह अनुमान लगाने की कोशिश की कि यह सब कैसे समाप्त होगा। अंत में झगड़ा शांत हो गया और माँ कहीं चली गई। फिर पुजारी मुझे बुलाया, मुझे चूमा, मेरे सिर स्ट्रोक, नीचे नेल्ट और मैं कसकर उसकी छाती से चिपके। मीठा, यह शायद पहला माता पिता का स्नेह था। शायद इसीलिए मैंने उस समय से सब कुछ स्पष्ट रूप से याद करना शुरू कर दिया। मैंने यह भी देखा कि मैं उसके लिए खड़े होने के लिए अपने पिता की दया का पात्र था और यहाँ ऐसा लगता है पहली बार इस विचार ने मुझे मारा। वह बहुत पीड़ित है और अपनी माँ से दुख खाता है। तब से यह विचार हमेशा के लिए मेरे साथ बना रहा है और मुझे हर दिन अधिक से अधिक नाराज किया है। अब से मेरे पिता के लिए कुछ असीमित प्यार मुझमें शुरू हुआ, लेकिन अद्भुत प्यार, जैसे कि बिल्कुल भी बचकाना नहीं। मैं कहूंगा कि यह कुछ दयालु था। मात्र एक भावना, अगर मेरे प्यार की ऐसी परिभाषा एक बच्चे के लिए थोड़ी मजेदार नहीं थी। वह मुझे हमेशा इतना दुखी लग रहा था, उत्पीड़न के लिए बहुत उत्सुक था, इसलिए कुचल दिया गया। इतना दुख कि यह मेरे लिए एक भयानक, अप्राकृतिक बात थी कि उसे स्मृति के बिना प्यार न करें, उसे सांत्वना न दें, उसे दुलार करने के लिए नहीं, करने की कोशिश करने के लिए नहीं। यह मेरी पूरी ताकत के साथ है। लेकिन मुझे अभी भी समझ में नहीं आया कि यह मेरे दिमाग को क्यों पार कर सकता है कि मेरे पिता दुनिया में इतने पीड़ित, इतने दुखी व्यक्ति हैं। किसने मुझे इससे प्रेरित किया? मैं, एक बच्चा, अपनी व्यक्तिगत विफलताओं के बारे में कुछ भी कैसे समझ सकता था? और मैंने उन्हें समझा, हालांकि मैंने उनकी व्याख्या की, अपनी कल्पना में सब कुछ अपने तरीके से फिर से करना। लेकिन फिर भी मैं सोच भी नहीं सकता कि मुझ में ऐसी छाप कैसे बनी। शायद माँ मुझ पर बहुत सख्त थी और मैं अपने पिता से एक प्राणी के रूप में जुड़ गया जो मेरी राय में मेरे साथ उसी समय पीड़ित है। मैंने पहले से ही शिशु नींद से अपना पहला जागरण बताया। जीवन में मेरा पहला आंदोलन। मेरा दिल पहले क्षण से आहत था और समझ से बाहर थके हुए गति के साथ मेरा विकास शुरू हुआ। मैं अब एक बाहरी छाप के साथ संतुष्ट नहीं हो सकता। मैं सोचने लगा, कारण, निरीक्षण। लेकिन यह अवलोकन इतनी अस्वाभाविक रूप से जल्दी हुआ कि मेरी कल्पना मदद नहीं कर सकती थी, लेकिन अपने तरीके से सब कुछ फिर से कर सकती थी। और मैंने अचानक खुद को किसी विशेष दुनिया में पाया। मेरे आसपास की हर चीज उस परियों की कहानी की तरह बनने लगी जो मेरे पिता ने मुझे अक्सर बताई थी और जिसे मैं मदद नहीं कर सकता था, लेकिन उस समय शुद्ध सत्य के लिए स्वीकार कर सकता था। अजीब अवधारणाओं का जन्म हुआ। मैंने बहुत अच्छी तरह से सीखा, लेकिन मुझे नहीं पता कि यह कैसे हुआ कि मैं एक अजीब परिवार में रहता हूँ और मेरे माता पिता किसी तरह उन लोगों की तरह नहीं दिखते हैं जिन्हें मैं इस समय मिलने के लिए हुआ था। क्यों?
मैंने सोचा, मैं अपने माता पिता के विपरीत अन्य लोगों को क्यों देखता हूँ? मैंने अन्य चेहरों पर हंसी क्यों देखी और मुझे तुरंत क्यों विस्मित कर दिया कि वे हमारे कोने में कभी नहीं हंसते, कभी आनंदित नहीं होते? क्या शक्ति, किस कारण से मुझे एक नौ साल का बच्चा चारों ओर देखो और उन लोगों के हर शब्द को सुनो जिन्हें मैं या तो हमारी सीढ़ियों पर या सड़क पर मिलने के लिए हुआ था। जब मैं आपको बताता हूँ, मेरे लत्ता को एक के साथ कवर करना पुरानी माँ का कसावा, कुछ पैसे की चीनी, चाय या रोटी खरीदने के लिए तांबे के पैसे के साथ एक बेंच पर गई थी, मैं समझ गया। और मुझे याद नहीं है कि हमारे कोने में कैसे कुछ शाश्वत असहनीय दुख। मैंने अपने दिमाग की रैकिंग की, यह अनुमान लगाने की कोशिश की कि ऐसा क्यों है, और मुझे नहीं पता कि किसने मुझे अपने तरीके से यह सब हल करने में मदद की। मैंने अपनी माँ पर आरोप लगाया, उसे अपने पिता के खलनायक के रूप में मान्यता दी और फिर से मैं कहता हूँ, मैं डॉन टी समझ मेरी कल्पना में इस तरह की राक्षसी अवधारणा की रचना कैसे की जा सकती है। और जहां तक मुझे अपने पिता से जुड़ी हुई है, मेरी गरीब माँ से बहुत नफरत है। अब तक इस सब की स्मृति ने मुझे गहराई से और कड़वा बना दिया। लेकिन यहाँ एक और मामला है जिसने पहले से अधिक मेरे पिता के साथ मेरे अजीब संबंध में योगदान दिया। एक बार शाम के दसवें घंटे में मेरी माँ ने मुझे खमीर के लिए एक दुकान पर भेजा और मेरे पिता घर पर नहीं थे। लौटते हुए मैं सड़क पर गिर गया और पूरे कप को गिरा दिया। मेरा पहला विचार था कि मेरी माँ कितनी नाराज होगी। इस बीच मुझे अपने बाएं हाथ में भयानक दर्द महसूस हुआ और वह उठ नहीं सका। राहगीर मेरे चारों ओर रुक गए। कुछ बूढ़ी औरत ने मुझे उठाना शुरू कर दिया और कुछ लड़के जो अतीत में भागे थे, उन्होंने मुझे सिर की चाबी से मारा। अंत में उन्होंने मुझे अपने पैरों पर खड़ा कर दिया। मैंने एक टूटे हुए कप की खोपड़ी को उठाया और लड़खड़ा गया, मुश्किल से अपने पैरों को हिलाया। अचानक मैंने एक पुजारी को देखा। वह एक अमीर घर के सामने भीड़ में खड़ा था जो हमारे खिलाफ था। यह घर कुछ महान लोगों का था और पूरी तरह से जलाया गया था। पोर्च में कई गाड़ियां एक साथ आईं और संगीत की आवाजें खिड़कियों से सड़क तक उड़ गईं। मैंने अपने पिता को फ्रॉक कोट के फर्श से पकड़ लिया, उसे एक टूटा हुआ कप दिखाया और रोते हुए कहने लगा कि मैं अपनी माँ के पास जाने से डरता हूँ। मुझे किसी तरह यकीन था कि वह मेरे लिए हस्तक्षेप करेगा, लेकिन मुझे यकीन क्यों था कि किसने मुझे बताया, कि किसने मुझे सिखाया कि वह मुझे माँ से ज्यादा प्यार करता है। मैंने बिना किसी डर के उससे संपर्क क्यों किया? उसने मेरा हाथ थाम लिया, मुझे सांत्वना देने लगा, फिर कहा कि वह मुझे कुछ दिखाना चाहता है और मुझे अपनी बाहों में उठा लिया है। मैं कुछ भी नहीं देख सकता था क्योंकि उसने मेरे कटे हुए हाथ को पकड़ लिया था और इससे मुझे बहुत दुख हुआ, लेकिन मैं चिल्लाया नहीं, उसे परेशान करने से डरता हूँ। उसने सब कुछ पूछा, क्या मुझे कुछ दिखाई दे रहा है? मैंने उसकी खातिर जवाब देने की पूरी कोशिश की और जवाब दिया कि मैंने लाल पर्दे देखे हैं। जब वह मुझे घर के करीब सड़क के दूसरी तरफ ले जाना चाहता था तो मुझे नहीं पता कि अचानक मैंने रोना शुरू कर दिया, उसे गले लगाया और अपनी माँ से पूछा। मुझे याद है कि मेरे पिता का स्नेह तब कठिन था और मैं इस तथ्य को सहन नहीं कर सका कि उनमें से एक जिसे मैं प्यार करना चाहता था मुझे प्यार करता है और प्यार करता है और मैंने दूसरे के पास जाने की हिम्मत नहीं की। लेकिन माँ लगभग बिल्कुल भी नाराज नहीं थी और मुझे सोने के लिए भेज दिया। मुझे याद है कि मेरे हाथ में दर्द अधिक से अधिक तेज, मुझ पर बुखार पकड़ा। हालांकि मैं किसी तरह विशेष रूप से खुश था कि सब कुछ इतनी अच्छी तरह से समाप्त हो गया और इस रात मैंने लाल पर्दे के साथ एक पड़ोसी घर का सपना देखा। मुझे पता नहीं क्यों अचानक मुझे रोना शुरू हो गया। उसे गले लगाया और उसे अपनी माँ से पूछा। मुझे याद है कि मेरे पिता का स्नेह तब कठिन था और मैं इस तथ्य को सहन नहीं कर सका कि उनमें से एक जिसे मैं प्यार करना चाहता था मुझे प्यार करता है और प्यार करता है और मैंने दूसरे के पास जाने की हिम्मत नहीं की। लेकिन माँ लगभग बिल्कुल भी नाराज नहीं थी और मुझे सोने के लिए भेज दिया। मुझे याद है कि मेरे हाथ में दर्द अधिक से अधिक तेज, मुझ पर बुखार पकड़ा। हालांकि मैं किसी तरह विशेष रूप से खुश था कि सब कुछ इतनी अच्छी तरह से समाप्त हो गया और इस रात मैंने लाल पर्दे के साथ एक पड़ोसी घर का सपना देखा। मुझे पता नहीं क्यों अचानक मुझे रोना शुरू हो गया। उसे गले लगाया और उसे अपनी माँ से पूछा। मुझे याद है कि मेरे पिता का स्नेह तब कठिन था और मैं इस तथ्य को सहन नहीं कर सका कि उनमें से एक जिसे मैं प्यार करना चाहता था मुझे प्यार करता है और प्यार करता है और मैंने दूसरे के पास जाने की हिम्मत नहीं की। लेकिन माँ लगभग बिल्कुल भी नाराज नहीं थी और मुझे सोने के लिए भेज दिया। मुझे याद है कि मेरे हाथ में दर्द अधिक से अधिक तेज, मुझ पर बुखार पकड़ा। हालांकि मैं किसी तरह विशेष रूप से खुश था कि सब कुछ इतनी अच्छी तरह से समाप्त हो गया और इस रात मैंने लाल पर्दे के साथ एक पड़ोसी घर का सपना देखा। लेकिन माँ लगभग बिल्कुल भी नाराज नहीं थी और मुझे सोने के लिए भेज दिया। मुझे याद है कि मेरे हाथ में दर्द अधिक से अधिक तेज, मुझ पर बुखार पकड़ा। हालांकि मैं किसी तरह विशेष रूप से खुश था कि सब कुछ इतनी अच्छी तरह से समाप्त हो गया और इस रात मैंने लाल पर्दे के साथ एक पड़ोसी घर का सपना देखा। लेकिन माँ लगभग बिल्कुल भी नाराज नहीं थी और मुझे सोने के लिए भेज दिया। मुझे याद है कि मेरे हाथ में दर्द अधिक से अधिक तेज, मुझ पर बुखार पकड़ा। हालांकि मैं किसी तरह विशेष रूप से खुश था कि सब कुछ इतनी अच्छी तरह से समाप्त हो गया और इस रात मैंने लाल पर्दे के साथ एक पड़ोसी घर का सपना देखा। और जब मैं अगले दिन उठा तो मुझे लगता है कि पहले मेरी पहली चिंता लाल पर्दे वाला घर था। मेरी माँ ने यार्ड छोड़ दिया। मैं खिड़की पर चढ़ गया और उसे देखने लगा। यह घर लंबे समय से मेरे बचपन की जिज्ञासा से प्रभावित है। मैं विशेष रूप से शाम को उसे देखना पसंद करता था, जब रोशनी सड़क पर जलती थी और जब वे किसी तरह के खूनी विशेष चमक लाल के साथ चमकने लगते थे तो चमकीले रोशनी वाले घर के पूरे चश्मे के पीछे बैंगनी पर्दे के रूप में सुंदर गर्वित घोड़ों पर अमीर दल लगभग हमेशा पोर्च तक जाते थे और सब कुछ मेरी जिज्ञासा को शांत करता था। प्रवेश द्वार पर चीखना और हलचल और बहुरंगीन लालटेन और उन महिलाओं को छुट्टी दे दी जो उनके पास आईं। मेरे बच्चों की कल्पना में यह सब कुछ शाही, शानदार और शानदार जादू का रूप ले लिया। अब एक अमीर घर में मेरे पिता से मिलने के बाद घर मेरे लिए दोगुना अद्भुत और उत्सुक हो गया है। अब मेरी चकित कल्पना में कुछ अद्भुत अवधारणाओं और मान्यताओं का जन्म होना शुरू हुआ और मुझे आश्चर्य नहीं है कि पिता और माँ जैसे अजीब लोगों के बीच मैं खुद इतना अजीब शानदार बच्चा बन गया। मैं किसी तरह विशेष रूप से उनके पात्रों के विपरीत था। मैं मारा गया था, उदाहरण के लिए, इस तथ्य से कि मेरी माँ ने हमेशा हमारे गरीब घर के बारे में परवाह की और ताली बजाई। उसने हमेशा अपने पिता को फटकार लगाई कि वह कार्यकर्ता के समान है और मैंने अनजाने में खुद से सवाल पूछा, पिता की मदद क्यों नहीं करता है उसे बिल्कुल? वह हमारे घर में एक अजनबी क्यों लगता है? कुछ माँ शब्दों ने मुझे इस बारे में एक अवधारणा दी और मुझे यह जानकर आश्चर्य हुआ कि पिता एक कलाकार हैं। मैंने इस शब्द को अपनी स्मृति में रखा है कि पिता प्रतिभा वाले व्यक्ति हैं। मेरी कल्पना में अवधारणा ने तुरंत विकसित किया कि कलाकार कुछ विशेष व्यक्ति हैं, अन्य लोगों के विपरीत। हो सकता है कि मेरे पिता के व्यवहार ने मुझे सोचने पर मजबूर कर दिया हो। शायद मैंने कुछ ऐसा सुना जो अब मेरी स्मृति से बाहर आया है, लेकिन किसी तरह मेरे लिए अजीब तरह से समझा गया कि मेरे पिता के शब्दों का अर्थ है जब उन्होंने उन्हें एक बार कुछ विशेष भावना के साथ कहा था। ये शब्द थे कि वह समय आएगा जब वह गरीबी में नहीं होगा, जब वह खुद एक मास्टर और एक अमीर आदमी होगा, और आखिरकार वह फिर से उठेगा जब उसकी माँ मर जाएगी। मुझे याद है कि पहले मैं इन शब्दों से चरम पर डर गया था। मैं कमरे में नहीं रह सकता था। हमारी ठंडी छतरी में भाग गया और वहां खिड़की के खिलाफ झुक गया और अपने हाथों से अपना चेहरा ढंक लिया। लेकिन फिर जब मैंने हर मिनट इसके बारे में सोचा, जब मुझे अपने पिता की इस भयानक इच्छा की आदत हो गई, कल्पना अचानक मेरी सहायता के लिए आई। हाँ, और मैं खुद लंबे समय तक अज्ञात से पीड़ित नहीं हो सका और निश्चित रूप से कुछ धारणा पर ध्यान देना चाहिए, और इसलिए मुझे नहीं पता कि यह सब पहली बार में कैसे शुरू हुआ, लेकिन अंत में मैं इस तथ्य पर रुक गया कि जब मेरी माँ की मृत्यु हो जाती है तो पिता इस उबाऊ अपार्टमेंट को छोड़ देंगे और मेरे साथ कहीं चले जाएंगे। पर कहा, बहुत हाल तक मैं स्पष्ट रूप से कल्पना नहीं कर सकता था। मुझे केवल यह याद है कि मैं उस जगह को सजा सकता हूँ जहां हम उसके साथ जाएंगे, और मैंने निश्चित रूप से फैसला किया कि हम एक साथ जाएंगे।
वह सब कुछ जो मेरी कल्पना में शानदार, शानदार और शानदार बनाया जा सकता है, सब कुछ डाल दिया गया था इन सपनों में कार्रवाई। मुझे ऐसा लग रहा था कि हम तुरंत अमीर हो जाएंगे। मैं पार्सल पर बेंच पर नहीं जाऊंगा, जो मेरे लिए बहुत मुश्किल था, क्योंकि जब मैं घर से बाहर निकला तो मैं हमेशा पड़ोसी के घर के बच्चों से नाराज था और मुझे इस बात का बहुत डर था, विशेष रूप से जब मैंने दूध या मक्खन लिया तो यह जानते हुए कि अगर मैं बहाता हूं तो मुझे सख्ती से सटीक किया जाएगा। तब मैंने फैसला किया, यह सपना देखते हुए कि पुजारी तुरंत खुद को एक अच्छी पोशाक सिल देगा, कि हम एक चमकदार घर में बस जाएंगे और अब लाल पर्दे वाला यह समृद्ध घर और एक पुजारी के साथ उसके पास एक बैठक जो मुझे दिखाना चाहता था, इसमें मेरी कल्पना के लिए कुछ बचाव के लिए आया था। और तुरंत यह मेरे अनुमान में बदल गया कि हम इस घर में चले जाएंगे और इसमें कुछ शाश्वत अवकाश और शाश्वत आनंद में रहेंगे। अब से शाम को मैंने अपने लिए इस जादुई घर में खिड़की से बड़ी उत्सुकता के साथ देखा, कांग्रेस को याद किया, मेहमानों को ऐसे सुरुचिपूर्ण लोगों की याद दिलाई जो मैंने पहले कभी नहीं देखे थे। मीठे संगीत की ये आवाजें खिड़कियों से बाहर उड़ती हुई मुझे लग रही थीं। मैंने खिड़कियों के पर्दे पर टिमटिमाते हुए लोगों की छाया में झांका और सब कुछ अनुमान लगाने की कोशिश की, वहां क्या किया जा रहा है। और सब कुछ मुझे लग रहा था कि स्वर्ग और हमेशा छुट्टी है। मैं अपने गरीब घर से नफरत करता था जिस लत्ता में मैं चलता था, और जब मेरी माँ एक बार मुझ पर चिल्लाती थी और मुझे उस खिड़की से उतरने का आदेश देती थी जो मैं हमेशा की तरह चढ़ता था, तो मुझे तुरंत दिमाग में आया कि वह मुझे नहीं देखना चाहती थी यह घर, ताकि मैं इसके बारे में नहीं सोचूं कि उसके लिए हमारी खुशी करना अप्रिय है, कि वह इस बार भी उसे रोकना चाहती है। पूरी शाम मैंने ध्यान से और संदिग्ध रूप से अपनी माँ को देखा कि वह हमारी खुशी से अप्रिय है, कि वह उसे इस बार भी रोकना चाहती है। पूरी शाम मैंने ध्यान से और संदिग्ध रूप से अपनी माँ को देखा कि वह हमारी खुशी से अप्रिय है, कि वह उसे इस बार भी रोकना चाहती है। पूरी शाम मैंने ध्यान से और संदिग्ध रूप से अपनी माँ को देखा और एक माँ के रूप में इस तरह के पीड़ित प्राणी के लिए इतनी कड़वाहट मेरे लिए कैसे पैदा हो सकती है। केवल अब मैं उसके पीड़ित जीवन को समझता हूँ और दिल के दर्द के बिना मैं इस शहीद को याद नहीं कर सकता। फिर भी मेरे अद्भुत बचपन के अंधेरे युग में, मेरे पहले जीवन के ऐसे अप्राकृतिक विकास के युग में, मेरा दिल अक्सर दर्द और दया में संकुचित हो जाता था और चिंता शर्मिंदगी और संदेह मेरी आत्मा में गिर गया। फिर भी अंतरात्मा ने मुझ पर विद्रोह किया और अक्सर पीड़ा और पीड़ा के साथ मैंने अपनी माँ के साथ अपना अन्याय महसूस किया। लेकिन हम किसी तरह एक दूसरे के लिए अलग थलग महसूस करते थे और मुझे याद नहीं है कि मैं कम से कम एक बार उससे जुड़ा था। अब अक्सर सबसे तुच्छ यादें मेरी आत्मा को अल्सर और झटका देंगी। एक बार मुझे याद है, निश्चित रूप से, अब मैं क्या बताऊंगा, तुच्छ, क्षुद्र, असभ्य, लेकिन यह ठीक ऐसी यादें थीं जो किसी तरह मुझे विशेष रूप से पीड़ा देती थीं और मेरी याद में सबसे अधिक दर्द होता था। एक बार एक शाम जब मेरे पिता घर पर नहीं थे, मेरी माँ ने मुझे चाय खरीदने के लिए एक बेंच पर भेजना शुरू किया और उसके लिए चीनी, लेकिन वह सब कुछ सोच रही थी और अभी भी तय नहीं कर सकी और जोर से उसने तांबे के पैसे पर विचार किया, एक दयनीय राशि जो वह कर सकती थी। उसने सोचा, मुझे लगता है आधे घंटे से और गणना समाप्त नहीं कर सका। इसके अलावा अन्य समय में शायद दू अने वह किसी तरह की बकवास में गिर गई। जैसा कि मुझे अब याद है, वह कुछ कहती रही, इसे शांत मापा, जैसे कि अनजाने में शब्दों को छोड़ना। उसके होंठ उसके होंठ और गाल हल्के थे, उसके हाथ हमेशा कांपते थे और जब वह निजी तौर पर तर्क देती थी तो वह हमेशा अपना सिर हिलाता था। लेकिन वह सब कुछ सोच रही थी और अभी भी तय नहीं कर सकी और जोर से उसने तांबे के पैसे पर विचार किया, एक दयनीय राशि जो वह कर सकती थी। उसने सोचा, मुझे लगता है आधे घंटे से और गणना समाप्त नहीं कर सका। इसके अलावा अन्य समय में शायद दूसरी का वह किसी तरह की बकवास में गिर गई। जैसा कि मुझे अब याद है, वह कुछ कहती रही, इसे शांत मापा, जैसे कि अनजाने में शब्दों को छोड़ना। उसके होंठ और गाल हल्के थे, उसके हाथ हमेशा कांपते थे और जब वह निजी तौर पर तर्क देती थी तो वह हमेशा अपना सिर हिलाता था। लेकिन वह सब कुछ सोच रही थी और अभी भी तय नहीं कर सकी और जोर से उसने तांबे के पैसे पर विचार किया, एक दयनीय राशि जो वह कर सकती थी। उसने सोचा, मुझे लगता है आधे घंटे से और गणना समाप्त नहीं कर सका। इसके अलावा अन्य समय में शायद डूबी वह किसी तरह की बकवास में गिर गई। जैसा कि मुझे अब याद है, वह कुछ कहती रही, इसे शांत मापा, जैसे कि अनजाने में शब्दों को छोड़ना। उसके होंठ और गाल हल्के थे, उसके हाथ हमेशा कांपते थे और जब वह निजी तौर पर तर्क देती थी तो वह हमेशा अपना सिर हिलाता था। जब निजी में तर्क दिया, जब निजी में तर्क दिया, नहीं, यह आवश्यक नहीं है, उसने कहा, मुझे देखते हुए मैं बिस्तर पर जाना बेहतर समझता हूँ। तथा क्या आप सोना चाहते हैं नेतोचका? मैं चुप था। फिर उसने मेरा सिर उठाया और मुझे इतनी चुपचाप देखा, इतनी प्यार से, उसका चेहरा साफ हो गया और इतनी ममता से मुस्कुराया कि पूरा दिल मुझमें डूब गया और दृढ़ता से दब गया। इसके अलावा उसने मुझे एक टिप कहा, जिसका मतलब था कि उस समय वह विशेष रूप से मुझसे प्यार करती थी। उसने खुद इस नाम का आविष्कार किया, प्यार से मेरा नाम अन्ना, एक नीरस नेटोचका में याद किया। और जब उसने मुझे फोन किया तो इसका मतलब था कि वह मुझे दुलार करना चाहती थी। मुझे छुआ गया, मैं उसे गले लगाना चाहता था, उसके पास गया और उसके साथ रोया। वह।
वाह, गरीब, मुझे लंबे समय के लिए सिर पर बाद में स्ट्रोक किया, शायद पहले से ही यंत्रवत, और यह भूल गया कि वह मुझे सहलाती है और सब कुछ सजा सुनाई। मेरा बच्चा अन्य था, नेतोचका। मेरी आँखों से आँसू फटे थे, लेकिन मुझे ठीक किया गया और पकड़ लिया गया। मैं किसी तरह कायम रहा, उसके सामने अपनी भावना नहीं दिखा रहा था, हालाँकि मैं खुद तड़प रहा था। हाँ, यह मेरे लिए एक स्वाभाविक कड़वाहट नहीं हो सकता है। वह मेरे साथ अपनी सख्ती से मुझे केवल अपने खिलाफ नहीं उत्तेजित कर सकती थी। नहीं, मैं अपने पिता के लिए अपने शानदार, असाधारण प्यार से बर्बाद हो गया। कभी-कभी मैं रात में कोने में अपने छोटे बिस्तर पर एक ठंडे कंबल के नीचे जागता था और मुझे हमेशा कुछ डरावना लगता था। मुझे याद आया कि हाल ही में जब मैं छोटा था तो मैं अपनी माँ के साथ सोया था और रात में जागने से कम डरता था। आपको बस उसकी आँखों में झांकना था, उसकी आँखों पर पट्टी बांधनी थी और उसे कसकर गले लगाना था और तुरंत यह हुआ, तुम सो जाओगे। मुझे अभी भी लगा कि किसी तरह मैं मदद नहीं कर सकता, लेकिन उसे धीरे धीरे प्यार करता हूँ। मैंने बाद में देखा कि कई बच्चे अक्सर बदसूरत, असंवेदनशील होते हैं और अगर वे किसी से प्यार करते हैं तो वे विशेष रूप से प्यार करते हैं। तो ये मेरे साथ था। वह मेरे साथ अपनी सख्ती से मुझे केवल अपने खिलाफ नहीं उत्तेजित कर सकती थी। नहीं, मैं अपने पिता के लिए अपने शानदार, असाधारण प्यार से बर्बाद हो गया। कभी-कभी मैं रात में कोने में अपने छोटे बिस्तर पर एक ठंडे कंबल के नीचे जागता था और मुझे हमेशा कुछ डरावना लगता था। मुझे याद आया कि हाल ही में जब मैं छोटा था तो मैं अपनी माँ के साथ सोया था और रात में जागने से कम डरता था। आपको बस उसकी आँखों में झांकना था, उसकी आँखों पर पट्टी बांधनी थी और उसे कसकर गले लगाना था और तुरंत ये हुआ, तुम सो जाओगे। मुझे अभी भी लगा कि किसी तरह मैं मदद नहीं कर सकता, लेकिन उसे धीरे धीरे प्यार करता हूँ। मैंने बाद में देखा कि कई बच्चे अक्सर बदसूरत, असंवेदनशील होते हैं और अगर वे किसी से प्यार करते हैं तो वे विशेष रूप से प्यार करते हैं। तो ये मेरे साथ था। वे मेरे साथ अपनी सख्ती से मुझे केवल अपने खिलाफ नहीं उत्तेजित कर सकती थी। नहीं, मैं अपने पिता के लिए अपने शानदार, असाधारण प्यार से बर्बाद हो गया। कभी-कभी मैं रात में कोने में अपने छोटे बिस्तर पर एक ठंडे कंबल के नीचे जागता था और मुझे हमेशा कुछ डरावना लगता था। मुझे याद आया कि हाल ही में जब मैं छोटा था तो मैं अपनी माँ के साथ सोया था और रात में जागने से कम डरता था। आपको बस उसकी आंखों में झांकना था, उसकी आंखों पर पट्टी बांधनी थी और उसे कसकर गले लगाना था और तुरंत ये हुआ, तुम सो जाओगे। मुझे अभी भी लगा कि किसी तरह मैं मदद नहीं कर सकता, लेकिन उसे धीरे धीरे प्यार करता हूँ। मैंने बाद में देखा कि कई बच्चे अक्सर बदसूरत, असंवेदनशील होते हैं और अगर वे किसी से प्यार करते हैं तो वे विशेष रूप से प्यार करते हैं। तो यह मेरे साथ था, कोने में मेरे छोटे बिस्तर पर, एक ठंडे कंबल के नीचे, और मुझे हमेशा कुछ डरावना लगता था। मुझे याद आया कि हाल ही में जब मैं छोटा था तो मैं अपनी माँ के साथ सोया था और रात में जागने से कम डरता था। आपको बस उसकी आंखों में झांकना था, उसकी आंखों पर पट्टी बांधनी थी और उसे कसकर गले लगाना था और तुरंत ये हुआ, तुम सो जाओगे। मुझे अभी भी लगा कि किसी तरह मैं मदद नहीं कर सकता, लेकिन उसे धीरे धीरे प्यार करता हूँ। मैंने बाद में देखा कि कई बच्चे अक्सर बदसूरत, असंवेदनशील होते हैं और अगर वे किसी से प्यार करते हैं तो वे विशेष रूप से प्यार करते हैं। तो यह मेरे साथ था, कोने में मेरे छोटे बिस्तर पर, एक ठंडे कंबल के नीचे, और मुझे हमेशा कुछ डरावना लगता था। मुझे याद आया कि हाल ही में जब मैं छोटा था तो मैं अपनी माँ के साथ सोया था और रात में जागने से कम डरता था। आपको बस उसकी आंखों में झांकना था, उसकी आंखों पर पट्टी बांधनी थी और उसे कसकर गले लगाना था और तुरंत यह हुआ, तुम सो जाओगे। मुझे अभी भी लगा कि किसी तरह मैं मदद नहीं कर सकता, लेकिन उसे धीरे धीरे प्यार करता हूँ। मैंने बाद में देखा कि कई बच्चे अक्सर बदसूरत, असंवेदनशील होते हैं और अगर वे किसी से प्यार करते हैं तो वे विशेष रूप से प्यार करते हैं। तो ये मेरे साथ था। मुझे अभी भी लगा कि किसी तरह मैं मदद नहीं कर सकता, लेकिन उसे धीरे धीरे प्यार करता हूँ। मैंने बाद में देखा कि कई बच्चे अक्सर बदसूरत, असंवेदनशील होते हैं और अगर वे किसी से प्यार करते हैं तो वे विशेष रूप से प्यार करते हैं। तो ये मेरे साथ था। मुझे अभी भी लगा कि किसी तरह मैं मदद नहीं कर सकता, लेकिन उसे धीरे धीरे प्यार करता हूँ। मैंने बाद में देखा कि कई बच्चे अक्सर बदसूरत, असंवेदनशील होते हैं और अगर वे किसी से प्यार करते हैं तो वे विशेष रूप से प्यार करते हैं। तो यह मेरे साथ था। कभी कभी हमारे कोने में पूरे हफ्तों तक मृत सन्नाटा छा जाता था। पिता और माँ झगड़ते करते थक गए थे और मैं उनके बीच पहले की तरह रहता था। सब चुपचाप, सब कुछ सोचकर हर चीज के लिए तड़प रहा था और अपने सपनों में किसी चीज के लिए प्रयास कर रहा था। उन दोनों को देखते हुए मैंने एक दूसरे के साथ उनके आपसी संबंधों को समझा। मैंने इस बहरे उनकी शाश्वत दुश्मनी को समझा। यह सब दुहक और एक अनिश्चित जीवन के सभी बच्चों को समझा जो हमारे कोने में बसे थे। बेशक बिना कारण और प्रभाव के समझा जितना मैं समझ सकता था। ऐसा हुआ कि लंबी सर्दियों की शाम को एक कोने में कहीं ठोकर खाकर मैंने उन्हें घंटों तक उत्सुकता से देखा, अपने पिता के चेहरे पर झांका और यह अनुमान लगाने की कोशिश की कि वह क्या सोच रहा था कि वह उसे इस तरह ले जा रहा है। फिर मेरी माँ ने मुझे मारा और मुझे डरा दिया। वह घंटों तक कमरे के चारों ओर घूमती रही, थकी नहीं, आगे पीछे, अक्सर रात में भी। अनिद्रा के दौरान जो उसे पीड़ा होती थी मैं चला गया, अपने आप को फुसफुसाते हुए, जैसे कि मैं कमरे में अकेला था। फिर अपनी बाहों को फैला रहा था, फिर उन्हें अपनी छाती पर पार कर रहा था, फिर उन्हें किसी तरह की भयानक अटूट लालसा में तोड़ रहा था। कभी कभी उसके चेहरे पर आंसू बह जाते थे, आंसू जिसे वह अक्सर खुद नहीं समझ पाती थी, क्योंकि कई बार वह गुमनामी में पड़ जाती थी। उसे कुछ बहुत मुश्किल बीमारी थी जिसे उसने पूरी तरह से उपेक्षित कर दिया था। मुझे याद है कि मेरा अकेलापन और मौन, जिसे मैंने बाधित करने की हिम्मत नहीं की, मेरे लिए अधिक से अधिक दर्दनाक हो गया। एक पूरे वर्ष के लिए मैंने एक सचेत जीवन जिया, सब सोच रहा था, सपने देख रहा था और धीरे धीरे अज्ञात, अस्पष्ट आकांक्षाएं जो मुझ में पैदा हुईं। मैं चमत्कार कर रहा था, जैसे कि एक जंगल में। अंत में पहले पिता ने मुझे देखा, खुद को फोन किया और पूछा कि मैंने उसे इतनी बारीकी से क्यों देखा। मुझे याद नहीं है कि मैंने उसे उत्तर दिया था। मुझे याद है कि उसने कुछ के बारे में सोचा था और अंत में कहा, मुझे देखकर कि कल वह एक वर्णमाला लाएगा और मुझे पढ़ना सिखाएगा। मैं इस वर्णमाला का इंतजार कर रहा था और पूरी रात सपने देखता था। यह स्पष्ट रूप से महसूस करता था कि यह वर्णमाला क्या है। अंत में अगले दिन मेरे पिता ने वास्तव में मुझे पढ़ाना शुरू कर दिया। दो शब्दों से समझने के बाद कि मुझे क्या चाहिए था, मैंने जल्द और जल्दी से सीखा, क्योंकि मुझे पता था कि मैं उसे खुश करूंगा। यह मेरे जीवन का सबसे सुखद समय था। जब वह मुझे उनकी समझदारी के लिए प्रशंसा की, मेरे सिर स्ट्रोक और चूमा, मैं तुरंत उत्साह के साथ रोना शुरू कर दिया। छोटे से मेरे पिता को मुझसे प्यार हो गया। मैंने पहले से ही उससे बात करने की हिम्मत की और अक्सर हमने बिना थके घंटों तक उससे बात की। हालांकि कभी-कभी मुझे एक शब्द भी समझ में नहीं आता था कि उसने मुझे क्या बताया, लेकिन किसी तरह मैं उससे डरता था। मुझे डर था कि वह यह नहीं सोचेगा कि मैं उससे ऊब गया हूँ और इसीलिए मैंने उसे दिखाने की पूरी कोशिश की कि मैं सब कुछ समझ गया। शाम को मेरे साथ बैठना आखिरकार उसकी आदत में था। जैसे ही वह पेट भरने लगा और वह घर लौट आया, मैंने तुरंत एक वर्णमाला के साथ उससे संपर्क किया। उसने मुझे एक बेंच पर अपने खिलाफ खड़ा कर दिया और सबक के बाद उसने कुछ किताब पढ़ना शुरू किया। मुझे कुछ समझ नहीं आया, लेकिन मैं लगातार हंसा, उसे बहुत खुशी देने की सोच रहा था। वास्तव में मैंने इस पर कब्जा कर लिया और मेरी हंसी को देखना उसके लिए मजेदार था। उसी समय पाठ के एक दिन बाद उसने मुझे एक परी कथा बताना शुरू किया। यह पहली परी कथा थी जिसे मुझे सुनना था। मैं मुग्ध होकर बैठ गया, अधीरता में जल गया, कहानी का अनुसरण करते हुए कुछ स्वर्ग में स्थानांतरित हो गया। इसे सुनकर और कहानी के अंत तक पूरी तरह से प्रसन्न हो गया। ऐसा नहीं है कि परियों की कहानी ने मुझ पर ऐसा काम किया, नहीं, लेकिन मैंने सच्चाई के लिए सब कुछ लिया, तुरंत अपनी समृद्ध कल्पना पर मुफ्त लगाम दी और तुरंत कल्पना के साथ वास्तविकता को मिलाया। तुरंत मेरी कल्पना और लाल पर्दे वाले घर में दिखाई दिया। तुरंत यह ज्ञात नहीं है कि यह एक चरित्र की तरह था और एक पिता जिसने खुद मुझे यह कहानी सुनाई थी, और मेरी माँ ने हम दोनों को यह जानने से रोक दिया कि आखिरकार आखिरकार या कहने के लिए बेहतर है, सबसे पहले मैं अपने अद्भुत सपनों के साथ, अपने शानदार सिर के साथ, जंगली से भरा हुआ, यह सब मेरे दिमाग में इतना घुल मिल गया था कि यह जल्द ही सबसे बदसूरत अराजकता की ओर बढ़ गया।
और कुछ समय के लिए मैंने सभी चातुर्य खो दिए। वर्तमान, वास्तविक और जीवित भगवान की सभी वृत्ति कहाँ है? इस समय मैं अपने पिता के साथ बात करने के लिए अधीरता से मर रहा था कि हमें आगे क्या इंतजार है, वह क्या उम्मीद करता है, और जब वह आखिरकार हमारे अटारी को छोड़ देगा तो वह मुझे अपने साथ ले जाएगा। मुझे यकीन था मेरे हिस्से के लिए कि यह सब किसी तरह जल्द ही पूरा हो जाएगा, लेकिन यह सब कैसे और किस रूप में होगा को नहीं पता था, और केवल उसके सिर को तोड़कर खुद को यातना दी थी। कभी-कभी, और यह विशेष रूप से शाम को हुआ, यह मुझे लग रहा था कि पुजारी मुझे तुरंत एक झपकी लेने वाला था। मुझे चंदवा में बुलाओ। मैं अपनी माँ से धीरे धीरे अपनी वर्णमाला और हमारी तस्वीर, कुछ भद्दी लिथोग्राफी जो समय से दीवार पर फ्रेम के बिना लटका दिया गया था और जिसे मैंने अपने साथ ले जाने का फैसला किया था, और हम धीरे धीरे कहीं भाग जाएँगे, इसलिए हम फिर कभी माँ के घर नहीं लौटेंगे। एक बार जब मेरी माँ घर पर नहीं थी तो मैंने उस मिनट को चुना जब मेरे पिता विशेष रूप से हंसमुख थे, और यह उनके साथ हुआ जब वह थोड़ी शराब पीते थे। उनके पास गया और उनके बारे में कुछ बात की, मेरे कीमती विषय पर बातचीत को तुरंत चालू करने का इरादा। अंत में मैंने यह सुनिश्चित किया कि वह हंसे और मैं उसे कसकर गले लगाते हुए कांपते हुए दिल के साथ पूरी तरह से डर गया, जैसे कि मैं कुछ रहस्यमय और भयानक के बारे में बात करने की तैयारी कर रहा था। शुरू हुआ असंगत और हर कदम पर उलझन में उससे पूछने के लिए हम कहाँ जाएँगे, क्या हम जल्द ही अपने साथ रहेंगे, कि हम कैसे रहेंगे, और आखिरकार क्या हम लाल पर्दे के साथ घर जाएँगे, इसीलिए हम फिर कभी माँ के घर नहीं जाएँगे। एक बार जब मेरी माँ घर पर नहीं थी तो मैंने उस मिनट को चुना जब मेरे पिता विशेष रूप से हंसमुख थे, और यह उनके साथ हुआ जब वह थोड़ी शराब पीते थे। उनके पास गया और उनके बारे में कुछ बात की, मेरे कीमती विषय पर बातचीत को तुरंत चालू करने का इरादा। अंत में मैंने यह सुनिश्चित किया कि वह हंसे और मैं उसे कसकर गले लगाते हुए कांपते हुए दिल के साथ पूरी तरह से डर गया, जैसे कि मैं कुछ रहस्यमय और भयानक के बारे में बात करने की तैयारी कर रहा था। शुरू हुआ असंगत और हर कदम पर उलझन में उससे पूछने के लिए हम कहाँ जाएँगे, जल्द ही हम अपने साथ क्या करेंगे, हम कैसे रहेंगे, और आखिरकार क्या हम लाल पर्दे के साथ घर जाएँगे, इसीलिए हम फिर कभी माँ के घर नहीं जाएँगे। एक बार जब मेरी माँ घर पर नहीं थी तो मैंने उस मिनट को चुना जब मेरे पिता विशेष रूप से हंसमुख थे, और यह उनके साथ हुआ जब वह थोड़ी शराब पीते थे। उनके पास गया और उनके बारे में कुछ बात की, मेरे कीमती विषय पर बातचीत को तुरंत चालू करने का इरादा। अंत में मैंने यह सुनिश्चित किया कि वह हंसे और मैं उसे कसकर गले लगाते हुए कांपते हुए दिल के साथ पूरी तरह से डर गया, जैसे कि मैं कुछ रहस्यमय और भयानक के बारे में बात करने की तैयारी कर रहा था। शुरू हुआ असंगत और हर कदम पर उलझन में उसे पूछने के लिए हम कहाँ जाएँगे, क्या हम जल्द ही अपने साथ रहेंगे, कि हम कैसे रहेंगे, और आखिरकार क्या हम लाल पर्दे के साथ घर जाएंगे? ने उनसे संपर्क किया और मेरे पोषित विषय पर बातचीत को तुरंत बंद करने के इरादे से कुछ बात की। अंत में मैंने यह सुनिश्चित किया कि वह हंसे और मैं उसे कसकर गले लगाते हुए कांपते हुए दिल के साथ पूरी तरह से डर गया, जैसे कि मैं कुछ रहस्यमय और भयानक के बारे में बात करने की तैयारी कर रहा था। शुरू हुआ असंगत और हर कदम पर उलझन में उससे पूछने के लिए हम कहाँ जाएंगे, जल्द ही हम अपने साथ क्या करेंगे, हम कैसे रहेंगे और आखिरकार क्या हम लाल पर्दे के साथ घर जाएंगे? ने उनसे संपर्क किया और मेरे पोषित विषय पर बातचीत को तुरंत बंद करने के इरादे से कुछ बात की। अंत में मैंने यह सुनिश्चित किया कि वह हंसे और मैं उसे कसकर गले लगाते हुए कांपते हुए दिल के साथ पूरी तरह से डर गया, जैसे कि मैं कुछ रहस्यमय और भयानक के बारे में बात करने की तैयारी कर रहा था। शुरू हुआ असंगत और हर कदम पर उलझन में उससे पूछने के लिए हम कहाँ जाएंगे, जल्द ही हम अपने साथ क्या करेंगे, हम कैसे रहेंगे और आखिरकार क्या हम लाल पर्दे के साथ घर जाएंगे? हाउस, लाल पर्दे? क्या तुम किस बारे में बकवास कर रहे हो बेवकूफ? फिर पहले से अधिक भयभीत होकर मैंने उसे समझाना शुरू किया कि जब मेरी माँ मर जाएगी तो हम अब अटारी में नहीं रहेंगे, कि वह मुझे कहीं ले जाएगा, कि हम दोनों अमीर और खुश होंगे, और उसे आश्वासन दिया आखिरकार कि उसने खुद मुझसे यह सब वादा किया था। उसे आश्वस्त करते हुए मुझे पूरा यकीन था कि मेरे पिता ने वास्तव में इस बारे में पहले बात की थी। कम से कम मुझे ऐसा लग रहा था। माँ मर गए? माँ की मृत्यु कब होगी काय? उसने दोहराया। मुझे विस्मय में देख रहा था। उसकी मोटी होन को धूसर कर रहा था और उसका चेहरा थोड़ा बदल रहा था। आप क्या कह रहे हैं गरीब बेवकूफ? फिर उसने मुझे डांटना शुरू कर दिया और मुझे लंबे समय तक बताया कि मैं एक बेवकूफ बच्चा था, कि मुझे कुछ समझ नहीं आया और मुझे याद नहीं है कि और क्या है, लेकिन केवल वह बहुत परेशान था। मुझे उनकी फटकार से एक शब्द भी समझ में नहीं आया। मुझे समझ नहीं आया कि यह उनके लिए कितना दर्दनाक था कि मैंने गुस्से और गहरी लालसा में माँ से बोले गए उनके शब्दों को सुना, उन्हें याद किया और उनके बारे में बहुत कुछ सोचा। वह जो कुछ भी था, चाहे उसका अपना अपव्यय कितना भी हो, लेकिन यह सब निश्चित रूप से उसे मारना चाहिए था। हालांकि हालांकि मुझे यह बिल्कुल समझ नहीं आया कि वह गुस्से में क्यों था। मुझे बहुत कड़वा और उदास लगा। मैं रोया। यह मुझे लग रहा था कि जो कुछ भी हमारे लिए इंतजार कर रहा था वह इतना महत्वपूर्ण था कि मैं, एक बेवकूफ बच्चा, इसके बारे में बात करने या सोचने की हिम्मत नहीं करता था। इसके अलावा, हालांकि मैंने उसे पहले शब्द से नहीं समझा, मैंने महसूस किया, यद्यपि अंधेरे तरीके से, कि मैंने अपनी माँ को नाराज कर दिया था। भय और आतंक ने मुझ पर हमला किया और संदेह आत्मा में फैल गया। फिर उसने देखा कि मैं रो रहा था और तड़प रहा था। मुझे सांत्वना देने लगा। अपनी आस्तीन से मेरे आँसू पोंछे और मुझे रोने के लिए नहीं कहा। हालाँकि हम दोनों मौन में थोड़ा समय बैठे रहे। वह डूब गया और कुछ सोचने लगा। फिर उसने मुझसे फिर से बात करना शुरू कर दिया, लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ता कि मुझे कितना मुश्किल ध्यान आया। उसने जो कुछ भी कहा वह मुझे बहुत अस्पष्ट लगा। इस बातचीत के कुछ शब्दों के अनुसार, जिसका मैंने अभी भी उल्लेख किया है, मैं यह निष्कर्ष निकालता हूँ कि उसने मुझे समझाया कि वह कौन है, वह कितना महान कलाकार है, कोई भी उसे कैसे नहीं समझता है और वह महान प्रतिभा वाला व्यक्ति है। मुझे यह भी याद है कि अगर मैं समझ गया और निश्चित रूप से एक संतोषजनक उत्तर प्राप्त करने के बाद उसने मुझे प्रतिभा के साथ दोहराया, मैंने उत्तर दिया कि प्रतिभा के साथ, जिसके लिए वह थोड़ा मुस्कुराया, क्योंकि शायद अंत तक वह खुद को मजाकिया महसूस करता था कि वह मेरे साथ उसके लिए इस तरह के गंभीर विषय पर बात कर रहा था। हमारी बातचीत ने कार्ल फेडोरिच को उनके आगमन के साथ बाधित किया और मुझे हँसी आई, और जब पुजारी ने उनकी ओर इशारा किया तो उन्होंने मुझे बताया, लेकिन उस तरह कार्ल फेडोरिच के पास एक पैसा नहीं है। यह कार्ल फेडोरोविच एक पूर्वगामी चेहरा था। मैंने अपने जीवन के उस समय इतने कम लोगों को देखा कि मैं इसे भूल नहीं सका। जैसा कि मैंने अब उसकी कल्पना की, वह मूल रूप से जर्मनी से मेयर नाम का एक जर्मन था और सेंट पीटर्सबर्ग बैले मंडली में प्रवेश करने की अत्यधिक इच्छा के साथ रूस आया था, लेकिन वह नर्तकी बहुत बुरी थी, इसीलिए उसे प्रतिवादियों में स्वीकार भी नहीं किया जा सकता था और थिएटर में बाहर निकलने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। उन्होंने फोर्टिनब्रस रेटिन्यू में विभिन्न मूक भूमिकाएँ निभाईं या उन वेरोना शूरवीरों में से एक थे जो एक बार में बीस लोगों के बीच कार्डबोर्ड खंजर को ऊपर उठाते हैं और चिल्लाते हैं, हम राजा के लिए मर जाएँगे, लेकिन ठीक है। इसीलिए दुनिया में एक भी का के साथ एक भी अभिनेता नहीं था, इसलिए जोश से इस कार्ल फेडोरिच के रूप में अपनी भूमिकाओं के लिए समर्पित था। उनके पूरे जीवन का सबसे भयानक दुर्भाग्य और दुखक यह था कि उन्होंने बैले को नहीं मारा। उन्होंने दुनिया में सभी कलाओं के ऊपर बैले कला को रखा और अपने तरीके से उन्हें एक वायलिन के पुजारी के रूप में संलग्न किया गया। वे पुजारी से मिले जब वे अभी भी थिएटर में सेवा कर रहे थे और तब से सेवानिवृत्त व्यक्ति ने उन्हें नहीं छोड़ा। दोनों ने एक दूसरे को बहुत बार देखा और दोनों ने अपने बहुत से शोक व्यक्त किए और इस तथ्य को कि वे लोगों द्वारा मान्यता प्राप्त नहीं थे। जर्मन दुनिया में सबसे संवेदनशील, सबसे कोमल व्यक्ति था और मेरे सौतेले पिता को सबसे उग्र, निस्वार्थ मित्रता का पोषण करता था, लेकिन पुजारी को उसके लिए कोई विशेष स्नेह नहीं लगता था और केवल उसे अपने दोस्तों के बीच सहन किया, किसी और की कमी के लिए। इसके अलावा पुजारी अपनी विशिष्टता में यह नहीं समझ सका कि बैले कला भी आँसू से पहले एक गरीब जर्मन को नाराज करने की तुलना में एक कला है। अपने कमजोर तार को जानकर वह हमेशा उसे चोट पहुंचाता है और दुर्भाग्यपूर्ण कार्ल फेडोरोविच पर हंसाता है जब वह उत्तेजित हो जाता है और अपना आपा खो देता है, इसके विपरीत साबित करना। मैंने बाद में बी से इस कार्ल फेडोरोविच के बारे में बहुत कुछ सुना, जिसने उन्होंने नूर्नबर्ग नटक्रैकर कहा। बी ने अपने पिता के साथ अपनी दोस्ती के बारे में बहुत कुछ कहा। वैसे कि वे बार बार एक साथ परिवर्तित हो गए और थोड़ा नशे में होने के कारण अपने भाग्य के बारे में एक साथ रोना शुरू कर दिया कि उन्हें मान्यता नहीं मिली। मुझे ये समानताएं याद हैं। मुझे यह भी याद है कि मैं दोनों सनकी को देखकर फुसफुसाते हुए भी मैं खुद नहीं जानता था कि क्या ये हमेशा तब होता था जब माँ घर पर नहीं होती थी। जर्मन उससे बहुत डरता था और हमेशा अगर वह चंदवा में आगे खड़ा होता तो यह तब तक इंतजार करता जब तक कि कोई बाहर नहीं निकलता, और अगर उसे पता चलता कि माँ घर पर है तो वह तुरंत सीढ़ियों से नीचे दौड़े। वह हमेशा कुछ जर्मन कविताओं को अपने साथ लाया, प्रज्वलित किया, उन्हें हम दोनों के लिए जोर से पढ़ा और फिर उन्हें सुनाया, हमारी समझ के लिए रूसी में टूटी हुई भाषा में अनुवाद किया। ये बहुत मजेदार पिता था और मैं यह हुआ आंसू बहाकर हंसा। लेकिन जब से उन दोनों को किसी तरह का रूसी निबंध मिला जिसने दोनों को बहुत प्रज्वलित किया, इसीलिए तब वे लगभग हमेशा एक साथ परिवर्तित होते हैं, इसे पढ़ते हैं। मुझे याद है कि यह कुछ प्रसिद्ध रूसी लेखक के छंद में एक नाटक था। मैंने इस पुस्तक की पहली पंक्तियों को इतनी अच्छी तरह से कठोर कर दिया कि बाद में कुछ वर्षों के बाद जब वह गलती से मेरे हाथों में पड़ गई तो उसने बिना किसी कठिनाई के इसे पहचान लिया। इस नाटक में एक महान कलाकार, कुछ जेनारो या जैकोबो, जो एक पृष्ठ पर चिल्लाए, मुझे मान्यता नहीं है, और दूसरे पर मुझे पहचाना जाता है या मैं प्रतिभाशाली हूँ, और फिर कुछ पंक्तियों के माध्यम से टीए सब कुछ बहुत ही निराशाजनक हो गया। यह नाटक निश्चित रूप से एक अत्यंत अशिष्ट रचना थी, लेकिन चमत्कार उसने दोनों पाठकों पर सबसे भोले और दुखद तरीके से काम किया जिन्होंने मुख्य चरित्र में खुद के साथ बहुत समानता पाए। मुझे याद है कि कार्ल फेडोरोविच ने कभी कभी इससे पहले प्रज्वलित किया था कि वह अपनी जगह से कूद गया, कमरे के विपरीत कोने में भाग गया और पुजारी और मुझसे पूछा, जिसे मिस कहा जाता था, लगातार आश्वस्त होकर उसके आंसू के साथ आंखें तुरंत उस भाग्य के साथ और जनता के साथ तर्क दिया। फिर उसने तुरंत नृत्य करना स्वीकार कर लिया और अलग अलग पा कपड़े पहनकर हमसे चिल्लाया ताकि हम तुरंत उसे बताएं कि वह क्या था, कलाकार या नहीं, और क्या बुरा कहा जा सकता है। वह यह है कि वह प्रतिभा के बिना था। पिता ने तुरंत मस्ती की, मुझ पर चुपके से झपट्टा मारा, जैसे कि चेतावनी दी गई हो कि अब वह फिर से जर्मन पर हंसेंगे। मुझे बहुत अजीब लगा, लेकिन मेरे पिता ने अपने हाथ से धमकी दी और मैं हंसी के साथ घुट रहा था। अब भी एक स्मृति के साथ मैं मदद नहीं कर सकता, लेकिन हंस सकता हूँ, जैसा कि मैं अब इस गरीब कार्ल फेडोरोविच को देखता हूँ। वह बहुत लंबा, बेहद पतला, पहले से ही भूरे बालों वाला, एक कुबड़ वाली लाल नाक के साथ तंबाकू से सना हुआ था और बदसूरत कुटिल पैरों के साथ। लेकिन इस तथ्य के बावजूद कि वह अपने डिवाइस का दावा करता था और एक हुड में पतलून पहनता था, जब वह रुक गया तो आखिरी छलांग के साथ एक स्थिति में अपने हाथों को हमारे पास फैलाते हुए और हम पर मुस्कुराते हुए, जैसे कि नर्तकियों ने पा के अंत में मंच पर मुस्कुराते हुए। पुजारी कई क्षणों तक चुप रहा, जैसे कि हिम्मत नहीं हुई एक निर्णय लें, और जानबूझकर बिना मान्यता प्राप्त नर्तक को स्थिति में छोड़ दिया ताकि वह एक पैर पर अगल बगल से तैरता रहे, संतुलन बनाए रखने के लिए अपनी पूरी कोशिश कर सके। अंत में पुजारी ने मुझे एक उन्मत्त खदान से देखा, जैसे कि मुझे निर्णय के लिए एक निष्पक्ष गवाह बनने के लिए आमंत्रित करना और साथ ही साथ डरपोक के रूप में नर्तक के विचारों की प्रार्थना करना। पहले से ही भूरे बालों वाली, एक कूबड़ वाली लाल नाक के साथ, तंबाकू से सना हुआ और बदसूरत कुटिल पैरों के साथ, लेकिन इस तथ्य के बावजूद कि वह अपने डिवाइस का दावा करता था और जकड़न में पतलून पहनता था। जब वह रुक गया तो आखिरी छलांग के साथ एक स्थिति में अपने हाथों को हमारे पास फैलाते हुए और हम पर मुस्कुराते हुए, जैसे कि नर्तकियों ने पा के अंत में मंच पर मुस्कुराते हुए, पुजारी कई क्षणों तक चुप रहा, जैसे कि हिम्मत नहीं हुई एक निर्णय लें, और जानबूझकर बिना मान्यता प्राप्त नर्तक को स्थिति में छोड़ दिया ताकि वह एक पैर पर अगल बगल से तैरता रहे, संतुलन बनाए रखने के लिए अपनी पूरी कोशिश कर सके। अंत में पुजारी ने मुझे एक उन्मत्त खदान से देखा, जैसे कि मुझे निर्णय के लिए एक निष्पक्ष गवाह बनने के लिए आमंत्रित करना और साथ ही साथ डरपोक के रूप में नर्तक के विचारों की प्रार्थना करना। पहले से ही भूरे बालों वाली, एक कुबड़ वाली लाल नाक के साथ, तंबाकू से सना हुआ और बदसूरत कुटिल पैरों के साथ, लेकिन इस तथ्य के बावजूद कि वह अपने डिवाइस का दावा करता था और जकड़न में पतलून पहनता था। जब वह रुक गया तो आखिरी छलांग के साथ स्थिति में अपने हाथों को हमारे पास फैलाकर और हम पर मुस्कुराते हुए, जैसे कि नर्तकियों ने पा के अंत में मंच पर मुस्कुराते हुए, पुजारी कई क्षणों तक चुप रहा, जैसे कि बनाने का फैसला नहीं किया गया एक निर्णय, और जानबूझकर अपरिचित नर्तक को स्थिति में छोड़ दिया ताकि वह एक पैर पर अगल बगल से तैरता रहे, संतुलन बनाए रखने के लिए अपनी सारी कोशिश कर रहा था। अंत में पुजारी ने मुझे एक उन्मत्त खदान से देखा, जैसे कि मुझे निर्णय के लिए एक निष्पक्ष गवाह बनने के लिए आमंत्रित करना और साथ ही साथ डरपोक के रूप में नर्तक के विचारों की प्रार्थना करना, इस तथ्य के बावजूद कि वह अपने डिवाइस का दावा करता था और एक हुड में पतलून पहनता था। जब वह रुक गया तो आखिरी छलांग के साथ स्थिति में अपने हाथों को हमारे पास फैलाकर और हम पर मुस्कुराते हुए, जैसे कि नर्तकियों ने पा के अंत में मंच पर मुस्कुराते हुए, पुजारी कई क्षणों तक चुप रहा, जैसे कि बनाने का फैसला नहीं किया गया एक निर्णय, और जानबूझकर अपरिचित नर्तक को स्थिति में छोड़ दिया ताकि वह एक पैर पर अगल बगल से तैरता रहे, संतुलन बनाए रखने के लिए अपनी सारी कोशिश कर रहा था। अंत में पुजारी ने मुझे एक उन्मत्त खदान से देखा, जैसे कि मुझे निर्णय के लिए एक निष्पक्ष गवाह बनने के लिए आमंत्रित करना और साथ ही साथ डरपोक के रूप में नर्तक के विचारों की प्रार्थना करना, इस तथ्य के बावजूद कि वह अपने डिवाइस का दावा करता था और एक हुड में पतलून पहनता था। जब वह रुक गया तो आखिरी छलांग के साथ एक स्थिति में अपने हाथों को हमारे पास फैलाते हुए और हम पर मुस्कुराते हुए, जैसे कि नर्तकियों ने पा के अंत में मंच पर मुस्कुराते हुए पुजारी कई क्षणों तक चुप रहा, जैसे कि हिम्मत नहीं हुई एक निर्णय ले, और जानबूझकर बिना मान्यता प्राप्त नर्तक को स्थिति में छोड़ दिया ताकि वह एक पैर पर अगल बगल से तैरता रहे, संतुलन बनाए रखने के लिए अपनी पूरी कोशिश कर सके। अंत में पुजारी ने मुझे एक उन्मत्त खदान से देखा, जैसे कि मुझे निर्णय के लिए एक निष्पक्ष गवाह बनने के लिए आमंत्रित करना और साथ ही साथ डरपोक के रूप में नर्तक के विचारों की प्रार्थना करना, जैसा कि नर्तकियों ने पा के अंत में मंच पर मुस्कुराते हुए पुजारी कई क्षणों तक चुप रहा, जैसे कि निर्णय लेने की हिम्मत नहीं हुई और जानबूझकर बिना मान्यता प्राप्त नर्तक को स्थिति में छोड़ दिया ताकि वह एक तरफ से तैर जाए पैर संतुलन बनाए रखने के लिए अपने सभी के साथ कोशिश कर रहा है। अंत में पुजारी ने मुझे एक उन्मत्त खदान से देखा, जैसे कि मुझे निर्णय के लिए एक निष्पक्ष गवाह बनने के लिए आमंत्रित करना और साथ ही साथ डरपोक के रूप में नर्तक के विचारों की प्रार्थना करना, जैसा कि नर्तकियों ने पा के अंत में मंच पर मुस्कुराते हुए पुजारी कई क्षणों तक चुप रहा, जैसे कि निर्णय लेने की हिम्मत नहीं हुई और जानबूझकर बिना मान्यता प्राप्त नर्तक को स्थिति में छोड़ दिया ताकि वह एक तरफ से तैर जाए पैर संतुलन बनाए रखने के लिए अपने सभी के साथ कोशिश कर रहा है। अंत में पुजारी ने मुझे एक उन्मत्त खदान से देखा, जैसे कि मुझे निर्णय के लिए एक निष्पक्ष गवाह बनने के लिए आमंत्रित करना और साथ ही साथ डरपोक के रूप में नर्तक के विचारों की प्रार्थना करना, जैसे कि मुझे निर्णय लेने के लिए एक निष्पक्ष गवाह बनने के लिए आमंत्रित करना और साथ ही नर्तक के डरपोक प्रार्थना के विचार भी मुझ पर बरस पड़े, जैसे कि मुझे निर्णय लेने के लिए एक निष्पक्ष गवाह बनने के लिए आमंत्रित करना और साथ ही करना अप्रिय था। फिर कार्ल फेडोरिच की छाती से एक वास्तविक कराहना निकला, लेकिन एक पल में उन्हें प्रोत्साहित किया गया। फिर से त्वरित इशारों के साथ ध्यान देने के लिए कहा गया, आश्वासन दिया कि वह गलत प्रणाली में नाच रहे थे और हमें फिर से न्याय करने के लिए विनती की। फिर वह फिर से दूसरे कोने में भाग गया और कभी-कभी इतनी मेहनत से कूद गया कि उसने अपने सिर से छत को छुआ और खुद को दर्द से चोट पहुंचाई। लेकिन एक स्पार्टन के रूप में उसने वीरता से दर्द को झेला, फिर से स्थिति में रुक गया, फिर से एक मुस्कुराहट के साथ उसने अपना कांपना बढ़ा दिया हमारे हाथ और फिर से अपने भाग्य के लिए कहा। लेकिन पुजारी असाध्य था और फिर भी निराशा से उत्तर दिया, नहीं कार्ल फेडोरिच, आप देख सकते हैं आपका भाग्य, आप ऐसा नहीं कर सकते। यहाँ मैं अब इसे बर्दाश्त नहीं कर सका और हंसी के साथ लुढ़का, और मेरे बाद मेरे पिता हैं। कार्ल फेडोरिच ने आखिरकार एक मजाक देखा, आक्रोश के साथ शर्माया और उसकी आंखों में आंसू के साथ एक गहरी यद्यपि हास्य भावना के साथ, लेकिन जिसने मुझे तब उसके लिए पीड़ित किया। दुर्भाग्यपूर्ण पुजारी से कहा, आप एक वायरोलिमस दोस्त हैं। फिर उसने अपनी टोपी पकड़ ली और हम में से भाग गया। दुनिया में हर किसी को शपथ दिलाते हुए कभी नहीं आया। लेकिन ये झगड़े अल्पकालिक थे। कुछ दिनों के बाद वह फिर से हमारे साथ था। प्रसिद्ध नाटक को पढ़ना फिर से शुरू हुआ, आँसू फिर से फैल गए और फिर भोले कार्ल फेडोरिच ने हमें लोगों के साथ और भाग्य के साथ न्याय करने के लिए कहा। केवल इस बार गंभीरता से न्याय करने के लिए भीख मांग रहा था, जैसा कि सच्चे दोस्त चाहिए, और उस पर हँसी नहीं। चूँकि मेरी माँ ने मुझे कुछ खरीद के लिए बेंच पर भेजा था और मैं वापस लौट आया, ध्यान से छोटे चांदी के सिक्के को ले गया जिसे मुझे सौंप दिया गया था। सीढ़ियों से ऊपर जाते हुए मैं अपने पिता से मिला जो यार्ड छोड़ रहा था। मैं उस पर हंसे क्योंकि मैं अपनी भावना पर पकड़ नहीं सकता जब मैं उसे देखा और वह मुझे चुंबन करने के लिए झुकने मेरे हाथ में एक चांदी का सिक्का देखा। मैं यह कहना भूल गया कि मैं उसके चेहरे पर अभिव्यक्ति का इतना आदी था कि तुरंत पहली नजर में मैंने उसकी लगभग सारी इच्छा को पहचान लिया। जब वह दुखी था तो मैं लालसा से फट गया था। कुल मिलाकर वह अधिक बार और अधिक याद किया जब उसके पास बिल्कुल पैसा नहीं था और जब वह इसलिए शराब की एक भी बूंद नहीं पी सकता था जिसके लिए उसने एक आदत बनाई थी। लेकिन उस समय जब मैं उनसे सीढ़ियों पर मिला था तो मुझे ऐसा लग रहा था कि उनमें कुछ खास हो रहा है। परेशान आँखें उससे भटक गईं। पहली बार उसने मुझे नोटिस नहीं किया, लेकिन जब उसने मेरे हाथों में एक चमकता हुआ सिक्का देखा तो वह अचानक शर्मा गया, फिर पीला पड़ गया। उसने मुझसे पैसे लेने के लिए अपना हाथ पकड़ लिया और तुरंत उसे वापस खींच लिया। जाहिर है उसमें संघर्ष था। अंत में वह खुद पर काबू पाने के लिए लग रहा था। मुझे ऊपर जाने का आदेश दिया। कुछ कदम नीचे चला गया, लेकिन अचानक रुक गया और मुझे जल्दी में फ्लिप किया। वह बहुत शर्मिंदा था। सुनो नोतोचका, उन्होंने कहा, मुझे यह पैसा दें, मैं इसे आपके पास वापस लाऊँगा। तथा क्या आप उन्हें पिताजी को देंगे? क्या आप दयालु हैं? डॉट नहीं, मुझे लगता है कि इसके बारे में एक कूबड़ है, लेकिन पहले क्षण में मेरी माँ समयबद्धता और सबसे अधिक अपने लिए और मेरे पिता के लिए सहज शर्म की बात है कि मुझे पैसे देने से कितना गुस्सा आया। उन्होंने तुरंत इस पर ध्यान दिया और जल्दबाजी में कहा, खैर नहीं, कोई जरूरत नहीं है। नहीं नहीं पिताजी, इसे ले लो। मैं कहूंगा कि मैंने खो दिया कि मेरे पड़ोसी बच्चों को मुझसे लिया गया था। अच्छा अच्छा अच्छा, क्योंकि मुझे पता था कि आप एक स्मार्ट लड़की थीं, उन्होंने कहा, कांपते होंठों के साथ मुस्कुराते हुए और अपने हाथों में पैसा महसूस करने पर अपनी खुशी से ज्यादा नहीं छिपाते। आप एक अच्छी लड़की हैं, आप मेरी परी हैं, तो आप चुंबन करने के लिए एक कलम दे। फिर वह मेरे हाथ पकड़ लिया और चुंबन करना चाहता था, लेकिन मैं जल्दी से इसे खींच लिया। किसी तरह की दया ने मुझे अपने कब्जे में ले लिया और शर्म मुझे और अधिक पीड़ा देने लगी। मैं किसी तरह के डर में भाग गया। अपने पिता को छोड़कर उसे अलविदा नहीं कहा। जब मैंने कमरे में प्रवेश किया तो मेरे गाल भड़क गए और मेरा दिल कुछ सुस्त और अज्ञात संवेदना से धड़क रहा था। हालाँकि मैंने साहसपूर्वक अपनी माँ को बताया कि मैंने बर्फ में पैसा गिरा दिया था और इसे नहीं मिला। मुझे कम से कम पिटाई की उम्मीद थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। माँ वास्तव में दू खा के साथ खुद के बगल में थी, क्योंकि हम बहुत गरीब थे। वह मुझ पर चिल्लाया, लेकिन तुरंत उसका मन बदल गया और मुझे डांटना बंद कर दिया, केवल यह देखते हुए कि मैं एक अजीब लापरवाह लड़की थी। और जब मैंने उसके अच्छे को देखा तो मैंने उसे बहुत प्यार नहीं किया। इस टिप्पणी ने मुझे तब और परेशान किया जब मुझे पीटा गया था, लेकिन माँ मुझे पहले से ही जानती थी। उसने पहले से ही मेरी संवेदनशीलता पर ध्यान दिया, जो अक्सर दर्दनाक चिड़चिड़ापन तक पहुँच जाता था, और नापसंदगी के कड़वे पश्चाताप के साथ उसने मुझे कठिन हिट करने और मुझे भविष्य के लिए सावधान रहने के लिए सोचा। शाम के समय जब पुजारी को वापस मुड़ना था, मैं हमेशा की तरह चंदवा में उसका इंतजार कर रहा था। इस बार मैं बहुत शर्मिंदा था। मेरी अंतरात्मा की आवाज से पीड़ा से मेरी भावनाएँ नाराज हो गईं। अंत में मेरे पिता वापस आ गए और मैं उनके आगमन के बारे में बहुत खुश था, जैसे कि मैंने सोचा था कि इससे मुझे बेहतर महसूस होगा। वह पहले से ही सुझाव दे रहा था, लेकिन जब उसने मुझे देखा तो उसने तुरंत एक रहस्यमय शर्मिंदा रूप ले लिया और मुझे एक कोने में ले गया। डरपोक रूप से हमारे दरवाजे को देख रहा था। उसने अपनी जेब से खरीदा जिंजर ब्रेड निकाल लिया और मुझे एक काना फूसी में दंडित करना शुरू कर दिया, ताकि मैं फिर से पैसे लेने और उन्हें माँ से खींचने की हिम्मत न करूँ कि यह बुरा और शर्मनाक और बहुत बुरा था। अब ऐसा किया गया है क्योंकि और मैं बाद में कह सकता हूँ कि मुझे पैसा मिल गया है और मेरी माँ के लिए इसे लेना शर्म की बात है, और ये कि मैं आगे नहीं सोचता, और अगर मैं आगे मानता हूँ तो वह मुझे इसके लिए बताएगा, वह जिंजर ब्रेड खरीदेगा। अंत में उन्होंने यह भी कहा कि मुझे अपनी माँ पर पछतावा है कि मेरी माँ इतनी बीमार, गरीब है कि वह अकेले ही हम सभी के लिए काम करती है। मैंने डर से सुना, अपने पूरे शरीर से कांप गया और मेरी आँखों से आँसू बह गए। मैं इतना चकित था कि मैं एक शब्द भी नहीं कह सकता था, मैं हिल नहीं सकता था। अंत में उसने कमरे में प्रवेश किया, मुझे रोने का आदेश दिया और इस माँ के बारे में कुछ भी नहीं बताया। मैंने देखा कि वह खुद बहुत शर्मिंदा था। पूरी शाम मैं किसी तरह के आतंक में था और पहली बार मैंने अपने पिता को देखने की हिम्मत नहीं की और उनसे संपर्क नहीं किया। उन्होंने स्पष्ट रूप से मेरे विचारों से भी परहेज किया। माँ कमरे के चारों ओर आगे पीछे चलती थी और अपने आप से कुछ कहती थी, जैसे कि गुमनामी में हमेशा की तरह। इस दिन वह बदतर थी और उसके साथ किसी तरह की जब्ती हो गई। अंत में आंतरिक पीड़ा से मुझे बुखार शुरू हो गया। जब रात आई तो मैं सो नहीं सका। दर्दनाक सपनों ने मुझे पीड़ा दी। अंत में मैं इसे सहन नहीं कर सका और कड़वा रोना शुरू कर दिया। मेरी माँ ने मेरी माँ को जगाया। उसने फोन किया और पूछा कि मेरे साथ क्या गलत था। मैंने जवाब नहीं दिया, लेकिन फिर भी फूट फूट कर रोया। फिर उसने एक मोमबत्ती जलाई, मेरे पास आई और मुझे शांत करने लगी, यह सोचकर कि मैं एक सपने में किसी चीज से डर गई हूँ। ओह तुम मूर्ख लड़की, उसने कहा, अभी भी रो जब तुम कुछ सपना देखते हो। बहुत बढ़िया। और फिर वह मुझे चूमा, मुझे उसके साथ सोने के लिए जाने के लिए कह रही है, लेकिन मैं नहीं चाहता था।
मैंने उसे गले लगाने और उसके पास जाने की हिम्मत नहीं की। मुझे अकल्पनीय पीड़ा से पीड़ा हुई। मैं उसे सब कुछ बताना चाहता था। मैंने पहले ही शुरू कर दिया था, लेकिन पुजारी के विचार और उसके प्रतिबंध ने मुझे रोक दिया। आप कितनी घटिया चीज है, नेतोचका ने कहा कि माँ मुझे अपने पुराने सलोप के साथ बिस्तर पर लेटी हुई है, क्योंकि उसने देखा कि मैं बुखार की ठंड में कांप रही थी। तुम ठीक है, तुम मेरे जैसे ही बीमार हो जाओगे। फिर उसने मुझे इतनी उदास से देखा कि मैं उसकी टकटकी को सहन नहीं कर सका, डूब गया और दूर चला गया। मुझे याद नहीं है कि मैं कैसे सो गया था, लेकिन लंबे समय तक मैंने सुना कि कैसे गरीब माँ ने मुझे भविष्य के सपने के लिए राजी किया। मैंने कभी भी भारी आटा नहीं खाया है। मेरा दिल दर्द से शर्मा रहा था। अगले दिन सुबह मुझे बेहतर महसूस हुआ। मैंने अपने पिता के साथ बात की, कल को याद करते हुए, क्योंकि मैंने पहले ही अनुमान लगा लिया था कि यह उनके लिए बहुत सुखद होगा। उसने तुरंत मजे किए, क्योंकि जब उसने मेरी तरफ देखा तो वह खुद डूब गया। अब किसी तरह की खुशी, कुछ लगभग बचकाने संतोष ने मेरे हंसमुख रूप में उसे अपने कब्जे में ले लिया। जल्द ही माँ यार्ड से चली गई और वह अब आयोजित नहीं हुई। उन्होंने कहा कि मुझे चुंबन करना शुरू कर दिया ताकि मैं कुछ हिस्टेरिकल खुशी में था। हांस और एक साथ रो रही थी। अंत में उन्होंने कहा कि वह मुझे कुछ बहुत अच्छा दिखाना चाहता है और मुझे यह देखकर बहुत खुशी होगी कि मैं इतनी स्मार्ट और दयालु लड़की हूँ। फिर उसने अपनी बनियान को खोल दिया और उस चाबी को निकाल लिया जो उसकी गर्दन पर काले स्नू से लटका हुआ था। फिर रहस्यमय तरीके से मुझे देख रहा है, जैसे कि मेरी आंखों में पढ़ने के लिए सभी खुशी है कि मैं उसकी राय में महसूस करना चाहिए। छाती को खोला और ध्यान से इसे एक अजीब रूप से एक ब्लैक बॉक्स से हटा दिया, जिसे मैंने अभी भी कभी नहीं देखा है। इससे उन्होंने इस बॉक्स को किसी तरह की समयबद्धता के साथ लिया और सभी बदल गए। हंसी उनके चेहरे से गायब हो गई, जिसने अचानक किसी तरह की गंभीर अभिव्यक्ति ली। अंत में उन्होंने एक कुंजी के साथ रहस्यमय बॉक्स खोला और उसमें से कुछ ऐसी चीज निकाली जो मैंने पहले कभी नहीं देखी थी। बात राय में बहुत अजीब है। वह ध्यान से और श्रद्धा से उसे अपने हाथों में ले गया और कहा कि यह उसका वायलिन था, उसका यंत्र था। फिर उसने मुझे एक शांत गंभीर आवाज में बहुत कुछ बताना शुरू किया, लेकिन मैंने उसे समझा नहीं और केवल मेरी स्मृति में रखा, जो अभिव्यक्ति मुझे पहले से ही ज्ञात थी कि वह एक कलाकार है, कि वह प्रतिभा के साथ है, कि फिर वह किसी दिन वायलिन बजाएगा और आखिरकार हम सभी अमीर होंगे और कुछ महान खुशी प्राप्त करेंगे। आंसू उसकी आंखों के सामने पकड़े गए और उसके गाल नीचे बह गए। मैं बहुत हिल गया था। अंत में वह वायलिन चूमा और यह मुझे चूमने के लिए दिया। यह देखते हुए कि मैं उसके करीब की जांच करना चाहता हूँ, उसने मुझे अपनी माँ के बिस्तर पर ले जाया और मुझे अपने हाथों में एक वायलिन दिया। लेकिन मैंने देखा कि कैसे वह डर से कांप गया ताकि किसी तरह मैं इसे तोड़ ना सकूं। मैंने वायलिन को अपने हाथों में लिया और उन तारों को छुआ जिन्होंने एक बेहोश ध्वनि बनाई। वह प्रतिभा के साथ है कि फिर वह किसी दिन वायलिन बजाएगा और आखिरकार हम सभी अमीर होंगे और कुछ महान खुशी प्राप्त करेंगे। आँसू उसकी आँखों के सामने पकड़े गए और उसके गाल नीचे बह गए। मैं बहुत हिल गया था। अंत में वह वायलिन चूमा और यह मुझे चूमने के लिए दिया। यह देखते हुए कि मैं उसके करीब की जाँच करना चाहता हूँ, उसने मुझे अपनी माँ के बिस्तर पर ले जाया और मुझे अपने हाथों में एक वायलिन दिया। लेकिन मैंने देखा कि कैसे वह डर से कांप गया ताकि किसी तरह मैं इसे तोड़ ना सकूँ। मैंने वायलिन को अपने हाथों में लिया और उन तारों को छुआ जिन्होंने एक बेहोश ध्वनि बनाई। वह प्रतिभा के साथ है कि फिर वह किसी दिन वायलिन बजाएगा और आखिरकार हम सभी अमीर होंगे और कुछ महान खुशी प्राप्त करेंगे। आँसू उसकी आँखों के सामने पकड़े गए और उसके गाल नीचे बह गए। मैं बहुत हिल गया था। अंत में वह वायलिन चूमा और यह मुझे चूमने के लिए दिया। यह देखते हुए कि मैं उसके करीब की जाँच करना चाहता हूँ, उसने मुझे अपनी माँ के बिस्तर पर ले जाया और मुझे अपने हाथों में एक वायलिन दिया। लेकिन मैंने देखा कि कैसे वह डर से कांप गया ताकि किसी तरह मैं इसे तोड़ ना सकूँ। मैंने वायलिन को अपने हाथों में लिया और उन तारों को छुआ जिन्होंने एक बेहोश ध्वनि बनाई। उसने मुझे अपनी माँ के बिस्तर पर ले गया और मुझे अपने हाथों में एक वायलिन दिया, लेकिन मैंने देखा कि कैसे वह डर से कांपता था ताकि किसी तरह मैं उसे तोड़ न सकूँ। मैंने वायलिन को अपने हाथों में लिया और उन तारों को छुआ जिन्होंने एक बेहोश ध्वनि बनाई। उसने मुझे अपनी माँ के बिस्तर पर ले गया और मुझे अपने हाथों में एक वायलिन दिया, लेकिन मैंने देखा कि कैसे वह डर से कांपता था ताकि किसी तरह मैं उसे तोड़ ना सकूँ। मैंने वायलिन को अपने हाथों में लिया और उन तारों को छुआ जिन्होंने एक बेहोश ध्वनि बनाई। ये संगीत, मैंने कहा अपने पिता को देखकर। हाँ हाँ, संगीत, उसने दोहराया, खुशी से अपने हाथों को रगड़ते हुए। आप एक स्मार्ट बच्चे हैं, आप एक अच्छे बच्चे हैं। लेकिन उसकी प्रशंसा और उत्साह के बावजूद मैंने देखा कि वह अपने वायलिन के लिए डरता था और डर ने मुझे भी ले लिया। मैंने जल्दी से इसे दूर कर दिया। एक ही सावधानियों के साथ एक वायलिन एक बॉक्स में रखा गया था। बॉक्स को बंद कर दिया गया था और एक छाती में डाल दिया गया था। पुजारी ने मुझे फिर से सिर पर पथपाते हुए मुझे हर बार वायलिन दिखाने का वादा किया, जैसा कि अब स्मार्ट, दयालु और आज्ञाकारी हो। इस प्रकार वायलिन ने हमारे सामान्य दुहक को दूर कर दिया। केवल शाम को पुजारी ने यार्ड को छोड़कर मुझे फुसफुसाया ताकि मुझे याद आए कि उसने कल मुझे क्या बताया था। इस प्रकार मैं अपने कोने में बड़ा हुआ और थोड़ा थोड़ा करके मेरा प्यार नहीं, मैं बेहतर जुनून कहूंगा, क्योंकि मैं ऐसा मजबूत शब्द नहीं जानता जो मेरे पिता के लिए पूरी तरह से अजेय दर्दनाक भावना को व्यक्त कर सके। कुछ दर्दनाक चिड़चिड़ापन तक भी पहुंच गया। मुझे केवल एक खुशी थी इसके बारे में सोचने और सपने देखने के लिए, केवल एक वह सब कुछ करने के लिए जो उसे थोड़ी सी भी खुशी दे सके। कितनी बार ऐसा हुआ मैंने सीढ़ियों पर आने के लिए इंतजार किया, अक्सर ठंड से कांप और नीला, बस कम से कम एक पल पहले उसके आगमन के बारे में पता लगाने के लिए और उस पर एक त्वरित नजर डालें। मैं खुशी से पागल की तरह था जब वह कम से कम मुझे थोड़ा दुलार करता था। इस बीच यह मेरे लिए अक्सर दर्दनाक था कि मैं अपनी गरीब माँ के साथ इतनी जिद्दी थी। ऐसे समय थे जब मैं लालसा और दया से फटा था, उसकी ओर देख रहा है। उनकी शाश्वत दुश्मनी में मैं उदासीन नहीं हो सकता था और उनके बीच चयन करना था, पक्ष लेना था और इस आधे पागल आदमी का पक्ष लिया। केवल एक चीज, क्योंकि वह बहुत दुखी था। मेरी आंखों में अपमानित और बहुत शुरुआत से ही मेरी कल्पना पर कोई असर नहीं पड़ा। लेकिन कौन न्याय करेगा? शायद मैं उससे ठीक से जुड़ा हुआ था क्योंकि वह बहुत अजीब था, यहाँ तक कि एक नजर के साथ, और अपनी माँ के रूप में गंभीर और उदास नहीं था कि वह लगभग पागल था कि अक्सर किसी तरह की फिल्म, किसी तरह की बच्चे की आदतें दिखाई देती थीं उसे। और आखिरकार मैं उससे कम डरता था और माँ की तुलना में उसका कम सम्मान करता था। वह किसी तरह मेरे बराबर था। थोड़ा थोड़ा करके मुझे लगा कि शीर्ष भी मेरी तरफ है, कि मैंने धीरे धीरे इसे अपने आप में बदल दिया, कि मुझे पहले से ही उसकी आवश्यकता थी। मुझे आंतरिक रूप से इस पर गर्व था, विजयी, और उसके लिए खुद को समझना आवश्यक है, यहाँ तक कि कभी कभी उसके साथ छेड़खानी भी की जाती है। वास्तव में मेरा यह अद्भुत स्नेह कुछ हद तक एक उपन्यास की तरह था, लेकिन यह उपन्यास लंबे समय तक चलने के लिए किस्मत में नहीं था। मैंने जल्द ही अपने पिता और माँ को खो दिया। उनके जीवन को एक भयानक तबाही द्वारा हल किया गया था, जो मेरी स्मृति में भारी और दर्दनाक रूप से अंकित था। ऐसा ही हुआ। इस समय सभी पीटर्सबर्ग चरम समाचार से रोमांचित थे। प्रसिद्ध सीसी के आगमन के बारे में एक अफवाह थी। सेंट पीटर्सबर्ग में जो कुछ भी संगीतमय था उसमें हड़कंप मच गया। गायकों, कलाकारों, कवियों, कलाकारों, संगीत प्रेमियों और यहाँ तक कि जो कभी संगीत प्रेमी नहीं थे, और मामूली गर्व के साथ आश्वासन दिया कि संगीत में एक भी नोट नहीं धोया गया था। टिकट के लिए लालच के साथ भाग गया। हॉल उन उत्साही लोगों के दसवें हिस्से को समायोजित नहीं कर सका जिन्हें प्रति प्रवेश द्वार पच्चीस रूबल देने का अवसर था। लेकिन यूरोपीय नाम सी एक महिला, उसका लॉरेल लिपटे बुढ़ापे, प्रतिभा की ताजा ताजगी, अफवाहें कि हाल ही में उसने शायद ही कभी जनता की खातिर धनुष लिया हो, इस आश्वासन के लिए कि उसने यूरोप छोड़ दिया होगा आखिरी बार और फिर पूरी तरह से खेलना बंद कर दिया, उसका प्रभाव पड़ा। एक शब्द में छापपूर्ण और गहरी थी। मैंने पहले ही कहा था कि हर नए वायलिन वादक के आगमन कम से कम कुछ शानदार हस्ती ने मेरे सौतेले पिता पर सबसे अप्रिय कार्रवाई की। वह हमेशा अपनी कला की पूरी डिग्री का पता लगाने के लिए एक आने वाले कलाकार को सुनने के लिए सबसे पहले था। अक्सर वह अपने नवागंतुक के आसपास होने वाली प्रशंसा से भी बीमार था और उसके बाद ही शांत हो गया जब वह एक नए वायलिन वादक के खेल में खामियां पा सकता था और कास्टिक के साथ हर जगह अपनी राय फैला सकता था। एक गरीब पागल आदमी, केवल एक प्रतिभा, केवल एक कलाकार पूरी दुनिया में माना जाता था और यह कलाकार निश्चित रूप से खुद था। लेकिन सी शरीर के आगमन के बारे में अफवाह संगीत की प्रतिभा ने इस पर कुछ अद्भुत कार्रवाई की। यह ध्यान दिया जाना चाहिए कि पिछले दस वर्षों में पीटर्सबर्ग ने एक भी प्रसिद्ध प्रतिभा नहीं सुनी है, भले ही सी के बराबर न हो। खोजी मेरे पिता को यूरोप में प्रथम श्रेणी के कलाकारों के खेल के बारे में कोई जानकारी नहीं थी। उन्होंने मुझे बताया कि सी पिता के आगमन के बारे में पहली अफवाहों में मेरे पिता को तुरंत थिएटर के दृश्यों के पीछे फिर से देखा गया था। उन्होंने कहा कि वह बेहद उत्साहित थे और उन्होंने सी और आगामी संगीत कार्यक्रम के बारे में पूछताछ की। उन्हें लंबे समय तक पर्दे के पीछे नहीं देखा गया था और उनकी उपस्थिति ने भी एक प्रभाव पैदा किया। कोई उसे चिढ़ाना चाहता था और एक उद्दंड नजर से कहता था, अब आप पिता ईगोर पेत्रोविच बैले संगीत नहीं सुनते हैं, लेकिन एक जिसमें से आप वास्तव में दुनिया में नहीं रहेंगे। वे कहते हैं कि जब उन्होंने इस मजाक को सुना तो वह पीला पड़ गया। हालांकि उन्होंने उत्तर दिया, मुस्कुराते हुए हिस्टीरिकल, आइए देखें पहाड़ों से परे शानदार तंबूरा, क्योंकि सीसी केवल पेरिस में था, इसलिए फ्रांसीसी उसके बारे में चिल्लाया और यह ज्ञात है कि फ्रांसीसी क्या हैं आदि। एक हंसी के आसपास बाहर आया। गरीब आदमी नाराज था, लेकिन खुद को संयमित करते हुए उसने कहा कि हालांकि उसने कुछ नहीं कहा, लेकिन हम देखेंगे, हम देखेंगे कि कल के बाद का दिन छोटा है और जल्द ही सभी चमत्कारों को हल किया जाएगा। बीका कहना है कि उसी शाम गोधूली से पहले वह प्रिंस एक्स, एक प्रसिद्ध।